नमस्का दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहे थे भारत की इतियास की बारे में इसमें हम लोग एक पार्ट आपका कवर कर चुके हैं इसमें भारत का इतियास देख चुके थे उस पार्ट में और यहां से लेकर आपका हम लोग लाश्ट चेप्टर देखे थे दच्छन भार आपका कवर होगा गश्शन भारत की राजबन्स, यह देख छुकिते हैं हम लोग पिछली क्लास में, भारत पर अर्भों का आक्मड से देखेंगे हम लोग, पहला चेप्टर हमारा भारत पर अर्भों का आक्मड होगा, फिर आपका दिल्ली सल्तनत, फिर आपका विजय नगर समराज फ़र उसके बाद बहेमनी समराज फिर आपका मद्ध इकाल में आने वाली विदेशी यात्रियों को देखेंगे फिर आपका देखेंगे सिक्ष धरम को भी देख लेंगे इसिमें प्राच्चीन एबाम मदेगाल भारत की प्रमुख्य यह होते देखेंगे एक दिरस्टी में टीक है जो प्राचीन ओम मदेगल भारत की प्रमुखय होते हैं उन्हें देखेंगे यहां आपका दूसरा फार्ट खतम होगा तीक है याद रखी इससे आप लोगaking कबर कर लेते हैं किरन सामान ग्यान की बुक से तो आपका कोई भी क्विश्चन सामान ग्यान से आए वह आपका नहीं छूटेगा किसी भी वंडेक जामों जैसे यह से सी बैंक रेलवे इस तरह के जो भी हैं काफियत तक आप इस्टेट PCS भी इससे कवर कर सकते हैं इस्टेट PCS का प्रेलिम्स होता है जैसे MPPST का प्रेलिम्स हो गया UPPCS का हो गया या पिर बिहार PCS का हो गया तो उसे भी आप लोग कवर कर पाएंगे तो यह आपका मद्दकाल खतम हो गए हैं ठीक है अब बात करते हैं हम लोग लगबग आप मद्दकालीन भारत में यानि कि मद्दाल कालीन भारत के इतियास में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं ठीक है भारत पर अर्वों का आकमड ठीक है सरपितम अर्वों ने 636 इस्वी में बंबई के निकट थाना को जितने के लिए खलीपा उमर के समय में आसफल आकमड किया यानि कि ये सक्फल नहीं हो पाया ठीक है तो याद रखना सरपितम अर्वों ने कब आकमड गिया था 636 इस्वी में बंबई के निकट 636 इस्वी के परश्चात भरोच, सिंदिकी, देवल, खाडी तथा मकरान पर आकमड होती रहे आठवी सताबदी के पितम दसक में इबन अल अरीहल वेहर ट्री ने मकरान कर आकमड कर आश्थाई कबजा कर लिया इसके बाद सिंदिकी विजय का द्वार खुल गया था इराग के सासक हज्जाज ने सिंदिक के सासक दाहरे को दंडित करने के लिए पितम दो सैनापती, उवेदुल्लाह तथा बुदेल को भेजा था हज्जाज के इन दोनों सैनापतियों को किरमसा दाहरोज के पुत्य जैसिंग ने फरास्त करके मौत की गाल उतार दिया इसके बाद अल हज्जाज के दमान और बतीजे मौमद बिन कासिम का प्रेयतन सफल दा तो अरवों में पहला सफल आकमड होता है मौमद बिन कासिम का भारत पर आकमड करने वाला पितम मुसलिम सासक किसे माना जाता है मौमध बिन कासिम को यह आपको questions कही बार भूच लिया, एक बार नहीं कही बार तो याद रखना भारत पर आकमड करने वाला पिथम मुसलिम सा सकतो हूं था मुहम्मद बिन कासिम मुहम्मद बिन कासिम ने सिंद पर विजय 712 ECB में पाई थी कब 712 AD में अरवों के सिंद पिजय की जानकारी में चच नामा से पराप्त होती है किस से? चच नामा से सिंद पर आकमड कादिस अरब के सूविदार अलहजजास ने दिया था सिंद पर आकमड के समय वहां का सासक दाहिर था कौन था? दाहिर दाहिर के पिता का नाम था चच कमो खुद्दिश धन लूटना इसलाम का पिरचार पिसार करना था क्या धन लूटना इसलाम के इसलाम का पिरचार पिर चार पिसार करना था तो यह सोच सकते हैं आप लोग कि हमारा भारत इतना अमीर था कि यहाँ धन लोटने यानि कि लोटने के चक्र में लोग इस तरफ आते थे अब देखिए क्या हालत बना दी है अरव आगमणकारी बोलन दर्रे के रास्ते भारत आये थे जो आपके अरव आखमरकारी थे यह बोलन दर्रे के रास्ते में भारत आये थे अलहज्जाज की मित्यू 714 इसवी में होती है मुहमद बिन कासिम को 715 इसवी में भारत से वापस बुला लिया जाता है मुहम्मद बिन कासिम ने जुनेत को सिंदिका राजिपाल ने उट किया था जुनेत को पितिहार सासक नागभट से ने पराजित किया भारत पर अरव आकमड शे भविस्य में भारत पर आकमड करने वाले बालों का मार्ग पिसस्त हो गया यानि कि एक बार सफलता पाने के बाद अरवों के इसके बाद कोई भी आकमन करने के लिए उससायत होगा ठीक है जिस तरह से आप लोग देख सकते हैं जब 1962 में आपके चीन से आप यानि कि भारत की हार भी चीन की बिजय होगा तो पाकिस्तान के भी मन बढ़ने लगी उसने स सुच कि चीन ने परास्त कर दिया तो भारत कमजूर हो गया तो 65 में उसने फिर से योडुचर दिया कि दामला दोल लिया तो हम लोग इतने खं cow seg adorable नहीं थी तो हम लोगोंने पाकिस्तान को परास्त किया उन्नी सो पैसक में फिर उन्नी सो एकत्र में भी हम लोगों ने परास्त किया फिर समय समर पर तो आप लोग देखते ही हैं कि परास्त कई बार होता रहता है परास्त बारत पर अर्वों ने सिंध में ओट पालन खजूर की खेती का फिचलन किया था अर्वों ने दिरहम नामक सिक्के का सिंध में फिचलन भी करवाया अब वो आये हैंगे तो अपने सिक्के दुछ चलाएंगे ठीक है तो दिरहम इसके बाद आता है महमूद गजनभी गजनी समराज की स्थापना अलब्त गीन नमक तुर्क सरदार ने की थी गजनी सुवक्त गीन अलब्त गीन का गुलाम एवं दमाद था सुवक्त गीन अलब्त गीन का गुलाम एवं दमाद था जो आपका सुवक्त गीन था गजनी की राजगदी पर 977 कब 977 इसवी में बैठता है गदी पर सुवक्त गीन गीन का उत्राधिकारी होता है महमूद गजनबी महमूद गजनबी सुवक्त गीन के सासनकाल में गजनबी खुरासान का सासक था महमूद गजनबी को राजगदी के लिए अपने भाई इसमाईल से संगर्स करना पड़ा महमूद गजनबी 998 इसवी में गदी पर बैठता है 998 में महमूद गजनबी ने बगदाद के खलीपा कादिर सिसुल्दान पत की मानिता भी पर राप्त की महमूद गजनबी ने 1098 इसवी तक 17 बार भारत पा आकमण किया कितने 17 बार समझ सकते हैं आप लो 1098 इसवी तक महमूद गजनबी का पित्थम आकमण था 1098 इसवी में तसा सीमा पर कुछ की लों को इसने जीत लिया इसम पहले आकमण में इसका दूसरा आकमण होता है 1198 इसवी में गजनबी ने पेशबर के निकट हिंदू साही राजा जय पाल को पराजित किया दूसरे आकमण इसने जय पाल को पराजित किया जय पाल के बाद आनंदपाल गद्धी पर बैठा या महमूद गजनबी ने मुल्ठण को 106 इशवी में बेचित यानिकी जीता महमूद गजनवी ने कन्नौच पर 2018 इसवी में अधीपत जमाया यान कि अपना अधिकार जमाया महमूद गजनवी ने यमीन उद्दौला तथा यमीन उल्मिलाय की उपादी भी धारिन की थी किसने महमूद गजनवी ने महमूद गजनवी ने सौमनात पर 1025 इसवी में आकमर किया था ये तो आप लोगों ने सुना ही होगा महमूद गजनवी ने सौमनात मंदिर पर 1025 इसवी में आकमर किया महमूद गजनवी ने सौमनात की मूर्ती के टोकड़ों को मक्का, मदीना और गजनी के मज़िदों की सैनियों में लगवाया था महमूद गजनवी को विद्ध्याधर चंदिल से संदिरी करनी पड़ी थी दस्सो आट इस भी में महमूद गजनवी का अंतिमाकमर दस्सो सत्ताई सीसिवी में जाटों के वरूत होता है और इसकी मित्ति हो जाती है दस्सो तीस में किसकी महमूद गजनवी की महमूद गजनवी का दरवारी इतिहासकार उत्तिमी था किताब उल यामीनी की रचना किसने की थी उत्तिमी ने याद रखे किताब उल यामीनी की रचना किसने की थी उत्तिमी ने साह नामा साह नामा की रचना किसने की थी? थरदोसीन अलवर्नी ने किताब उल हिंद या इसे कहते हैं आप लोग तहकीक ए हिंद की रचना भी की थी किसने? अलवर्नी ने ये आपके पूशते रहते हैं questions महमूद गजनवी के साथ उत्वी फिरदोसी अलवर्नी बेहा की फरो की विद्वान भारत आये थे महमूद गजनवी ने गजनी में एक बिस्विद्ध्यालावी स्थापित किया थे महमूद गजनवी के दो पुते थे मसूद और मुहमद मसूद और मुहमद महमूद गजनवी की सेना में संबेद राय एवं तिलक सेना के उच्छपदों पर भी थे सौमनात अकमण की समय महमूद गजनवी ने लगबग 50,000 हिंदों का कतल किया था आज भी आप लोग जब इस तरह की विवाद उठते हैं तो सुनते हैं कि सौमनात मंदिर का मुद्धा देखते हैं यह हिंदों की कतल का मुद्धा भी देखते रहते हैं जब भी आपकी यह चना होती है उस समय महमूद गजनवी ने अपने को इसलाम का यस बढ़ाने बाला बुद्ध सिकन अर्थात मूर्ती भंजग की तौर पर पेश किया इसके बाद आपका महमूद गजनवी के बाद आता है मुहमद गौरी कौन आता है मुहमद गौरी बालत में तुर्क राजी की स्थापना मुहमद गौरी ने की थी भारत में तुर्क राजी की स्थापना किसमे की थी मुहमद गौरी ने मुहमद गौरी का पूरा नाम था सिहावुद्दीन औरुप मुईजुद्दीन मुहमद गौरी बारत में मुहम्मद गौरी की पितम पराजए गुजरात के चालुक सासक मूरलाज दुतिये से हुई थे यानि कि मूरलाज दुतिये ने मुहम्मद गौरी को हारा दिया था मुलाज दुतिया ने महमूद गौरी को आगू परवत के समीप 1178 इसवी में पराजित किया था भारत पर मुहमद गौरी के आकमड के कारण क्या क्या थे? भारत पर मुहमद गौरी का आकमड 1175 इसवी मुहमद गौरी ने सबसे पहले मुलताल पर आकमड किया 1178 इसमी मुहमद गौरी ने गुजरात पराक्मण किया परंतु भेम भीम दूतिये ने अपनी योग और साहसी विद्भा मा नायका देवी की नितित में आवू पहाड की निकट मुहमद गौरी का मुकाबला किया और उसको परास्त कर दिया यानि कि 1178 में मुहमद गौरी को मुही की खानी पड़ी और भीम दूतिये इसमें विजय होगी यह भारत में मुहमद गौरी की पहली बड़ी पराजय थी क्या थी हार थी 1189, 1189, 1189 में मुहम्मद गौरी ने पेशावर को जीत लिया, यहां से आपके भी मुहम्मद गौरी की जीत का सिलसला सुरू होता है 1185, 1185 में मुहम्मद गौरी ने सेलकूर को जीत लिया, और वापस चला गया 1186 में मुहम्मद गौरी ने पुना लाहूर को यानि की लाहूर पर आक्मर्द किया 1191 में भटिंडा की निकट तराइन का पितम यूद्ध होता है इसमें आपका पितमी राज चोहान जीतता है इसे यूद्ध में मुहम्मद गौरी की पराजय होती है फिर दूसरा तराइन का यूद्ध होता है 1192 में तराइन का दुतिय यूद्ध होता है जिसमें मुहम्मद गौरी की हार होती है मुहम्मद गौरी जीतता है और पिथिवी राज हालता है इसमें स्रेट योध प्रणारी के कारण मुसल्मानों की जीत हुई इसमें गोविंद राय इस से योध में मारा गया था 1193 इसमें दिल्ली भारत में गौरी के राज की राध्धानी बन गया फिर आता है 1194 1194 इसमें चंदावर का यूध होता है 1194 इसमें जैचंद और मुहम्मद गौरी के बीच हुआ था आपका चंदावर का यूध जिसमें जैचंद की हार हुई पैडाम सरूप अजमेर पर मुसल्मानों का पित्यक्ष अधीपत इस्थाफित हो गया यानि की अधिकार हो गया यह आपका कई बाल लगाने के लिए पूछ लेता है तो याद रखना तराइन का पहला यूध 1192 में दूसरा 1193 में और चंदावर का यूध 1194 ठीक है 1195 में मुहमत गोरी पुना भारत आया इस बार उसने बयाना को जीता और ग्वालियर पर आकमर किया MP का ग्वालियर 1196 में 1196 में अजमेर के संस्कित बिस्विद्याले के स्थान पर अडाई दिन का जोपड़ा नामा के एक अन्न विख्यात मंदिर को बनवा बनवाना आरम किया गया जो 1202 में पूर्ण हुआ 1205 में मुहमद गौरी पुनाह भारत आया जेलम और चनाब नदी की बीच उसका कोकरों से मुकाबला हुआ एक खोकर एक जाती हुआ करती थी 15 मार्च 1206 इसवी में गजनी बापस जाते समय मार्ग में सिंद नदी के तटपर दमयक नामकिस्तान बस साम की नवाज पढ़ते समय मुहमद गौरी पर खोकर जाती के ये वक के नेतत में कुछ ब्यापारी होने अचानक आकमण करके उसका कतल कर दिया उसके सब को गजनी मे दफनाए गए ठीक है याद रखिए मुहमद गौरी ने अपने विजित पिदेशों की जिम्मेदारी कुतुब बुद्दीन एवक को सौपी थी किसे कुतुब बुद्दीन एवक को यहाँ आपके मुहमद गौरी की कहानी खतम होती है अब हम चलते हैं दिल्ली सल्तनत की तरफ याद रखिए आपके लिए दिल्ली सल्तनत की बहुत ही मात्पूर है इससे आपका कोई भी परीप्च्छा हो इससे आपका कुश्चन आते रहते हैं हमेशा ठीक है तो सबसे पहले हम लोग दिल्ली सल्तनत की प्रमुख बंसर देखते हैं आखिर दिल्ली सल्तनत में कौन गौन से बंस हुए तो यह आपके सासक होंगी और सासंकाल तो दिल्ली सल्तनत में सबसे पहले आता है आपका गुलाम बंस कौन सा? गुलाम बंस गुलाम बंस में समसे पहले सासक होता है कुतोब बुद्दीन एवक यह आपका बारे सो चैसी बारे सो दस तक रहता है और आपके लिए बहुत ही मत्पून सासक है इसके बारे में यतने भी पॉइंट हो आपको याद रखने हैं आँगे हम लोग देखेंगे फिर आता है आराम साहें यह आपका बारे सो दस से बारे सो ग्यारे तक रहता है फिर आपका इल्तोतमिस बारे सो ग्यारे से बारे सो चैस तक रहता है इल्तोतमिस आपके लिए बहुत मत्पून है फिर आपता है रुकुर नुद्दीन फिरोच फिर आपकी रजिया बेगम साहब आती हैं फिर आता है मुई जुद्दीन बहम राम साहे ये आपका बारे सो चालिस से बारे सो ब्यालिस अलावदीन मसूद साहे बारे सो ब्यालिस से बारे सो चालिस नसरुद्दीन महमूर 126 से 1266 बल्बन ये आपका 1266 से 1287 रहता है बल्बन भी आपके लिए महत्पूर है फिर आपका गुलाम बंस का केकुबाद इम समसुद्दीन क्यू मर्स ये आपका 1287 से 1290 तक रहते हैं गुलाम बंस के बाद दिल्ली सल्तनत में अंगला बंस आता है आपका खिल्जी बंस खिल्जी बंस में कौन कौन से सा सकती जलाल उद्दीन खिल्जी 1290 से 1296 अला उद्दीन खिल्जी ये आपका 1296 से 1316 तक रहता है कुत्व बुद्दीन मुबारक ये आपका बाद 1300 सोले से 1320 तक रहता है जलाल उद्दीन और अलाउद्दीन आपके लिए मत खिल्जी बंस के बाद आता है तुगलग बंस अगर हम लोग तुगलग बंस के सासकों की बात करें तो इसमें आपका अग्यासुद्दीन तुगलग ये आपका बारे सो 1320 से 1325 तक रहता है मुहमत बिन तुगलग ये आपका 1325 से 1359 तक रहता है फ्रह परोज साय तुगलग ये आपका 1359 से 1388 तक रहता है अन्र सासक में होते हैं जो आपकी 1388 से 1412 तक रहते हैं तुगलग बंस के बाद अंगला बंस दिल्ली सल्तनत में होता है से एद बंस इसमें सबसे पहली खिट जिखा सासक आता है ये आपका 1424 से 1424 से 1421 तक रहता है खिट जिखा के बाद मुबारक साय ये आपका 1421 से 1434 तक रहता है मुहमत साय ये आपका 1434 से 1445 तक रहता है थर आपका अलाउद्दीन आलम साय ये आपका 1445 से 1450 तक रहता है सेयद बंस के बाद दिल्ली सल्तनत पर अंगला सासक राज करता है लोदी बंस इसमें आपका बहलो लोदी 1459 से 1489 था फिर सिकंदर होता है लोदी ये आपका 1489 से 1570 फिर आता है इब्राहिम लोदी 1570 से 1526 पानिपत की योगत तक इसमें आपके ये तीनों हत्पूर सासक है तो ये पांच हमारे सासक और याद रखिए आप लोग हमेशा इन गुलाम बंस हो प्रिचा है आपका खिल्जी बंस हो इनकी डेटें भी आपको याद रखना है क्योंकि पता है कई बार पूछ लेता है कि सबसे जान्दा सासक सासन किसने की या कौन से बंसे ने दिल्ली सलतिन 1260 1290 कितने 1260 1290 तक ठीक है फिर होता है आपका खिल्जी बंस तो ये 1290 सी 1320 तक रहता है तो गलक बंस ये आपका 1320 से 1414 तक रहता है सियद बंस ये 1414 से 1459 तक रहता है और लोधी बंस ये आपका 1459 से 1526 तक रहता है ठीक है तो याद रखना है सबसे कम दिल्ली खिल्जी बंस ने सासन किया थे इसमें ठीक है और सबसे जाना आप देख सकते हैं 90 यानी की 84 साल गुलाब बंस ने सासन किया तीज साल आपका खिल्जी बंस हो गया असी तेरह सो बीच से 1414 कितना होता है 84 साल आपका तोगलाब बंस ने इस पर सासक किया तो सबसे जाना किसका होता है तोगलाब बंस का इस तरह से आप दो निकालने ठीक है सबसे कम खिल्जी बंस ने किया था वो सबसे जाना मुझे लगता है तोगलाब बंस ने क्योंकि आप देख ही रहे हुई ठीक है सही है चलते हैं हम लोग आगे गुलाम बंस इनमें सब में गुलाम बंस बहुत मत्पूर था इसलिए गुलाम मुझे लगा गुलाम बंस ने सबसे जाना दिल्ली पर सासन किया हुआ लेकिन ऐसा होता नहीं है जैसा दिखता है सबसे पहले गुलाम बंस में को न आता है यह आपका 1260-1210 तक रहता है मुहमद गौरी हम लोग ने लाश्ट चेप्टर में देखा था टॉपिक पर मुहमद गौरी की बारे में यादा था मुहमद गौरी की मित्तिव की बाद उसके जो गुलाम सरदार थे कुतब बुद्दीन एवक ने 1206 में गुलाम बंस की स्थापना की तो याद रखना कुतब बुद्दीन एवक ने गुलाम बंस की स्थापना की थी तो गौरेल को मुहमद गौरी ने बायाना का गवर्नर बनाय था कुत्व बुद्दीन एवक दिल्ली का गवर्नर था कहा का दिल्ली का कुत्व बुद्दीन एवक को गौर की सुल्टान ग्या सुद्दीन महमूद ने दास्था से मुक्त कर दिया कुत्व बुद्दीन एवक की साधी यल्दोज की वेटी से हुई थी 1210 याद रखना आपको 1210 इस भी में कुत्व बुद्धीन एवक की मित्यों लाहोर में चागों चौगान यानिकी पोलो खेलते समय इसकी मित्यों हो किई थी ठीक है लाख बक्स लाखों में दान करने वाला की नाम से कुत्व बुद्दीन एवक को जाना जाता है अब आप से पूछेगा कि लाक वक्स किसी कहते थे तो आप बता सकते हैं कुत्व बुद्दीन एवक दिल्ली में कुब तुल इसलाम मस्जित और अजमेर में अडाई दिन का जोपड़ा कुत्व बुद्दीन एवक नहीं बनवाय था कुत्व बुद्दीन एवक का राजवी से जून बारे सुच्छे में लाहुर में हुआ था कुत्व बुद्दीन एवक बारे सुच्छे से बारे सुदस तक आपका लाहुर से ही सासन किया इसमे एवक ने समराज विस्तार से अधिक ध्यान राज्य को सुद्रिलिकर्ण पर दिया कुत्व मीनार इसी ने निवर रखी थी कुत्व मीनार की कुत्व बुद्दीन एवक ने अपनी पहन की साधी नसरुद्दीन कुवाचा से की थी कुत्ब बुद्धीन एवक ने अपनी दूसरी पुत्री को पुत्री की साधी इल्थूत्मिस से की थी दिल्ली सल्तनत का बास्त्विक सस्था का इल्थूत्मिस कुत्व बुद्दीन एवक को सुल्टान की रूप में 1208 इस भी में मानता मिली कुत्व बुद्दीन एवक ने कौरी की भारतिय सल्टनत में मलिक एवं सिपह सलार की हसियत से पत पर कारी किया था कुत्व बुद्दीन एवक को हातिम दुद्दीय की संग्या दी दांसीलता एवं उधारता के कारण दी गई थी इसे हातिम दुद्दीय की संग्या हसन निजामी और फक्ट ए मुद्बीर को कुटब बुद्दीन एवक का सरक्षा प्राप्थ थी कुटब मीनार कुटब बुद्दीन एवक ने सेख ख्वाजा कुटब बुद्दीन बक्तियार काकी की समिति में इसे बनवाय था कुटब मीनार को कुटब बुद्दीन एवक का रथ होता है चंद मुखी कुटब बुद्दीन एवक का सहयक सनावत्थ बक्तियार खिल्जी था के नालंद विßविद्ध्यालय कोई खिल्जी ने नॉफ्ट गिया था यह भी आपका कई वार पूछ लिया जाता है नालंदा विस्वध्याले को बप्तियार के लिए नर्ट किया था हम लोग पीछे पढ़ चुके हैं नालंदा विस्वध्याले की स्थाफना किस ने की थी इसका अंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है ठीक है आखिर नालंदा बॉर में दपनाये जाता है दिलि काल की राच्की यवासा फालसी थी यह वी आपका कई बार कुश्चेंच बन जाता है रारा मसाए शरिप आठ महीने तक शेंगा शनपर रहता है आरामसाइं की अंत्यात इलटुध मिस्ने कर्दी और राजगदी पर आपका समसुद्दीन इल्टुतमिस गदी पर बैठता है कब से कब तक रहता है 1211 से 1236 तर इल्टुतमिस 1210 इस भी में गदी पर बैठता है इल्टुतमिस दिल्ली सल्तनत का बास्त्विक संस्थापक माना जाता है इल्तुत मिश दिली सल्तनात का वास्तोस एक संस्थपाः इल्तुत मिश कुतुब्दीने वग्त म गुलाम था इल्तुत मिश तुर्किस्तान का इल्वारी तुर्ग था सेम fle the miss का पूरा नाम क्या था संस यूद दीन इलतुतमिस संस उद दीन इलतुतमिस है सुल्तान बनने से पूर्व इलतुतमिस बहा हुआ माई कि उबधाय क्विदाय के पतम था चाली सा दल का हिटन इल्तुत मिस ने किया चालीसा दल को तुर्कान ए चहल गानी भी कहा जाता था चालीसा दल का गठन किस ने किया था इल्तुत मिस ने और चालीसा दल को तुर्कान ए चहल गानी भी कहा जाता था कि चालीस अदल चालीस बिस्वासी गुलाम सर्दारों को ठुट हुआ करता है इस चालीस दल में आपके जो सबसे जाना विस्वासी बैठती होती थे सर्दार होती थे उने सामिल किया जाता है प्यारम में इल्दोज और कुबाचा से सामना करना पड़ा 1215 इसवी में इल्दोज को तराइन की मेदान में पराजित किया इल्दोज को बास्तविक सुल्तान का दर्जा 1239 इसवी में बगदाद के अबबासी खलीपा से प्राप्त हुआ था सुल्तान सरपितम सुद्ध अरवी सिक्का इल्दोज में चलवाए था सब्पिथम और सुद्धर्वीसक के चांदी का टंका तामे का जीतल कप्यारम किया था यह वि आपसे मुंच भल यह रखता है इसे के इल सक्थमर्ष के कौन-कौन से जारी करभाए थी के चांदी का टंका और तांबे का जीतल लिए राजधानी को लाहोर से दिल्ली इल्तुत्मिस ने इस्थानादिर किया लाहोर सकुद राजधानी लाहोर थी पहले फिर उसे दिल्ली इल्तुत्मिस लाया था मुहिनुद्दीन चिस्ती के दरगाय का निर्माण इल्तुत्मिस ने ही करवाया था इल्तुत्मिस ने एक्ताव पिथा चलाई बारत में पहला मकवरा निर्मित कराने कर से इल्तुत्मिस को दिया जाता है बहुत ही मत्पून पॉइंट है भारत में पहला मकवरा निर्मित कराने का सरे किसे जाता है इल्तुत्मिस को याद रखिये इल्तुत्मिस ने अजमेर की मस्जिद भी बनवाई थी मत्पे एसिया के मंगोलों का निता चंगेज खा था कौन था चंगेज खा चंगेज खा ने भारत पर 1221 में इल्तुत्मिस की समय आकमड भी किया मंगोगुलों की पिथम आकमर से भारत को इल्तुतमिस ने बचाये था यानि कि इल्तुतमिस आपका सक्तिसाली राजा था इल्तुतमिस की मित्तिव 1236 भी में हुई इल्तुतमिस ने पुत्री रजिया को अपना उत्तरादीकारी गोसित किया इल्टुत्मिस ने सुल्टान की पत्को बंसा नुगत बनाये। उसके बाद इल्टुत्मिस के बाद आता है आपका रुकुनुद्दीन फिरोज सासर बनता है बारे सो चत्तिस में अमीरों ने इल्टुत्मिस का उत्तरादिकारी रुकुनुद्दीन फिरोज को बनाये। रुकनुद्दीन फिरोज के सासन की बागडोर उसकी मा साहित तुरकान के हाथ में थी। यह आपका कुछ ही टाइम तक रहता है। 1236 में रजिया बेगम आती हैं रजिया बेगम 1236 से 1240 तक रहते हैं। छोटिस से समयकाल के लिए रहती हैं लेकिन बहुत सक्ति साल लिए थी। रजिया को 1236 में जन्ता इमम अमीरों द्वारां गद्धी पर बैठाए हैं। जैसा कि आपको पता होगा इलतुत में इसे ही अप अपना उत्तरादिकारी गोशित किया था। रजिया परदा पिथा को त्याग कर पोर्सों की तरह कोट टोपी पहन कर खुले मुए राजदरवार में जाने लेगे। रजिया ने या पूत को अमीर ए आपको निप्त किया। रजिया ने अलतुनिया को तबरहिंद यानि कि भटिंधा का अक्तादार निप्त किया रजिया ने अलतुनिया से विवाली किया था। बहरम साह ने केथल के समी कुछ हिंदू डापूएं द्वारा रजिया की हत्या करा दी गी ती इसके साथ अलतूनिया भी मारा गया थना है। ऋर्भिल सल्थनत के पित्थम तरुक मयला साथ तो रजिया थी जियाद रखिये के तिल्ली सल्थनत की तरुथम तुरुक पहरां साह यह आपका 1240 से 1242 तक रहते हैं रजिया को आपदस्त करके तुर्की सरदारों ने मुझुद्दीन राम साहे को दिल्ली की गद्धी पर बैठाया सुल्दान का अधिकार कम करने के लिए नायाब याने की नामक नायाब एम मामलिकार नए पत का गठन किया पिथम नयाब एदगीन को निफ्थ किया गया बहराम साहे की दिल्ली हत्या दिल्ली के तुर्क सरदानों नहीं कर दी यहां आपका बहराम साहे का केल कतम हो जाता है और फिर आता है अलावद्दीन मसूद साहे यह आपका 1242 से 1240 तक रहता है बहराम साहे कवतरादिकारी अलाउद्दीन मसूद साह था मसूद साह ने बलबन को अपना अमीरे हाजिव बनाया अलाउद्दीन मसूद साह के बाद आपका राजगरदी पर बैठता है नसुर दीन महमूद सासक बनता है गुलामल्ज का यह आपका 1240 से 1265 तक रहता है 1246 में बलवन ने मसूर साहिकिस्थान पर नसरुद्दीन महमूत को सुल्दान बनाये नसरुद्दीन ने राजी की समस्त सकती बलवन को सौंपती थे नसरुद्दीन ने बलवन को उलगू खांकी उपादी भी पिदान की थे तो पूचे आपसे ये बल्वन को उल्गु खांकी उपादी किसने दी थी? नसुरुद्दीन ना क्योंकि इसने नसुरुद्दीन को सासक बनाया था ठीजिए? आंगे चलते हैं लोग बल्वन ने अपनी पुत्री की साधी सुधा नसुरुद्दीन से की थी नसुरुद्दीन महिमूद ऐसा सुधान था जो टोपी बनागर अपना जीवन निर्वार करता था नसुरुद्दीन महिमूद ऐसा सुधान था जो अपना जीवन टोपी बनाकर बिताता था 1269 में मंगोल निता हलागू के साथ समझोता कर बल्वन ने पंजाब में 37 स्थाफित की मिनहाजुद्दीन सिराज ने अपनी तवकार ये नासिरी नसुरुद्दीन को समगर की थी 1265 में नसुरुद्दीन महमूद की मित्यू के वा बल्वन उसका उत्रादिकारी बना 1265-1287 ग्यासुद्दीन बल्वन इलवरी जाती का था कौनसी इलवरी जाती बल्वन को ख्वाजा जमालुद्दीन बसरी खरीद कर दिल्ली लाया था इल्तुत्मिस ने बल्वन को ग्वालियर विजय के उपरांद खरीदा था इल्तुत्मिस ने बल्वन को ग्वालियर विजय के उपरांद खरीदा था राजिया के सासनकाल में बल्वन अमीर ए सिकारपत पर था इल्तुत्मिस द्वारां इस्थापिज जो चालीस सा दल था इसका बल्वन ने समाप्त कर दिया जो चालीस सा दल का इल्तुत्मिस ने इस्थापन किया था उसे बल्वन ने समाप्त कर दिया बंगाल की राध्धानी लक्नोती को बलवन की समय विद्रोहों का नगर कहा जाता है बंगाल की विद्रोही सर्दार तो गरिल खांको मलिक मुकद्दीर ने पगड़ा था मेबाडियों की विद्रोहों का दमन ग्यासुद्दीन बलवन ने किया था अग्या शुती बल्वन है अगर हम लोग बल्वन की अन्यूपादियों की बात करें तो इसकी अन्यूपादिया है बल्वन-के कैंदरी यह छेंड विवा की स्थापना की जिसे आप लोग दिवान एरज कहते हैं इस तरह से भी questions बन जाता है कि दीवान ये अर्ज क्या है तो याद रखना सेंड ब्लवन इसकी स्थापना किसने थी कि थी बलवन सीमा चेत में स्थित किलों का पुनन निर्मार कराया बलवन आयोग इबंग बिद सेनिकों को पैंसन देकर पदमुक्त करने की योजनाभी चाहिती किसने बलवन अपने सेनिकों के वितन का भुखतान नगद में करता था बलवन सिजदा और पाबोस के पिछलन को अनिवार बना दिया था सिजदा और पाबोस मतलब सरिजुकाना पाउँ चूमन टिक बलवन नहीं इसे अनिवार कर दिया फार्शी दीती रिवाज परादयली नवरोज उत्सव को कारम करवाय किसने फार बलवन्य है ठीक याद रखी नवरोज उत्सव अपने विरोधियों के पिती कठोर नीती यानि कि लोह एवम रक्त की नीती किसने अपना इती बलवन्य है लोजे एवं रख्त कीनुति उसने कहा कि राजा धर्दी परीश सुर्की कप्पिती निधी यानि कि सुल्दान जिल्ले इलाही पोता था उचकुल एवं निम्न कुल के व्यक्तियों के बीच अंतर स्थापित किया गया बल्मुन की समरी अपने दर्बार को इरानी परंपरा के अधार पर सजा रहे गया कुरान की निमों को सासन का अधार बनाए गया यानि कि सासन करने का अधिकार कुरान बनाए गया सिक्कों पर खलीपा का नाम अंकित कराए गया तथा उसके नाम के खुद्वी भी पढ़े गये दिन में पांच बार नवाज पढ़ता था कौन बल्वन सुल्टान बनने के बाद सराव एवं भोग फिलास त्रयाग दिया इसने बल्वन ने बल्वन की दरवार में ठालसे के पिसिफ कभी अमीर खुसरो और अमीर आसन रहते थे पिसिफ जुति सिय एवं चिकितसक मौलाना हम्मिदोधिन मुतरिज बल्वन के दरवार में ही रहते थे बल्वन को खुद को अप्राशियाब कबन सज बताय था यानि कि उच गोटिका बल्वन की नया विवस्था निस्पक्ष थी बल्वन की जो नया विवस्था थी ये निस्पक्ष थी बल्वन की सासन की सफलता का मुक्स्रे उसका गुप्तचर विभाग को जाता है गुप्तचर विभाग से यह रखने का यह मतलब हो जाता है कि आपको पता चल जाएगा कि कोई आपके खिलाब सडेंद भी कर रहा है या नहीं कि इतनी आपकी सकती साली गुप्तवेवस्ता होगी आपका ससन उतना ही सुरक्चित रहेगा क्योंकि पहले क्या हुआ करता था कि रातों राद कोई किसी से मिल जाता था पता चला कि तक था फलाट पर दिया रातों राद तो आपके पास गुप्त ब्यवस्था होती थी तो आप पता कर सकते थी आज भी गुप्त ब्यवस्था की उतनी ही मत्पूर है जी आज इसे आप लोग रॉब बोल देते हैं इंटलेजेंट वीरो के अजी दोवाल सुनाजी उनकर नाम पढ़िये कभी उनके बारे में बहुत ही मत्पूर बैठती हैं पाकिस्तान में रहे हो कई सालों तक अब गानिस्तान में भी रहे हैं रॉब का एजेंट बन की बल्वन के राजत सिद्धान्त की दो मुक्ष भी सुल्टान का बद इस दोर के द्वारा पिदान किया होता है सुल्टान का निरंग को सोना आवस्ट बड़े पुत्म है मूद की मित्तिव के सदमे में बल्वन की मित्तिव हो गई यानि की पितामोय यहां भी था फिर आता है आपका केकुवाद 1287 से 1290 बल्वन के उत्तर शचंटान कारी के रूम में केकुवाद ने दिली की गठी पर 1287 में आसीन होता है यानि की दिली की गठी पर 1287 में केकुवाद बैपता है केकुवाद का सहना पती गेर तुर्क सर्दा जलालुद्दीन फिरोज खेंजी था केकुबाद को लखवा से मरा जो केकुबाद था इसे लखवा से मरा केकुबाद अतेंद विरासी एवन कामुक बेखती था गुलाम बंस का अंतिमसासा कुटा है समसुद्दीन क्यों मर्स इस पॉइंट को आप याद रखों कि कई बार पूंच लेता है कि गुलाम बंस का अंतिमसासा कुटा समसुद्दीन क्यों मर्स अब है आपका खिलिजी बंस खिलिजी बंस जो है यह आपका 1290 से 1320 तक रहता है ठीक है यानि कि 30 साल कि खिलिजी अफगानिस्थान के हेल्मंद नदी के तटिये छित में रह्मने वाली जाती थी तो खिलिजी बंस में सबसे पहले आता है आपका जलालुद्दीन फिरोज खिलिजी यह आपका 1290 से 1296 जलालुद्दीन फिरोज खिलिजी ने क्यू मर्स की हत्याकर खिलिजी बंस का किन्यू डाली थी एक क्यू मर्स वाई ही है गुलाम बंस का सासक ठीक है अन्दिम सासक खिलिजी बंस की स्थापना को खिलिजी क्रांती के नाम से कहाज जाना जाता है खिलिजी बंस की स्थापनों को खिलिजी क्रांती के नाम से जानते हैं जलालुदीन फिरोज खिल जी का वास्तविक नाम क्या था? मलिक फिरोज जलालुदीन फिरोज खिल जी का नाम मलिक फिरोज भी था खिल जी सर्वहारा बर्ग के थे? सर्वहारा खिल जी साजकों ने पिसासर में धर्म और उलेमा की मद्द को आसुईकार कर दिया जलालुदीन खिल जी ने अपनी राध्धानी किलो करी दिल्डी के पास को दिल्डी के जुपास है इसे बनाई थी याद रखिए जलालुदीन खिल जी ने अपनी राध्धानी किलो करी को बनाया था जलालुदीन ने अपने राज्जवी से के एक बर्स बात दिल्डी में प्रवेश किया जलालुदीन ने अपने पुत्रों को खान खाना अंग अरकली खान और कद्ध खान की उपादी भी पिदान की क्या की उपादी भी पिदान की जलालुदीन के लिए 1290 में कडा मानिकपुर के सुवेदार मलिक छज्जु के बिद्रों को दवायस न जलालुदीन खिल्जी के हत्या उसके भतीजे और दमाग 1296 में अलाउदीन खिल्जी ने की थी किसने अलाउदीन खिल्जी ने आपने पदमावाद देखी होगी उसमें आप लोग इस तरह के चित्द देखते हैं अलाउदीन खिल्जी बेटता है सासक फिर बनता है खिल्जी वन्स का अंगला सासक कौन होता है अलावदीन खिल्जी ए 1296 से 1316 तक सासक रहता है अलावदीन खिल्जी का बच्पन का नाम था अली गुर्षप सस्प अली गुर्षप अलाउद्दीन की जी ने अपना राज्यवी से दिल्ली में स्थित बल्वन की रलाल महल में करवाया था फ्यारंबीक सपलता के बाद अलाउद्दीन ने सिकंदर एसानी की उपादी नहारण की थी तो याद रखना फ्यारंबिक सपलता की बाद अलावदीन ने सिकंदर एसानी की उपादी गहन की थी अलावदीन ने बिस्व बिजय इवं एक नवीन धर्म इस्थापित करने के विचार दिल्ली की कोतवाद अलाव उल्मुल्क की कहने पर तुर्याग दिया था यानि कि ये दुतिये सिकंदर बनना चाहते थे पहला सिकंदर आपका राचीन भारत में होता है ये दुतिये सिकंदर बनने की चाहे में बढ़ रहे थे तो इनके जो गुरू थे यानि कि अलाव उल्मुल्क इनके कहने पर इनने ये तुक त्याग दिया लेकिन इनोंने में जो सिक्के होती थे इसमें तारीक लिखने की बिथा आपके अलाउदीन खिल्जी ने सुरूं की तारीक लिखने की अलाउदीन खिल्जी ने मद निसे जुगा किला और भांग खाने परपितीवंद लगा दिया था गुज्राथ के बगेल राजा करन देव को परयाज जीत कर अलाउदीन ने उसकी पत्नी कमला Darethi से साधी कर ली थे अलाउदीन पहल अवियान गुज्राथ बारेस वनठानवे में बगेल सासक राय करनदेव पर वह था पहले के राजा भी विचत हुआ करते थे क्या करते थे जिस राज़ी को जीता उसी की रानी से साधी कर लेते थे इसलिए तो इतना बड़ा लंबा चोड़ा संबराज हुगा करता था अलाउद्दीन खील जी का विजय अभियान उत्तर की बात करें तो उत्तर में गुजराद, फिर रड़, थमबोद, चितोड, मालवा, धार, चंदेरी, सेवाना, जालो अगर दच्छड भारत की हम लोग बात करें तो देवगीरी इसमें सामेल है, बारागल, द्वार समुद, मालावार अलावद्दीन का मंत्री परिशत देखें, तो दीवाने वजारत की वजीर हुआ करता था, दीवाने इंसाल साही आदेशों को पालन करवाना, दीवाने आरिच की सेण मंत्री थे, दीवाने रसातल की विदेश विवाद हुआ करता था गुजरात अभियान में नुसरत खाने हिंदू हिजडे मलिक कफूर को 1000 दीनार में खरीद आता आप समझ सकते हैं एक बाद पदमाबत मुवी देख जरू लीजे सब कुछ सच नहीं है लेकिन फिर भी जितना है उतना अच्छा है मलिक कफूर को 1000 दीनारी नाम से भी जना जाता है क्योंकि ये 1000 दीनार में खरीद आता इसलिए इसका नाम 1000 दीनारी भी रखा गया अलावदीन ने मलिक कफूर को मलिक नायाब बना दिया अलावदीन की मित्तिव के बाद मलिक कफूर 35 दिन तक सासक भी बना रहा मलिक कफूर ने सेनापती रहते हुए देववीरी, वारंगल, द्वारसमुद, मालाबाद, मदुरा की, महत्वून बेजेवी, प्राप्त की फिरताब रुद्ध देव वारंगल की सासक ने संसार में पिसिद कोहिनून हीरा दिया था अलावदीन की समय मेवार का ससक राणा रतन सिंग थे या आपको एक अच्छा पत्मापत में भी दिखाये गए अलावदीन की समय मेवार का ससक राणा रतन सिंग थे इस तरह कि जो भी इतिहास पर आपकी मोवी बना करें आप लोग जिरूर देख लिया करें पता है अमेरिका की तरफ अगर इतिहास पर कोई मोवी बनती है तो सबसे जानदा कमाती है पता है और बहुत चलती है हर कोई उसे देखता है लेकिन आप अपने हाँ देखिए अप मतलब ऐसी नूबी होनी चाहिए जिसमें वो क्या बोलते हैं मज़ा हो ठीक है अच्छे डांस हो तो इसलिए तो हमारा मतलब समझे में आया आपको इसलिए तो सब्सक्राइब 21 सदी में प्रिक टॉक में पहुंच रहे हैं यार मुझे तो बड़ा बिचित लगा है अभी फेस्बूक पर कली वरसों फिर से मैंने देखा बड़ा जी बच्छी हरकत में करते हैं चलिए रहांगे बढ़िए मेवाड को जीतने के बाद अलाउद्दीन ने इसका नाम अपने पूत्त खिजी खांकी नाम पर खिजराबाद रखा था अलाउद्दीन को अपने सासनकाल में मंगोल आकमर का सापना करना पड़ा अलाउद्दीन खिल्जी ने सीरी में अपनी राधधानी बनाई थी किरान उस सादेन की रचना अमीर खुष्णों ने की थी आर्थिक मांगलों से सम्मदित विभाग दीवान ए रियासत की स्थापना अलाउद्दीन खिल्जी ने की थी आर्थिक मांगलों से सम्मदित विभाग जवाब का दीवान ए रियासत इसकी इस्थापना अलाउद्दीन खिल्जी ने की थी क्योंकि इस तरह के जितने भी जिसने भी विभाग बनाए हुए है वो पूंच लेता है न्याय का उच्चितम न्यादी सिस्था में सुल्टान हुआ करता था पूलिस विभाग का प्रमुक कोतवाल हुआ करता था सरफपितम डांग विवस्था सुरुवात की सुरुवात सल्तनत काल में अलाउद्दीन साहब ने की थी इस्थाई सेना दाग एबं महाली तथा सेनिकों को नगत बेतन देने की पितास की सुरुवात सरफपितम आपके अलाउद्दीन खिल जीने की थी समझ सकते हैं इस तमें बाजार अच्छी स्थिती में था अगर कोई कम दॉल देता था तुकेते थी उसके सरी से उतना मास निकाल दिया जाता था जितना उसने कम तोलाओ मतलब कड़ी सजा थी समय काला बाजारी नहीं कर सकता था कोई ठीक है और आज कल देख लीची आप लोग अलाउद्दीन बितम सुल्टान था जिसने भूमी की माप कराई थी और पैदाबार का 50-30 खराज बसूलता था कर के रूम में ठेफ्स के रूम में अलाउद्दीन खिल्जी दवारा बाजार की नियतन के लिए अधिकायी सहना ए मंडी बाजार अधिक चक दीवान ए रियासत बाजार पर नियतना रखना सराय अदल नियाई के लिए बरीद एवंडी बाजार निरिक्चक के लिए मुनिहान ये आपका गुप्तचर होता है मुनिहान कौन होता है गुप्तचर अलाउदीन ने अमीर खुसरो तथां अमीर हसन देहलवी की को सरक्चर पिदान किया था मलिक खपूर ने अलाउदीन की मरड़ा प्रांथ खजाई नोल फुतो में अमीर खुसरो ने अलाउदीन को विस्त का सुल्तान ये इसके अन्र नाम कह लिजे या पिर उपादिया विस्त का पिथम सुल्तान विस्त का सुल्तान पिथवी की सास सास्कों का सुल्टान, युक का विजेता, जिन्ता का चर्वाहा जैसी उभादियां मिली अलाई दरवाजा का निर्माण आपकी अलावदीन ने करवाया था इसके बाद आता है मुभारक साहे खिलजी खिलजी बंस का अंगला सासर अलावदीन की बाद मुभारक साहे खिलजी आता है यह आपका 1316 से 1320 तक रहता है मुभारक खिलजी ने खलीबा के आदिस को नहीं माना मुभारक साहे खिलजी ने स्वयम को खलीबा घोसित कर दिया मुबारक खिल्जी ने अल इमाम, उल इमाम, खिलापत उल लह उपादी धारण की बर्नी के अंसार मुबारक साह खिल्जी कभी कभी दर्वार में नगनवस्था में भी चला जाता है मुबारक खिल्जी की हत्या खुसरो साह ने की खुष्रो साय की हत्या गाजी मलेकने की ग्यासुद्दीन तोगलगने समझ रहे हैं मुवारग कि लिए की हत्या किसने की खुष्रो साय इसकी हत्या किसने की गाजी मलेकने जिसे आप लोग ग्यासुद्दीन तोगलग कहते हैं खुसरो सायने पेगंबर का सैनापती की उपादी दारन की थे यह आपका खिल जीवांस था ठीक एक बात आप लोग हमेशा समझते होंगे तो कि आदमी पैसा की चक्कर में पैसा और सफलता सफलता के लिए कुछ भी कर सकता है कुछ भी का मतलब आप लोग समझते हैं कोई सरम मर कोई नहीं अपनी संस्किती घोगर देश से ना मतलब किसी से कोई मतलब है किसी भी हगत एक आदमी जा सकता है में इतना देखा है यही लोग मरने से डरते हैं पता है कि कुछ भी होता है कि तरंट अपने आपको बचाने की लगे रच बाइये मैं हमेशा से बोटता है है यही खंड़ा रहा है कि हमेशा बरत्मान में जीए जीए करिए मेरा बरत्मान का जीने का मतलब कि आज ही खा के बेटो कल की चिंता करो लेकिन इस तरह से जिंदगी जीओ कोई छल उसमें कोई कपट ना हो क्योंकि जिसके अंदर छल कपट होता है वही आदमी बहुत डर-डर क डर-डर का जीता है अगर आपको आज इद्याय कतम करना है तो आज ही कर दो ना कतम कल का छोड़ो सबज रहे हैं और अपनी तरफ से कोई भी काम करो उसमें 100% कितना 100% क्या होता है कि हमें उससे सिकायत नहीं रहती है बाद में कि हमने कास ये कर लियों 100% मैं पढ़ाई की ब पीच या फिर कोई भी काम हो उसमें 100% अपनी तरफ से दीजिए हमें कोई सिकायत नहीं रहें कि जिन्दिगी बर क्योंकि ये किराय का एक तरह से सरील ले लिजिए कि कभी भी निकाल सकता है हमें इसमें से कोई भी है तो हमारा कोई अस्तधिस पर धर्दी बर नहीं है आप कोरोना वाइरस की वज़र से आपने देख लिया हुगा कि हमारे बाल से भी कई चुटा कई गुना चोटा है और भी हमारी उकाल उसने याद दिला तो अच्छे से जिया करी है चल कपटे दूर रखकर क्योंकि भरोसे इस तरह की चीज़ें बहुत बड़ी होती है भाई क्या उखाड़ लोगे तुम्ही सोचिए अगर हम अपने ले लेते हैं ठीक है मैं किसी कोई मेरे उपर आंग बंद करके भरोसा करता है मैं उसका भरोसा तोड़ दें क्या उखाड़ लोगा कुछ नहीं अंग तक मरता रहूँगा एकसी तरह क्योंकि भागवान भी इस तरह लोगों का साथ नहीं है हैं आगे चलते हम भात करते हैं तुग्लक बंस कि इसमें सबसे पहले आता है अवका ग्याशुदीन तोगलं यह आपका तेरह सो बीस से तेरह यवपाचीस तक रहता है तुगलक बंस की स्थापना ग्यासुदिन तुगलक ने 8 सेप्टमबर 1920 को की थी ग्यासुदिन तुगलक का वास्तवित नाम था गाजी मलिक या इसे तुगलक गाजी भी कहा जाते ग्यासुदिन तुगलक ने 29 बार मंगोल आकमड को बिफल किया यानि कि मंगोल आकमडिस की समय सफल नहीं हो पाई पहली बार तोगलक ने सिचाई के लिए कुए और नहरों का निर्माड करवाया था पहली बार ग्यासुद्दीन तोगलक ने सिचाई के लिए कुए नहरों का निर्माड भी करवाया था ग्यासुद्दिन तुखलक की सेना में गिज, तुर्ग, मंगोल, राजपूत, ताजिक, रोमी, खुरासानी, मेवाती बरग की लोग रहते थे दिल्ली के समीब अफगानपूर में लकड़ी से निर्मे स्वागत महल के धराशाई होने से ग्यासुद्दिन तुखलक की मित्ति बुजाती है ठीक है, अफगानपूर की लकड़ी के महल को ग्यासुद्दिन के फुत जोना खाने बनवाया है हो कहते हैं कि इसी चालती जोना खाँ की, यानी की जोना खान ग्यासुद्दिन को मारने के पूरे विचाल से इस तरह के महल कानिर्मान करवाय था मित्तिव से पूर्व यानी की मरने से पूर्व ग्यासुद्दीन तुखलक बंगाल अभ demographics से लोड रहा था रोमन सैली की तोगला का बात को ग्यासुद्दीन ने बसाया था निजामुद्दीन ओलिया ने ग्यासुद्दीन तोगला की बारे में कहा है कि दिल्ली अभी बहुत दूर है और एक पॉइंट आपका एक बार नहीं एक भी परिक्चा में नहीं कही परिक्चाओं में उच लिया गया है दिल्ली अभी बहुत दूर है यह बाग कि किस ने कहा था और किस के लिए कहा था तो निजामुद्दीन औलिया ने ग्यासुद्दीन तुगलग के लिए इस सब्द का इस बाग का प्रेयो किया था अदेधरां बैठता है आपका जोणा खा यानी कि मद्गमुद्द्द तूगलग गड्दी पर बैठता है इस बाग मित्दि जोणा परेटा देता है मुऽम्द्द तूगलक तूगलक का बस्तिरक नाम जोणा खान था जोणा घान दिल्ली सल्तनक की सभी सुल्टानों में मुहमत बिन तुगलक सरवादिक सिक्षित, बिद्वान और योग ब्यक्ति था क्या था सिक्षित भी था और बिद्वान भी था और योग भी था समझ सकते हैं अंतर विरोधों का विश्मेकारी मिस्रन रक्त का प्यासा अत्वा परोग करें मुहिम्मद बिन तुगलक का सिख्चक था मौलाना ग्यासुद्धी मुहम्मद बिन तटोगलक ने अपने चचिरे भाई फिरोष तटोगलक को नायाव बारवक पदफिदान किया था मुहम्मद बिन्तुगलक का समराज 23 यानि 23 प्रांतों में बटा हुआ था इस समय मुहम्मद बिन्तुगलक ने दुआप के छेत्थ में करगी मात्रा में बिधी इथम युगना लागू की मुहम्मद बिन तुगलत ने किरसी के विकास के लिए दीवानी एक वही विवाग की स्थापना की इसमें से आपका कुछन से बन जाता है इस तरह से कि दीवानी एक वही विवाग किस से संबन दे थे तो आपको किरसी के विकास से इसकी थापना किसने की थी? मुहमद बिन तोगलक ने ठीक है? दिल्ली से रादधानी बदल का देवगरी मुहमद बिन तोगलक ने ले गया था कहां से दिल्ली से देवगरी देवगरी का नया नाम दौलताबाद रखा गया देवगरी को कुपदुल इसलाम भी कहा गया है मुहमद बिन तोगलक ने पुनाहा दॉलतावास के रादधानी बदर कर दिल्ली 1335 में इस्थापित की पहले दिल्ली से देवगरी ले गया खर देवगरी से दिल्ली बापस ले आया अपनी तितिये योजना के अंतरों मुहमद बिन तोगलक ने सांकेतिक मुद्रा का पिछलन करवाया किसका सांकेतिक मुद्रा का 1333 में इमन बतूता मुहमद बिन तोगलक की सासनकाल में भारत आया इवने बतूता ने किताब उल रहला यानि किसे रहला भी बोलते हैं लिखी इसमें अपनी यात्रा का बिवरण भी दिया किसने इवने बतूता ने बर्नी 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 के अनुसार मुहम्मद तुगलक की पांच मुख्य उजनाओं का विसिस रूप से उलेग करता है द्वाब मुद्रा जारी करना देवगरी कुराधारी बनाना सांकेतिक मुद्रा जारी करना खुरासान पर आकमर कराचिल की ओर अभियान यह पांच यह उजनाए इसकी चर्चत रहती है ठीक है दिल्ली के सुल्तानों ने मुहमद बिन तुगलक पित्थम सुल्तान था जो हिंदूओं के तेवारों और मुक्यता होली में भाग लेता था यानि की सरबधम सरबधरम संभाव ठीक है धरम निर्पेक्षिता की नहीं थी अपना था थट्टा के निकट 20 मार्च 1359 को मुहमद तुगलक की मित्यू हो जाती उसके निर्धन पर बदायूनी ने लिखा है कि सुल्दान को उसकी फिर्जा से फिर्जा को अपनी सुल्दान से मुक्ती मिल गई पता इस तरह की पॉइंट आपकी सिविल सर्विस में अधिकतर बार पूँच लीता है ठीक है तो यह ऐसी पॉइंटों को आप लोग पकड़के रखा करिएगा मुहमद बिन तुगलक ने एमन बतूता को दिल्ली में काजी किपद पर नियुक किया था मुहमद बिन तुगलक की काल में दच्छिड में आपका विजय नगर जुद था 1336 में हरीहर बुखका नगर समराज की स्थापना की विजय नगर समराज की स्थापना की सिटने की थी हरीहर बुखका ने 1336 में जिस समय आपका दिल्ली पर मुहमत बिन तुगलक का सासन था उस समय दच्छन में हरीहर बुखका ने बिजय नगर समराज की स्थापना की थी राजमुंद्री के अब लेखों में जोना खान उल्गु खाने को दुनिया का खान कहा जाता है दुनिया का खान फिर आता है आपका फिरोष साहन तुगलक यह आपका 1351 से 1388 सी तक सासक रहता है फिरोष साहन तुगलक मुहमत बिन तुगलक का उत्रादिकारी तेरे सो इनके आर्णमे एसीवी में दिल्ली की गद्धी पर बैठता है फिरोज साहे तुगलक ग्यासुद्दीन तुगलक के छोटे भाई रजजब का पुत्त था फिरोज साहे तुगलक का सर राजजबी से सरपितम थट्टा में उसके बाद दिल्ली में होता है यानि कि इसका राजबी से एक दोबार होता है पहले थट्टा में फिर आपका दिल्ली में उडिशा में पूरी के जगनात मंदिर को फिरोज साहे तुगलक ने 1360 में द्वर्ष्ट किया था जो आप आज का दिशा मंदिर सुनते हैं इसे भी तुगलक ने द्वर्ष्ट किया यानि कि नश्ट कर दिया था 1360 में नगर कोट के पिसित ज्वाला मुखी मंदिर को फिरोज साहे तुगलक ने तेरह सो एकसट में द्वर्ष्ट किया फिरोज साहे तुगलक ने 24 कष्ट दायक करों को समाप्त कर दिया था फरिश्टा के अनुसार फिरोज साहे तुगलक फार्सी अर्वी तुर्की तेडगू कन्णड मराठी वासा का ग्याता भी था देखे कितनी भासाओं का फार्सी अर्वी तुर्की तेलोगू कन्णड मराठी पूरा ग्याता था आंगे बात करते हैं थरोज तुगलक श्रिप चार पिकार की कार कौन-कौन से खराज, खुम्स, जजिया और जकात लेता था उले माओं के आदिश पर फिरोज साय तुगलक ने सिचाई कर यानि की उपच का दस्वा भाग नामक नया कर लगाया फिरोज साय तुगलक ने सिचाई की सुखधा के लिए पांच लंबी नहरें भी बन भाए फिरोज साय तुगलक ने लगवग 1200, भाग भी लगवाई थे, कितने 1200 सुल्दान फिरोज ने तीन सो नई नगरों की स्थापना भी की थी फिरोजाबाद, हिसार, खतियाबाद, जौनपूर, फिरोज को नामा नगर को फिरोज साय तुगलक ने बसायता फिरोज साय तुगलक को सबसे जांदा फिरोजाबाद नगर पसंद था मेरट और टोपरा से असोग के स्थम्मों को लाकर दिल्ली में फिरोज साय तुगलक ने इस्थापित किया था ये भी आपका किली बार बूच लिया गया है कि असोग के स्थम्म को जो आपकी मेरट और टूपरा में थे इन्हें दिल्ली कौन ले गया है तो याद रखना फिरोग साही तुगलग ठीक है बात करते हैं फिरोग साही तुगलग की अन्यकारियों की इसने दारुल सरन नामक एक खेराती इस्पताल की इस्तापना भी की थी इसने रोगजिगार दफ्तर खुलवाए अनात इस्तरियों विदभाओं एवं लड़कियों की साहेता के लिए दीन दीवान एक खेरात नामक विभाग का गटन किया था दासों की देखवाल ही तुग फिरोग साही ने दीवान ए बंदगान की स्थापना भी की थी दीवान ए बंदगान सैनिकों को बेतन जागीर के रूम में दिया सैन पदों गुबंसा नुगत बना दिया हिंदूओं को जिम्मी कहा तखम बरमण पर जजिया कर लागू करने बाला पहला मुसल्वान सासक था फिरोग साही ने अपनी आत्म कथा फत्व हात ए फिरोग साही लिखी थी जो आला मुई की मंदर से लूटे गए गरंतों का फार्सी में दलायते फिरोग साही नाम से अनवादवी कराया गया तो फिरोग साही की अपनी आत्म हात थी इन्होंने लिखी थी फत्व हात ए फिर लग सकते हैं थ्रोसाय नहीं उसने तामा और चांदी के मिस्वर्ण से निर्मिट सिक्के जारी करवाए जिसे अध्धा या फिर बिख कहा जाता था फ्रोसाय तोगलक ने ससन गानी छह जीतल का नामक सिक्का भी चलाये था फ्रोसाय तोगलक की मित्यों 1388 में हो जाते हैं हेन्री एलियट और एली फिंस्टन ने फिरोसाय तुगलग को सल्तनत युग का अकवर कहा कपका सल्तनत युग का अगवर तैमोर ने दिली पर 1398 में नसरुतीन महमूद के समय अकमर्ग किया और तुगलग बंस का अंतिमसा सक्ता नसरुतीन महमूद 1412 में मलिक सर्वन नामक हेचडे ने जौन कुन नामक सुतनत राज़ी की स्थावना भी की थी इसने मली ह्यां है earnest रखना तुगलग बंस का अंतिमसासा नसरुतीन महमूद था नसुरतीन महमूद की खतम होने की बाद आपका आता है से अद्बंस यानि की तुगलख बंस की बाद नया बंस आता है से अद्बंस यह आपका 1414 से 1491 इस भी तक रहता है से अद्बंस की स्थापना खिज खाने 1414 इस भी में की खिज खान 1414 से 1421 तक सासन की आशने खिज खाने सुझ्दान की उपादी ना धारन करके रेयत ए आला की उपादी धारन की थे खिज खान अपने को तैमूर के लड़के सारूख का पिती निथी बता था था खिज खान खिज खान तैमूर लंग को का सेना पती था खिज खान का उत्तरादी गारी हुआ मुबारक साहे मुबारक साहे ने 1414 से 1433 तक सासन किया मुबारक साहे ने साहे की उपादी गहड कर अपने नाम के सिक्के भी जारी किये थे मुभारक का बाद मुभारक का बाद नगर की स्थापना आपके मुभारक साहे नहीं की थी मुभारक बाद मुभारक का बाद की स्थापना किस नहीं की थी नगर की मुभारक बाद साहे ने ठीक है याहा हया बिन एहमद सरहंदी को मुभारक साह का राज्य ससरें प्रापत हुआ तायानि कि इसकी सनद्रक्चन भिला हुआ तारीक ऌनि मुबारक साही किया हया बिन आहिमत सरहिंदी ने लिखी थी किस कि नाम रख दिये जाते हैं मुहम।फाह का उत्तराधिकारी मुहम।फाह था वारक्ः का इत्ध्राधिकारी कौं था मुहम।ν साहे महम्मद साहे का वास्त्रविक नाम था महम्मद फिन फरीद महम्मत साहे ने बहलोल को खान एखाना की उबादी दी और अपना पूत्तिकाय कर पुकाल जो सियादबंस का अंतिम्सासा कुटा है अलाउद्दीन आलम साहे यह 1443-1499 तक रहता है यहां आपका सियादबंस ख लोधी बंस यानि कि एक नया बंस आता है लोधी बंस चौदैसो इंक्या बंसे 1526 तक इबंस रहता है आपकर बहलो लोधी चौदैसो इंक्या बंसे 1499 तक रहता है दिली में पितम अफगान राज का संस्थापक बहलो लोधी था लोधी बंस का संस्थापक कोन था बहलो लोधी बहलो लोधी अफगानिस्थान गई गिज लई कभीले की एक साखा साहू खेल मैं पैदा हुआ था 1499 इस बी में बहलोल गाजी की उपादी के साथ दिली की गत्ती पर बैटता हैannah ौनपुर को एक बार फिर दिल्ली में बहलोल लोधी ने सामिल कर लिया था बहलोल लोदी अपने साथारों को मकसद ये अली कहकर पुकारता था जो बहलोल लोदी था ये अपने सास्कों को मकसद ये अली कहकर पुकारता था बहलोल लोधी द्वारा बहलोली सिपके भी चलाए गए बहलोल लोधी का पुद्ध और उत्तरादीकारी हुआ सिकंदर साय लोधी सिकंदर साय लोधी 1489 से 1570 तक सासक रहता है सिकंदर लोधी का वास्टविक नाम निजाम खांता जौनपुर के हुसेन साय सरकी को पराजित कर सिकंदर लोधी ने बिहार तेरभुत को दिल्ली में मिला लिया 1504 में सिकंदर लोधी नहीं आपका आगरे की निव डाली बादे में अपनी राध्धानी भी इसे बना रहा था तो आप से पूचे अगर किया अगरा की स्थावना कुछ ने की थी तो याद रखना सिकंदर लोधी ने कव 1504 में सिकंदर लोधी ने भूमी माबने के लिए गजे सिकंदरी परमाना भी जारी किया था सिकंदर लोधी ने नगर कोट के ज्वाला मुखी मंदिर की मूर्थी को तुडबा कर उसके टुकड़ों को कसाईयों को माज तोलने के लिए दे दिया गया था यानि कि ये धर्म को बड़ा चिर्टा होगा अपने धर्म को मानने वाला होगा सिकंदर लोधी मुसल्वानों को ताजिया निकाल लें इस्तिरियों को पैरों उसंतों की मजार पजामों पर पीतिवन लगाया इसने ठीक है पंद्रेसोचे में 1526 में सिकंदर लोधी न कुटब मीनार की मरम्मद भी करवाई थे एक कुटब मीनार वाई है कुटब बुद्धीन यह वतने बनो निव रखी थी जिसकी अब कुटब मीनार की उच्छाई 234 फिट इतनी 234 यानि 234 है सिकंदर लोधी ने संस्कित की आयूरवैद गरंद का फरहंगी सिकंदरी के नाम से अनुवाज भी कराया था आयूरवैद गरंद का किसने करवाया फरहंगी सिकंदरी नाम से अनुवाज सिकंदर लोधी ने कहा यदि मैं अपने एक गुलाम को भी पालगी में बैठा दूँ तो मेरे यादिस पर मेरे सभी सरदार उसे अपने गंदों पर बैठा कर ले जाएंगे यानि कि इसकी चन्ती थी। गुल रुखी सीशक से फार्थी में कविताय सिकंदल लोधी नहीं ल见 लिखी थी। व्यक्तित्य को संदर बना रेकने का कारण सिकंदर लोधी डाड़ी नहीं रखता था यानि कि क्लियन से रहता था समझ सकते हैं आप लोगों पहराता है सिकंदर के बाद एब्राहिम लोधी यह आपका 570-1526 तक रहता है सिकंदर लोधी का उत्तराधिकारी इब्राहिम लोधी 1517 से 1526 तक सासक हुआ बावर को भारत पर आखमट करने का निवंतन पंजाब का ये सासक था दौलत खान लोधी वो इब्राहिम लोधी के चाचा आलम खान ने दिया था जो बावर है इसे भारत आने का निवंतन यानि कि किसी को बुलावगी नहीं तो किसी आएगा इसलिए दौलत खा और आलम खाने इने बुलाया किसे इब्राहिम लोधी को इब्राहिम लोधी बावर की मद्ध 21 अपरेल 1526 को पानीपत के मैदान में योद्धुआ किसके बीच इब्राहिम लोधी और बावर की बीच इस तरह के आप लोग क्वेंट याज रखा करिएगा क्योंकि आपके वंडेग चम में कुश्टेंस सरल आते हैं और इसलिए इस तरह की कुश्टेंस अधिकतर पूंच जाते हैं इस पानीपत की पिथम योद्ध में आपका एब्राहिम लोधी की खार होती है और बावर की विजय होता हैं व भ्यादी बन्स का अंतिम्स आ सकता, कौन? इब्राहिम लोधी बहरत का एकमात सुल्तान था, जो यो दभूमी में मारा गए। यjemी आपका पॉंट, जनरलों नॉलेज के भी लिए सही है, और पूंचलिक भी लिया जाता है। बारत का एकमात सुल्तान जो यूद वूमी में मारा गया था कौन था इब्राहिम लोधी उसकी मित्तियों के साथ ही लोधी बंस तथा दिल्ली सल्तनत दोनों कांट हो जाता है ठीक तो यहां आपकी खत्म होता है इब्राहिम लोधी यानि की लोधी बंस चली अब हम बात करते हैं दिल्ली सल्तनत का पिसासन देखते हैं सासक हम लोग देख चुके हैं और इनका पिसासन देखते हैं दिल्ली सल्तनात कालीन पर मोकदिकारी उनकी कारी क्या होती थे उनके बारे में हम लोग सबसे पहले जानते हैं वजीर इसका काम था राजस्त विभाग से संबंदित ये राजस्त विभाग का पिधान होता था इसे आप लोग दीवान ये वजारत भी वजारत भी कहते थे फिर आपका आरिक ये मुमालिक ये आपका सेन पिधान सेन बिभाग का पिधान हुआ करता था इसे आप लोग दिवान ये आर्ज भी कहते हैं प्रयाक दावीर एखान्थ अमीर मुन्सी ये साही पत्व बिवार विवाग का पिधान हुआ करता था, इसे आप लोग दीवान एइ इंसा के नाम से भी जानते हैं दीवान ए रसालत ए विदेश विवाग का प्रमुख हुगा करता था सद उस सुदूर ए धरम विवाग का प्रमुख हुगा करता था काजी उल्क जात ए न्याय विवाग का प्रमुख हुगा करता था बरीद ए मुमालिक गुप्त चर्विभाग का पिधान, अमीर ए आखोर अस्तु साला का पिधान, मुनसिप ए मुमालिक ये आपका महाले का का, अमीर ए मुमालिक ये आपका महाले का का, अमीर ए मजलिस ये साही उत्सवों का पिधान हुआ करता था, खजीन ये आपका कोसाध्यक चुगा करता था खजीन आपका कोसाध्यक चुगा करता था कोतबाल ये सहर की सांती विवस्था का सर्वुच अधिकारी उगा करता था कोतबाल सल्तनत काल की पिसासनिक विवस्था इसलामिक धर्म पर अधारित थी क्योंकि आपने देखा होगा मुसलिम साफक रहेंगे तो इसलामी की धर्म को मानेंगे तो इनकी जो भी पिसाचनिक विवस्ता थी वो इसलामी धर्म पर आधारी थी सर्वोच सैनापति और सर्वोच न्यादी सुल्तान हुआ करता है समय दिल्ली संतनत कालीन पिर्मक विवाग और के कारियों की हम लोग बात करें दीवान ये वजारत ये आपका पित्र विवाग था दीवान ये अर्ज सैन विवाग जिस तरह से आप लोग समझ सकते हैं आज जी सैना से समदित आपका रक्छा mustard वंठी होता है प्रक्षा विभाग, विदेशों से सम्मंदित विदेशी विभाग, विदेश मंद्रा ले, वित्र मंद्रा ले, दीवाने मुस्त खराज, यह आपका राजिस विभाग हुआ करता था, दीवाने इंसा, यह आपका पत्राचार विभाग हुआ करता था, दीवाने रसालत, यह दीवान ये बंदगान ये आपका दासों का विभाग था दीवान ये इस्तिहाक ये आपका पैंसर विभाग हुआ करता था दीवान ये वकू ये आपका बै विभाग दीवान ये रियासत बाजार पर नियंतर रखने वाला विभाग था ये ठीक है अमीरों का महत्य अपने चर्वुंतकस पर लोधी बस के सासनकाल में था मंत्री परषद को मजलिस एक खलवत कहा जाता था यह सफ़य जो आपकी मंत्री परषद हुआ करते थे इसे मजलिस एक खलवत कहा जाता था राजदानी दिल्ली का पिसासन कोतबाल करता था जो न्यायक एवं पुलिस बिवाग का कार्य करता था मुहत्सिव परजा के समराज सामान आचरन पर नियत्रन रखता था तथा नैतिक नीमों को क्रियानवित भी करवाता था कौन मुहत्सिव ठीर दिल्ली सल्तनत एक्ताओं में बिवक्त थी एक्ता का जो किधान को करता था वली मुक्ति अखबा एक्तादार कहलाता था एक्ताये अत्वा प्रांत जिलों में बिवक्त थे, जो सिक कहलाते थे, सिक, सिक का सासक होता था सिक, दार, सिक आपकी परगनों में बिवक्त थे, परगने में आमिल और मुंसीब महत्मूर अधिकारी हुआ करते थे, इस समय की सबसे छोटी ही काईगी बात करें लोग, सासन का ये तो एक ग्राम थी गाउं गाउं के मुखधिकारी, पटवारी, चौदरी, खोत, मुकद्दम थी जो सासन को लगान बसूल करने में सहयता भी करते थे जैसे एकता, फिर्शिक, परगना, गाउं इस तरह से पिसासन बटा हुआ था खालसा केंसासिचेत के प्रभावी सहना कहलाते थे क्या कहलाते थे? सहना सल्तनत काली सैन संगठन मुकदा, तुर्की और मंगोल पदिती पर आधा रिक था अलावदीन खिल्जी को इस्थाई सैना में गठन का स्रे दिया जाता है वर्नी के अनुसार सल्तनत सैना का बवरगी कर सरखेल दस गोड़ सवारों का पिधान हुआ करता था सेपह सलार ये दस सरखेलों का पिधान हुआ करता था अमीर दस सेपह सलाकारों का पिधान हुआ करता था मलिक दस अमीरों का पिधान हुआ करता था खान दस मलिकों का पिधान हुआ करता था सुल्टान सभी खानों का पिधान होता था यानि कि सर्वुच शैनपती और सबसे छोटा सर्खिय दर्स गुर्सवारों का पिधान था यानि ही इसके पास दस सेने गुर्सवार रहते हुआ अलाव दिन ने गोड़ों को दागने की पिधा पिछलित की थी यह आपका पुछलिता है घोडों को दागने की पिता किसने शुरूं की थी? अलाउट दीने इल्टो तुम इसने सेंटकों को बेतन की बदली एकता पिदान किया था इसलामी कानून के वीधी वेता मुझत हिद कहलाती थी सलतनतकाल में मोकंतमों का निढ़े, काजी और मुपती की साहिता से किया जाता था अगर हम लोग सलतनतकाल में ने मुसलिम कानून के 4 सुरुथ थी समय भूरान, मुसलिम कानून का पिरमखूत थे आपका खुरान, फिर थी हदीस पैगंबर की कत्नों ये वंकारियों का उलेद था इसमें एजिमा यापका मुझजत हिद द्वारा व्याक्या किया गया कानून था कायास ये तरह कत्वा पेसलेशन के आधार पर कानून की व्याक्या होती थी इसके तरह सलफनक काल में पांच पेकार की कल लगाए जाती थी कौन कौन से थी उससे ये मुसल्बानों से लिया जाने वाला भूमी करता खराज गैर मुसल्बानों पर धार्मिक करता है खम्स लूट खानों एवं भूमी में गड़े हुए खजानों से प्राक्त धर्ण होता थी जखात मुसल्मानों पर धार्मिक कर लिया जाता था जजिया गैर मुसल्मानों पर धार्मिक कर लिया जाता था जजिया एक्ता पिडाली का सूथपात इल्टुत मिस ने किया था फिरोज तोगलक के समय सरवादिक एक्ताएं पिदान की गई थी सल्तनक काल में भूराजस निर्दारन बटाई, मसाहथ, मुक्ताई द्वारा किया जाता था अलाउद दीन के जीने राजय सिबकाया कि बसूली एक्तु विजारत के अंतरकत मुस्थ खराज ब्वाक की भी इस्तापना की थी मुक्त खराज सिकंदल लोदी ने भूमी की पैदाईष हेक्तु पैमाईष हेक्तु गज ये सिकंदरी इस्थापित किया था यानि की सिकंदर लोनी ने भूमी की माप पे लिए गज ए सिकंदरी इस्तापित किया था सल्तनत काल में नगद और अनाज दोनों करों के रूप में लिये जाते थे सल्तनत काल में राज की आय किर्सी का सर्वाथी की उगदान था सल्तनत की आय में सबसे जाना किसका मत्य था किर्सी का रहट कप्रियोग दिल्ली सल्तनत की यूग में हुआ था रहट भारत में चर्की का पदवरभाव बाहरीवी सिताब्दी में हुआ था चर्की मत्मा गांद इसे संबंचित अपने सुना हुगा चरखा हिंदोस्तान में लोधी साजद स्वैमी ब्यापारी हुगा करते थे चार बह्येवाले रद और एक के का उले सल्धनत काल में मिलता है इबने बटूता और मार्कोपोलो तुर्कीगेस्तान इरान से घोडे का निडियात का उले करते हैं लोडन सल्तनत काल में निर्यात की वस्तुओं की बात करें तो इसमें लोहा, सूतिवस्त, नेल, जड़ी भूटिया, मसाली, सक्कल, इपर मुपते और सुल्तनत, सुल्तान इल्टुतमिस पहला तुर्ट सा सकता जिसने सुद्ध अर्वी के सिक्के पिज़ित किये थे पहले भी हम लोग इसके बारे में देख चुके हैं, चांदी का टका और तामे का जीतल उसी नहें प्यारम किया था, किस ने इल्टुतमिस ने मुहमद बिन तुगलक ने सोने का नया सिक्का दीनार और चांदी का सिक्का अदली पिछ लिख किया था, अदली हिरोश तोगलक ने, अधा एवं बिक, नामक क्रम सा आदे और चौथाई, जीतल के तामे और चांदी मिसरे दो सिक्के पिछलिट किये थे तामा के सिक्के को सल्तनत काल में दिरहम कहा जाता था, तामे के सिक्के को सल्तनत काल में क्या गए दे थे, दिरहम तो ये था आपका दिल्ली पिसासन, दिल्ली सल्टनत का पिसासन चलिए बात करते हैं, सल्टनत कालीन, सिक्षा, साहित और कला की बारे में सल्टनत काल में सिक्षा का प्यारम बिस्मिल्लाय संस्कार से किया जाता था जो संतनत काल में सिक्षा का माध्यम था इसे प्यारम किस से किया जा था बिस्मिल्लाय संस्कार से अध्यान अध्यापन का माध्यम अर्वी भासा था अध्यान अध्यापन का जो माध्यम था इस समय किस भासा में था अर्वी भासा में गाउं और सहर्ण नग्रों में मस्ज्य से समध्य मत्कव होते थी जिसमें प्यारंबेक सिक्षा आपकी नसुल्ख दी जाती थी सल्तनत काल में फार्सी और संस्कित भासा कि अत्रिक्त हिंदी उर्दू और सभी प्रांतिय भासाओं में गरंत भी लिखे गए हैं सल्तनत काल में सल्तनत युग की फ्यारंबेक चिंतांकित हिंदू-मुसलिम पांडूलीपी अमीर खुसरो देहलवी की खमसा नामक पांडूलीपी है मद्यकालीन संगीत परंपरा के आधी संथापक अमीर खुसरो थे तता सरपितम उन्होंने भारत में संगीत में कबाली गायन को पिछलित किया तो सरपितम भारत में कबाली गायन को किसने पिछलित किया था अमीर खुसरो साहब ने अमीर खुसरो को सितार और तबली के निर्मार का भी सरे पिदान किया जाता है अलाउदीन किंजी ने दच्छन भारत के महान संगीत अग गोपाल को अपने दरवार में आमंतित किया था तथा अमीर खुसरो को सरक्षड भी पिदान किया था फिरोज तुगलक की समय संगीत रचना राग दरपन का फारसी में अनुवात किया गया था किसके समय फिरोज तुगलक के समय सल्तनत काल के आरंबिक दौर में अलंकरण की सेट्थ विधी थी अर्वस्ख इसे क्या कहते थी अर्वस्ख विधी बारत में पहली तुरुक मस्जित कुबबत उल्व इसलाम थी जिसे कुद्व बुद्दीन एवक ने 1197 में बनवाया था बारत में पहली तुरुक मस्जित कुबबत उल्व इसलाम जिसे किसने बनवाया था? कुद्व बुद्दीन एवक ने इसका निर्मार राय पित्वरा किले की स्थान पर केस्थल पर हुआ था राय पित्वरा में मकवरा निर्मार सली का जनमदाता इल्टूत में इसको सुईकार किया जाता है सुल्टानगडी मकवरा सल्तनतकाल का तित्थम मकवरा माना जाता है मखवरा मिरमार्स streli का जनमदात की से माना जाता है इलตूत मिστ को और सबसे पहला सलतनतकाल का पितं मखवरा कौन से था सुल्तानगडी मकवरा बलबन का मकवरा सुद्ध इसलामी पद्धिसी से निर्मित भारत का पितम मकवरा था जो बलबन का मकवरा था है सुद्ध इसलामी इसलामी पद्धिसी निर्मित भारत का पितम मकवरा था सुल्टान फिरोज तोगलक ने पांच भी दिल्ली बसाई उसमें एक महल की स्थापना की जो कोटला थ्रोज साहे की नाम से विख्या थे इसके सामने असोग का इस्थम है सुल्टान ने इस बिसाल इस्थम को अम्बाला जिली के तोपरा गाओं से लाकर यहां गड़वाया था एक दूसरे इस्थम को मेरट के समीब से लाकर कुस्क एक सिकार महल के सामने गड़वाया सिक्चा के भिकास के लिए उसने एक विद्ध्यालाई की भी इस्तातना की थी ठीक है? फिरोसा है तोगलक अब बात करते हैं हम लोग सल्तनत काल के कुछ इतिहासिक ग्रंथ है और उनकी लेकक है तबकात ए नसीरी 1260 में लिखी गिये मेन हाज उस सिराज ने लिखी थी'm thought विन बेहमद खा ने लिखी थी'm तारीख ए महमदी किसी ने लिखी थी? महमद बेहमद खा फटवाये जहांगीरी जहाधारी तारीख ए फिरोसाही यहा की जियावत Qur' दीन बढरने लिखी तजिकरात अल उलिया यापका फरीद अल दीन अल अत्तार ने लिखी थी ताज उल मासीर यापका हसन ने जामी ने लिखी ताज उल मासीर यापका हसन ने जामी ने लिखी ताज उल मासीर यापका हसन ने जामी ने लिखी ताज उल मासीर यापका हसन ने जामी ने लिखी ताज उल मासीर यापका हसन ने जामी ने लिखी ताज उल मासीर यापका हसन अखवर यापका आबू सईद ने लिखी, किसने आबूद सईद ने, तारीक ए मसु में यापका अबूल फजल मुहम्मद बिन हुसेन अल बिहाकी ने लिखी, खजयान उल फुतु, तुगलक नामा, नो सिफर, सिफर, तारीक एलाई, खजयान उल फुतु, यापका किसने लिखा, अमीर कुसरों ने, ये सभी गरंत, अमीर कुसरों के हैं, तारीक ए मुबारक साही, यापका 1428 से 34 के बीच लिखा गया है, यहाँ इवन एहमद सरहिंदी ने लिखा थे, तबकात ए अकवरी, निजामुद्दीन अहमद ने लिखी इसे, ठीक है, फुतु, अल सलातीन, खजया अभू, मलिक इसामी ने लिखी, किताब और रहलाए, इमन बतुता ने लिखी, तारीक ए एलदीन, ए अफगान, या अभमेद अहमद यादगार ने लि मकचन ए अफगानी है, या आपका निजाम तुल्दाने लिखी, तारीक ए दावदी, या आपका अबदुल्दाने लिखी, आइन और मुल्की, मुनसत ए महरू हवस, ए कफी इरसाद, ए किसन ने लिखी ये सभी, आइन और मुल्क मुल्ताने बल उल्द बयान, किसने लिखी तिये, काजीस सिहा बुद्दीन दौल्दावादी ने, ब्रम्मा सूत, या आपका रामा नुज्ज ने लिखी, सास्त दीविका, दीविका, करम इमांसा, या आपका पार्थ सालती ने लिखी, लुबाते उल अल्लाव, जवानी उल हिकायत, बल लवामी उल्द रिवायत, नुरुद्दीन ने लिखी, ठीक है, प्रताप रुद्द देव, यसो भूसर, किशने चरित, या आपके अगस्त ने लिखी, रुकमनी कल्याड, या आपका विद्ध्या चर्क, वर्ती ने लिखी, नरकासुर विकार, बिजय, माधान ने लि भामने, दुर्गाबक्ती तरंगनी, या आपका विद्ध्यापती ने लिखी थी, संकर वजय, विद्ध्यारण ने लिखी, हम्मीर कभ, या आपका नैचन्द ने लिखी, नारायन बिलास, राजा विरूपाप्च ने लिखी, जामवथी कल्याडम संस्कित, अमुक्त माल् गीत गोविंद ये आपके जैदियों ने लिखी, गीत गोविंद हमीर मान मर्दन ये आपका जैसिंग सूरी ने लिखी थी, जैसिंग सूरी ने गंगादास प्रताब बिलास, किस ने लिखी? गंगाधर ने, मेताक्चरा ये आपके विज्ञानिसों ने लिखी, फिथवी राज रासो ये आपके चंदवरदाई ने लिखी, हमीर रासो हमीर काब ये आपके सारंग धर ने लिखी, आला खंड ये आपके जगनिक ने लिखी ती राज तरंग नी एक कलहन ने लिखी थी दुतिय राज तरंग नी इसमें आपका कई बार आप लोग बिचलित हो जाती गड़बड़ा आ जाती आपकी श्तेती राज तरंग नी किसे ने लिखी कलहड ने दुतिये राज तरंग नी किस ने लिखी जोना राज ने तितिये राज तरंग नी किस ने लिखी श्री ने वास ने याद रखे पहली कलहन दुतिये जोना राज तितिये श्री वास जो आपकी राज बिनोध है ये उदय राज ने लिखी थी किसने उदय राज ने विजयपाल रासु नात सींग ने, विजयपाल रासु किस ने लिखी नात सींग ने, बीसल देव रासु याकी नर्पती नाले ने लिखी, चंदावत ये मुला दाउद ने लिखी थी, म्रगावत ये आपका कुतवन ने लिखी, मधु मालती ये मन्जन, पदमावत मलिक मुहमद जार्सी ने लिखी, पदमावत किस ने लिखी, मलिक मुहमद जार्सी, सुभोल असा ये आपकी सिहाबुद्दीन कस कल संदी ने लिखी शिहाब उद्दीन कल संदी ठीक है बात कर ले दे slight के आपकी मद्दकालीन भारत में जो कुछ मैलाएं हुई है महिला स्थकाहिं हूए है उन्हें भी देख लीते हैं यह आपका वंद्द्स हो गया यह महिला सास का हो गई ए राज जिस राज पर उसने सासन किया ए सासन काल की आउधी हो गई गुलाम बंस की बात करें तो रजिया सुल्तान होती है इसमें पहली महिला सासी का दिल लीज पर इन्होंने राज किया 1236 से 1240 तक इन्होंने राज किया काक्तिये रादी रानी रुद्दब्र काक्तिये बंस की रानी थी रादी रुद्रामबा इन्होंने द्वार समुद्रम पर राज किया 1260 से 1291 ठीक है बह्मनी मक्धूम जहां बह्मनी समराज की महिला सास कि कौन थी मक्धूम जहां इन्होंने दच्छिन में बह्मनी समराज पर राज पर शासन किया कबसे कब तर 1460 से 1429 गॉंड राणी दुर्गाबती स्वंस की महिला सास जिक्या थी इन्होंने राज किया गढग टंगा गड़ कटंगा, कब से कब तक 1560 से 1564, एहमद साही, चांद बेवी सुल्ताना, इन्होंने एहमद नगर पर राज किया, कब से कब तक 1595 से 1596 तक, आदिल साही, बेगम बड़ी साहिबा, बीजापूर, 1656 से 1673, भोसले, तारावाई, मराठा राज, और 1700 से 1777 तक रहें, अब चलते हैं एक नए टॉपिक पर हम लोग, विजय नगर समराज पर, जो विजय नगर है, इसे मद्युक का, पिथम हिंदू समराज माना जाता है, किसे? विजय नगर को, मद्युक का, पिथम हिंदू समराज माना जाता है, विजय नगर समराज की संस्थावक थे आपके हरीहर और बुक्का, विजय नगर ने 1336 में इसकी स्थापना की थी, विजय नगर की, ठीक है? विदेशी आत्री अब्दूर रज्जाक ने विजय नगर को विष्ट का सब सिभब सहर बताया, इसने विदेशी आत्री अब्बूर अब्दूर रज्जाक ने हरीहर और बुक्का काक्तिय सासक, पिरताब रुद्यद्यो के सेवक, फिर कामपिली राज में सेवक रहे, कला हरिहर एवं बुक्का नेए संटभिध्यारन के आसी बासी बिजाईनगर समराज की नी उडाली हरिहर एव झाने संगम्मंद्स का नाम अपने पिता संगम की नाम पर रखाता किस न revisit विजाईनगर समराज के आउसेस हमेर राब हम्पी में पाए मिले विजय नगर समराज की आउसेस कहां से हम्पी से मिले विजय नगर की पुरानी राध्धानी का पितिने दित अने गोंडी विजय नगर फैनु कॉंडा और चंद गिरी करते थे विजय नगर में सबसे पहले इनकी राध्धानी क्या थी अने गौंडी अने गौंडी विजय नगर का वर्तमान नाम क्या है हमपी हस्तिनावात वती हस्तिना वती हमपी विजय नगर आपका तुंग भद्धा नदी के तट परिस्ते थे याद रखे विजय नगर नगर किस नदी के तट परिस्ते थे तुंग भद्धा भद्रा 1336 में हरीहर ने हम भी हस्तना वली राज्य की नियुवी डाली उसी बस उसने तुंग भद्रा के दच्छिन तड़ पर एक नई विजय नगर अत्वा विद्या नगर की स्तापना भी की थी यही राजबाद में आपका विसाल विजय नगर संबराच बना अपने इससे साहे सिक कार में हरीहर इवं बुक्का ने अपने गुरु विद्यारन तथा बेदों के पिसे दभासका सायन से पेणा गरहन की थी हरीहर पिथम की मित्ति होती है 1356 में और हरीहर का उत्तरादिकारी होता है बुक्का पिथम बुक्का ने बह्मनी और विजय नगर की मद्ध की सीमा किष्णा नदी को माना किसे किष्णा नदी को बुक्का ने वेद मार्क फितिश ठापक क्यूपादी भी धारन की थी बुक्का पिथम ने देवराय पिथम ने राज में सचाई सुविधा के लिए तौंग भद्धा नदी परबाद बनाकर नहरें निकलवाई इसने देवराय पिथम ने इटली का यात्री निकोलो कॉंटी देवराय पिथम के समय ही बेजयनगर आया था जो आपका इटली का यात्री था निकोलो कॉंटी ये आपका देवराय पिथम के समय ही बेजयनगर की यात्रा पर आया था देवराय दुतिये आता है पर इमपाडी देवराय की नाम से भी इसे आप लोग जानते हैं देवराय दुतिये को आप प्रोड देवराय की नाम से भी जानते हैं याद रखना देवराय दुतिये का नाम इमपाडी देवराय और प्रोड देवराय भी था अपनी सेना में देवराय दुतिये ने तुरुक धन्वधारियों की भलती भी की थी तेलवु कभी स्रीनाथ देवराय दुतिये के दरवार में रहता थी स्रीनात देवराय दुतिये ने महानायक सुधा निदी इवं ब्रह्मा सूत पर भाज संस्कित गरंद की रचना की देवराय दुतिये ने मुसल्बानों को धार्मीक सुतनता भी दे रखी थी अब लिखों में देवराय दुतिये को गज बेटकर कहा गया है गज बेटकर फ्रोड देवराय मलिकारजुन को कहा जाता है संगम बंस का अंतिम सासक आपका है बिरुपाक्च संगम बंस का अंतिम सासक कौन होता है बिरुपाक्च फिर आता है आपका सालो बंस इसकी स्थापना सालो नरसिंग ने की कव 1485 में तुलो बंस की स्थापना बीर नरसिंग ने 1505 में की थी सालो बंस की स्थापना सालो नरसिंग ने की और तुलो बंस की स्थापना इस्थापना बीर नरसिंग ने की पंद्रेसो पाचीस भी में किष्णे देव राय बीर नरसिंग का छोटा भाई था यानि कि तुलो बंस का था विजय नगर का महांतम सासक हुगा किष्णे देव राय जो किष्णे देव राय था ये आपका बावर की समकालीन था किसके बावर के जिस समय बावर ने भारत पर आकमण किया वो समय दच्छिन भारत में किष्णे देव राय की नेतित में विजय नगर संगठी तेवं सक्ती साली राज जितां किष्णे देव राय आठ अगस्त 1509 में गद्धी पर बैठा किष्णे देव राय ने यवन राज इस्थापनाचारी की उपादी भी ग्रहन की थी हमपी तिरू अन्मले चिदंबरम स्रीरंग रंगम तिरूपती आदी मंदरों के सामने की और बने राय गोपुरम का निर्माता विजय नगर समराज की महान सासक किष्णे देव राय जो आपके 509 से 539 तक रहे ये थी इसके तरिक तो उसने विजय भवन हजारा राममंदिर विठल स्वामी मंदिर नागलपूर तथा हाट भाष्ट पेट नगर आदी का निर्माद भी करवाया किसने? किसने देवराय ने वीजय नेगर का पितम सा सके किसने देवराय था जिसने पूर्दगालियों के साथ संदी भी की हुई थी यह वही पूर्दगाली है जो देखा होगा आपने सबसे पहले भारत में आये वो सबसे बाद में गए 1961 के करीब यह भारत को भारत की कुछ हिस्सों पर 1961 तक कबजा बना रहा उसके बादे नोंने छोड़ा किसने देवराय की सासनकाल में वीजय नेगर इबं पूर्दगालियों के मत व्यापारीक संबन्द भी प्यारम हुआ फुर्दगाली या त्री डुमेंगो पायज किष्ण राय किष्ण देवराय की समय बिजय नगर आयद किष्ण देवराय तेलगु साहित का महान बिद्वान था यह जो किष्ण देवराय था यह तेलगु साहित का महान बिद्वान था उसने अमूक्त माल्यद गरंथ भी लखा किष्णे देव राये ने अश्ट दिगज किष्णे देव राये की दरबार में रहने वाले आठ कभियों को कहा जाता था क्या अश्ट दिगज किष्णे देव राये की सासनकाल को तेलगू साहित का क्लासिक क्लासिक क्यों कहा जाता है किष्णे देव राये को का जो सासनकाल था इसे आपका तेलगू साहित का क्लासिक क्यों कहा जाता है तेलगू कभिता कभिता का पिता मार अल्ला सानी फेडन डाना को कहा जाता है मनुचरित और हरीकता सरन सम्थी पांडुरंग महात्मय पांडुरंग महात्मय की रचना तेनाली राम रामकिष्ण ने की थी किसने तेनाली राम रामकिष्ण विजयनगर की सासक संस्कित तेलगू तमिल और कन्नड आदिवासाओं के सनक्चक भी रहे किष्णे देवराय ने संस्कित में जामवांती कल्यानम नाटक भी लिखा किष्णे देवराय ने अंदभोज अंदपितामाय अभीनव भोज की उपादी भी गरहन की यानि की धारन की नागलपुन नगर विठल स्वामी मंदिर का निर्माड भी आपके किष्णे देवराय नहीं कराये था इसने हजारा मंदिर का भी निर्माड कराये तो दाख्शसी तंगडी ताली कोटा का यूद यह आपका 23 जनवरी 1565 में हुआ था इसी की समय जो ताली कोट ताली कोटा का यूद दिया इसमें विजय नगर की कनितित कौन का रा था राम राय सदासिब ने अपनी राजधानी पैनु कौन डा बनाई थी आर बीडू बंस की स्थापना 1570 में तिरूमल ने की विजय नगर के राजा को राय कहा जाता था जो पैनागर का राजा था इसे राय कहती थी किष्ने देओ राय की सासन काल में तरान्तों की संख्या 6 थी कितनी? 6 आयांगार विवस्ता ग्राम पेसासन की वारे अधिकारियों को सामोई क्रोग से आयांगार कहा जाता था इस समय चार बर्डों में ब्रहमड इन्हें कोई सजा नहीं मिलती थी यानि क्या इन्हें सर्वोच सिस्थान प्राफ्त था छत्री ये वर्ण कि जानकारी विजयनगर में नहीं मिलती है मंदिरों में देवपूजा के लिए नियुकति इस्तरियां देवदासी कही जाती थी जो मंदिरों में देवपू बह्मनी समराज की स्थापना होती है 1347 में अलाउद्दीन बह्मन साय ने इसकी स्थापना की थी अलाउद्दीन बह्मन साय अलाउद्दीन बह्मन साय का पहले का नाम क्या था जफर खान ठीक है जफर खान अलाउद्दीन बह्मन साय अपने को इरान की इस फंदिया के पुत्वीर बह्मन का बंसज बताता है बह्मन साय ने अपनी राध्धानी गुलबरगा बनाई बह्मन साय ने गुलबरगा का नाम बदल कर अहसाना बाद रखा आप समझ सकते हैं कि आप अभी भी देखते हैं किसी से आप पूँचोगे कि आप क्या करते हैं या उसका फैमली के राउन तो बड़ा चड़ा के बोलते हैं तो इसी तरह इस समय भी हुआ करता है क्योंकि इसलिए बड़ा चड़ा के बोलते थे इस समय के बताते थे क्योंकि उनका सासन कायम हो सके और उनसे लोग डर सके आप भी जानते हैं कि कोई बड़ी बंस का रहता है तो उससे लोग डरने लगते थे ठीक है कि यह राजा का फुद्ध है या वो सासक का फुद्ध है तो इसलिए लोग बड़े राजवनसों से अपना नाता बताते थे बह्मन साह ने अपने राजव को चार परांतों में विवाजित किया कौन कौन से थे गुलबरगा दौलताबाद बरार और बीदर बह्मनी बंस के सिहाबुद्धीन अहमद पिथम ने अपनी राद्धानी गुलबरगा से हटा कर बीदर में इस्तापित की थी सिहाबुद्धीन अहमद पिथम ने बीदर का नया नाम मुहमदाबाद रखा सिहाबुद्धीन अहमद कौन अहमद साह बली एवं या फिर संत अहमद नाम से भी आप लोग जानती सिहाबुद्धीन अहमद कौन अहमद साह बली या फिर संत अहमद अलावद्दीन अहमद दुतिये ने बहुत बड़ा अस्पताल भी बनवाया था यानि यह समास्विवग भी था महमूद गवान अलावद्दीन हुमायू का पिधान मंत्री था अलावद्दीन हुमायू को उसकी क्रोड़ता के कारण जालिम भी कहा जाता है अकसर आप लोग देखते हैं जो कूर बैखती होते हैं उन्हें आप लोग भी बोल देते हैं जालिम होतुद मुहमद तितिये ने महमूद गवान को पिधान मंत्री नेवत कर खौजा जहां की उपादी भी पिधान की महमूद गवान की सर्वोत किष्ट सैनिक सपलता थी गुआ की बिजय किसकी गुआ की बिजय बीदर में महाविध्याले किस्तापना महमूद गवान ने की थी महमूद गवान ने बीदर में एक महाविध्याले किस्तापना की जिसका बवन्द त्री मंजिला था महमूद गबान के पत्त्रों को रियाजुल इंसा के नाम से संग्रै किया गया मुहम्मद तितिय के यादिश पर 1482 में 70 वर्स की आयू अवस्था में मजदूर महमूद गबा को फासी ते दी गए यानि की इनका राम नाम सत्त कर दिया गए दक्कन की लॉंबड़ी बहुत मत्पूर पॉइंट है दक्कन का लॉंबड़ी विवरीद उल मुमालिक को कहा जाता है दक्कन का लॉंबड़ी किसी कहते हैं वरीद उल मुमालिक बह्मनी बंस का अंतिम सासक होता है कली मुला कली मुलाय यह आपका 1526 से 1538 तक रहता है कब तक 1526 से 38 तक फिर उसके बाल आपके यह बह्मनी समराज 5 राज्यों में बढ़ जाता है कौन-कौन से यह आपके राज्य हो गए यह बंस हो गए यह संस्थापक हो गए और इनने की स्थापना बर्स हो गई है ठीक है बीजापूर इसका बंस था आदिल साही बंस संस्थापक था इसुफ आदिल साही 1489 में फिर दूतरा होता है अहमद नगर यह आपका निजाम साही इसका संस्थापक था मलिक अहमद 1490 में बरार इसका सासक होता है यह बंस इमाद साही और जो संस्थापक था वो था फ पुरकुंडा मंस्था कुतुब साही और संस्थापक्त कुली कुतुब साहे 1512 में बीदर वरीद साही और इसका संस्थापक्त अमीर अली वरीद 1526 में ठीक है याद रखिए इनके संस्थापकों को फिर आगे आपका रोसी यात्री है अल्थ नेरियस निकी तीन 1470 में भारत आया ताजुद्दीन फिरोज के समय जो आपका रोसी यात्री अल्थ निसियस निकी तीन 1470 में भारत आया उस समय आपका तजाउद्दीन फिरोज का सासन था इस समय के केंद्रिय पिसासन के प्रमुख अधिकारियों की बात करें हम लोग तो इसमें सामिल थे आपके वकील उस सल्तनत दिली सल्तनत के नायक सुल्टान के समय थाए वजीर एकुल्ब यह पिदारमंत्री हुआ करता था वकील को छोड़कर अन्नमंत्रियों के कार का निरिक्षन भी करता था वजीर ए जुम्ला या आपका बित्य विवाग का अध्यक्ष हुआ करता था एक तरह से आप लोग बित्यमंद्री कह सकते हैं ठीक, वजीर ए असरब ए विदेसी मामलों तथा दर्वा संबंदी कारियों का अधिकारी हुआ करता था वजीर या बिद्ध विवाग की अध्यक्ष का सहाय का अधिकारी हुआ करता था पेशवा बकील का सहयोगी अधिकारी हुआ करता था स्तदय जहां या आपका नियाय धरम तथा दान विवाग का अध्यक्ष हुआ करता था कोतवाल, पुलिस बिभात का द्यक्ष थाई, बीजापुर के सासक इब्राहिम आदिल साय दुतिय को अवला बाबा या पर जगत गुरू की उपादी भी दी गई थी इब्राहिम आदिल साय दुतिय ने हिंदी कविता किताब ए नूरस लिखी थी बीजापुर में गोल गुमज मस्जित का निर्माड भी आपके मुहमद आदिल साहे ने ही करवाय था यह अब इसका सबसे बड़ा गुमद भी है एहमद नगर में एहमद नगर के निजाम साही बंस की स्थापना मलिक एहमद ने की पिसिद मुसलिम सासिकाज चांद बेबी एहमद नगर के सासन हुसेन निजाम साही की पुत्री थी है किसकी हुसेन निजाम साही की एहमद नगर के सासर चांद बेबी का विवा पीजापुर के सुल्दान अली एद आदिल साही से हुगा था गोलकुंडा की कुद्व साही बंसकी स्थापना खुली कुद्व साही ने देख की थी यहां आप लोग देख चुके हैं एक यहां आपके तुर्मुक नगर और उनके संस्थापक देख लेते हैं नगर और संस्थापक इस तरफ नगर है इस तरफ संस्थापक जोथपुर मार मारवाण का राओ जो था इसके संस्तापक ते जौनपूर फ्रोस साहित तुगलक ने जौनपूर की इस्थापना की थी जमनपूर की स्थान पर उसका नाम जौना खां मुहम्मद बिन तुगलक की नाम पर रखा गया था हैदराबाद कुली कुटब साह 1590 इसभी में गोलकूंडा की कुटब साही राज की नई राध्णानी बनी एहमदाबाद एहमदाबाद पुराना सहर अस्वल की स्थान पर गुजरात की एहमद साह की द्वारां एहमदाबाद नाम रखा गया था मुस्थापाबाद महमूद बेगडा ने इसका नाम संस्थापक था मुहमदाबाद इसका जो संस्थापक था महमूद बेगडा दिली फिर या दिली का इतोमरवंसों ने इसे बसाया यानि कि संस्थापक थे फरोजाबाद इसके संस्थापक थे फिरोजा, फिरोज साहे तुगलग साय जहानाबाद, साय जहाने इसकी स्थापना की फतेपुर सिकरी, अकबर ने इसकी स्थापना की यानि की संस्थापक माना जाता है महावली पुरम, नरसिंग बर्मन पिथम था इसका संस्थापक बिका निर बीका जुधा का पुत्त है फतेयााबाद फिरोसाय तुगळळग, हिसार फिरोसाय तुगळळग, इसका संस्था पक्ता फिरोश पूर इसका जो संस्था पक्ता बूत आपके फिरोश साहत दोगलग पातली पूत इसका संस्था पक्ता ओदाइन जैपूर इसका संस्था पक्ता राजा सवाही जैसी अमरसर इसका संस्था पक्ता गुरु रामदास चौतरी गुरु थे स्रीनगर तो इसका सासक था असोक गंगई कोंड चोल पुरम इसके सासक थे जो संस्थापक चोल बंज का राजिन चोल राजिन चोल गंगई कोंड चोल पुरम का संस्थापक था अजमेर इसके संस्थापक थे अजयराज चौहनबंस के थे आगरा इसके संस्थापक थे सिकंदर लोदी होसंगाबाद होसंग साहिस के संस्थापक थे नीरस्पोर इवदराहिम आदिल साहिदूतिये इसके संस्थापक हुए विजय नगर हरीहर पिथम, कौलकाता, जौब चार्णौक, राइपिथोरा, पिथवीरा चोहन, तॉगलकाबाद, ग्यासुद्दीन तॉगलाब, आदिलाबाद, मुहमद बिद्धॉगलाब, जहां बनाय? मुहमद बिद्धॉगलाब, दीन बनाय? हुमायुक, खिज़वाद, जिसे आप लोग प्रयाग राज बोल लें लगे हैं जाप्राबाद जाफर खां सीरी सीरी यह आपका अलाहुत्तीन खिल जी तो यह थे कुछ मत्मूर सहर और उनके संस्थाफ़ मद्दिक कालीन धारवे कांदोलन के बारे में अब बात करते हैं हम लोग भक्ति आंदोलन का सूत्वात दच्चेन भारत में आपका साथवी सदी के दोरान हुगा था जो भक्ति आंदुलन है इसका सूतवात याने की उद्भाव लगबग आपका चेन भारत में साथवी सदी के दोरान खुगा दच्छिड भारत में बहुत देवम जैन धरम के पतन की सुरुवात आपकी साथवी सताबदी के आरम्मे में हुई अलवार विष्णू अलवार जो थे विष्णू के भक्त हुआ करते थे नय नारों की संक्या कितनी थी 63 ये सिपकी भक्त हुआ करते थे अलवार आपके विश्णू के भक्त मत्पून नय नार संथ अप्पार नान शंबंदर इवं सुन्दर मूर्ती थे नय नार संथ जो आपके सिपकी उपासत हुआ करते थे भक्त त्रमुक धर्माचार या स्पिर संपदाय इनके बारे में भी देख लेते हैं ये आपके संथ हो गए ये दर्सन हो गए ये संपदाय हो गए कई वार इससे questions बन जाता है आपका संथ है आपके रामालोज्या चार इन्होंने किस दर्सन से संबंदी थे बेशेष्टा द्वेट से किस संपदाय से सरी संपदाय से मादभाचार ये आपके द्वेट दर्सन से द्वेट बात दर्सन से संबंदी थे और संपदाय है इनका ब्रह्मा संपदाय फिर आपके बल्ली भाचार ये थो यो थे सुधा दोएत बात से संबंदी दर्सन से संबंदी थे और संपदाय है निम्मार का चार ये आपका सनक संपदायबाहस से दर्सन है इनका और द्वेता द्वेदवाद इनका दर्सन है और इनका ये सनक संपदा है मिश्टेक से कहीं का कहीं लिख गया है तो याद रखना है आपको संत निम्माकार निम्मारकार चार इनका दर्सन है द्वेता द्वेदवाद और संपदा है सनक संपदा है ठीक है अब पार पल्लो नरेश महंद बर्मन का संकालीन था नामबी अदार नामबी को ग्यारे तिरू मुरायों की विसाल संगरह कारण तमिल ब्यास कहा जाता है सुन्दर मूर्ती के भजनों को तेवरम में संकलीत किया गया है नंदन स्रूत लो देव इवन मनिक को इसागर नैनार संथ थे नैनार संथ थे तीन सबसे पुराने अलवारों की बात करें तो पोईगी पुदम और पे थे अंडालिस्ती अलवार संथ थे तिरू मल्ली साई तिरूंग मै फरेयलवार तिरूपन कोल्सेकर नम्मालवार मधूर मधूर कभी अलवार संथ थे अलवार संथ पहले तो आप लोग यह करिए एक काम करिए बिस सबसे पहले तो एक बार नोर्मल ऐसे देख ली जा करिएगा ऐसे कोई भी बुक्स हुआ करें उसे पहले नौर्वन लेगवाद पढ़ लिया करिएगा रटा मत करिएगा उसके बाद जो छूटता है आपको लगता है कि याद नहीं हुआ है उसको रट लिया करिएगा ठीक है अलवार संतों में तमिल और इस्थानिय भासा में उपदेश देते थे जो अलवार संत थे यह आपकी तमिल भासा या फिर इस्थानिय भासा में उपदेश देते थे संकराचार का जनम 788 इसवी में कलादी यानि कि केरल में होता है संकराचार का जनम कहा होता है केरल में कब 788 इसवी में आद्वेद विदान्थ यह आद्वेद वास बादी दर्शन का पिति बादन संकराचार ने किया था हिंदु धर्म का एक्वी नास संक्राचार को कहा जाता है फिर आते हैं रामा नुच इनका जनम 1771 रामा नुच का जनम 1771 इस भी में स्री पेरम्धूर में हुआ था पेरम्धूर बिसेश्टा द्वेत सिध्धां उस्री वेश्णों संपदाय की स्थापना आपके रामा नुच साहम ने की थी रामा नुच ने बेदान्त सूत पर भास एवं गीता भास नामा टींका भी लिखे रामा नुच के पिथम अनुवयाई बेदान्त देशिक और पिल्लई लोकाचार थे किसके रामा नुच साहम के सिवा दुएत मत की पेवर्थक आपके स्रीकांता चार थे सिवा दुएत बाद की पिती बादक थे आपके माधवा चार सनक संपदाय का पिती बादन किस ने किया निम्मार का चार साहम ने बेद परी जाद सौरप की रचना निम्मार का चार ने की थी बेद परी जाद सौरप बल्लबाचार का जनम वराड़सी उत्तर पिदेश में हुआ था बल्लवाचार सुद्धा द्वेत बेदांत एवं पुष्टी मार्ग मर्ष दर्शन का पिवर्तन बल्लवाचार सहाब ने किया था जिनका जनम कहा होगा था वराड़सी उत्तरफिदेश बल्लवाचार ने रुद्ध संपदाई की स्थापना की थी बल्लवाचार साब ने रुद्ध संपदाई की स्थापना की थी बल्लवाचार ने अपने मत का पिचार गुजराद एवं राजिस्थान में किया था कहा गुजराद और राजिस्थान सिर्फ ग्यान बोदम की रजना में कंदार ने की थी स्री पादाचार हरीदास ने फुरंदरदास अंदूलन का स्री गडेश किया था सिदी पादाचार करनाटक संगीत का पिता फुरंदरदास को कहा जाता है करनाटक संगीत का पिता किसी कहते हैं फुरंदर दास साहब कूँ बीर सेब संपधाय को लिंगायत संपधाय के नाम से भी आप लो जानते हैं बीर सेब संपधाय को लिंगायत संपधाय की स्थापना बासाओ ने की थे किसने वाद बासव ने बासव कल्याड करनाटक के राजा विचल कल्चूरी के पिधान मंत्री थे लिंगायतों की पिरमुक विसिष्था जाती पिथा का विरोद और सिबलिंग धारन करना था किनका लिंगायतों की विसिष्था थी जाती पिता का विरूद करना और सिब्लिंग दारन करना अल्लाना पिर्भू और अक्का महादेवी लिंगाय संपदाय के संद थे संकर द्वारां चार मठ इस्थापित यह आप लोग अक्सर सुनती रहते हैं गिवतिस पिट पीट वद्दिरिनाथ उत्राखंड गौवर्दन पीट पुरी उडिशा सार्दा पीट द्वारिका कुजराद सिंगेरी पीट यह आपका मैसूर करनाटक में चार पीट ठीक है पासूपत संपदाय के संस्थापक आपके लखू लीस थे पासूपत संपदाय के संस्थापक कौँ थे लखू लीस गीत गोविंद की रचना आपके जैदेव साहब ने की थे गीत गोविंद की रचना किस ने की थे जैदेव साहब ने जैदेव लचमण सेंड के दरवार में रहते थे जैदेव लचमण सेंड के दरवार में रहते थे पिथम बंगाली कभी चंडी दास को कहा जाता है आपने देखा होगा या तो कोई ग्राव हमारे आंदोलन हुगा तो अच्छी सक्टी साली आंदोलन तो या तो आपका पश्ची मंगाल से हुगा बंगाल से या फिर आपका पंजाब सी तीक है पहले पिथम बंगाली कभी किसे मान अत्ते हैं आप लोग चंडी दास को राधा ओक्रिष्णे के प्रेम में परमेथली भासा में विध्यापती ने लिखा था बंगला व्याकरन तथा वर्ड माला की रचना विध्यापती ने की थी इसने विध्यापती ने चेतन्य का बास्तिविक नाम था विसंभर मिस्रा, चेतन्य साहब का नाम था बास्तिविक नाम विसंभर मिस्रा, चेतन्य का जनम होता है 1486 में, नवदीप या फिर नदिया बंगाल में, ठीक है? चेतन्य का बास्तिविक नाम था निमई, निमई, आरम में चेतन्य संसकार्थी दास्मुनी संपदाय के सदस्ते, अक्चिन्थ भेदा भी दभाव की स्थापना चेतन्य साहब ने की थे, चेतन्य ने अपने मत को सामोहिक भजन एवं कीटतन के मात्यम से बेख्त किया, चेतन्य सागोड विचाधारा की संति थे, सगोड़, चलते हैं हम लोग महराष्ट में बक्ति आंदूलन, इस समय महराष्ट में भी बक्ति आंदूलन, अच्छा फैला हुआ था, बिस्तार था इसका, महराष्ट का बक्ति आंदूलन पंडर पुर्म के विठोबा पर केंद ट्रॉंफ ग्रंद कौंट सा भागबत पुरान, भावालत दीपी का अथवा ग्यानेसुर, ग्यानेसुरी गीता की रचना संत ग्यानेसुर ने की थी, किसने संत ग्यानेसुर, ग्यानेसुर आरमे में नात पंती थे, पंतूबाद में बारकरी संपताय में सामिल हो गये थे, पिती वर्ष दो बार पंडर पुल की तीर थ्यात्रा कभिधान ग्यानों से नए बनाया था संत नाम दियो रंग साज और दरजी जाती के संत नाम देव प्यारम में एक दस दस्तिव और हत्यादी थे यानि की लोटेरे और हत्यादी नाम देव के गुरी कौन थे विसोबा खेचर अब सोचिए यह लोग जब संत बन सकते हैं तो हम दो अभी टकेंद भी नहीं अभी उनका पढ़ रहा था अनुमान जी के बारे में आप से म्धर से क्या पहुंच गAl और भग्वान देखा होगा भग्वान उनका मंदिर होगा और हज्डार 11 elasuk होका है लेकिन इसमें आप एक द्यान दैया होगा अगर तो जहां भग्वान स्रीराम का मंद्र हो सकता है कि लच्मण सीता और किसी का मंदिर हो या ना हो लेकिन हण इंसान हम लोग पहले बंदर थे उसके बाद इंसान बने फिर उसके बाद भगवान तीन इस्टेज हैं ठीक देखिए अनमान जी ने सीधा तीसरा इस्टेज पर पहुंच गए समझ सकते हैं और हम लोग बस एक इस्टेज पार निंग कर पारें समझ सकते हैं नामदेव के सिस सेना नाई जाती जानबाई घरैलू नोकरानी एबं कुम्हार गुरा जाती से सम्मधित थे नामदेव के कुछ अबंग गुरु ग्रंद साहिब ने सामिल किये गए एक तो हमारी सबसी बड़ी प्रोबलम क्या है पता है आप लोग को कि हम सब इस्थाई समझ लेते हैं अपने आपको इस तरह दिवा और जब तक हम मौत के मुहमें नहीं चला जाते हैं तब तक हम लोग अच्छे से मिलते भी नहीं अपने आपसे कि हम गलत है या नहीं अगर किसी को गलत ठहराना है हमें तो हम किसी भी हत तक चले जाते हैं उ भक्ति आंदोलन की संतों में नामदेव इसलाम से अत्तिक प्रभावित थी इसलामधार्म से ज्ञाने सुरी को मराठी गीता कहा जाते हैं ज्ञाने सुरी को मराठी गीता कहा जाते हैं ज्ञाने सुरी का पहला विश्वस्त संसकर्ण एकनात ने पिकासित किया एकनाथ के अमसाथ धारमिक जीवन के लिए किसी मठ या संसार से पलाइन की कोई आवस्था नहीं है तुकाराम मराटी संथ एवं महान कभी थे यो तुकाराम साथ ते एवं मराटी संथ थे महानतम कभी भी थे तुकाराम का जनम सूद्ध कुल में हुआ था यानि कि ये सूद्ध थे, एस सिवाजी के समकालिन थे, उन्होंने बरकरी संपदाय का संस्थापक माना जाता है, कि ने दुकाराम को, उनके उपदेश अभंगों में मौझूद थे, रामदास थरकारी संपदाय के संद थे, दास बोत की रचना रामदास ने की थे, सिवाजी के गुरू समर्थ रामदास थे, ये भी आपका पूच लेता है कि वहाँ, सिवाजी के गुरू कों थे, रामदास, समर्थ रामदास, महराष्ट की बक्ती संपदाय इनकी सिक्षाओं द्वारा फैला था, उत्तर भारत में बक्ती आंदोलन के प्राप्त करता रामदास थे, उत्तर भारत में बक्ती आंदोलन के प्यारहमक करता यानि की सुरू करने वाले संद कौन थे, रामदास, रामानंद, रामानंद सगोड वैश्नाव संपदाय के सिसंबन्दी थे, जो आपके रामानंद साब थे, ये आपके सगोड वैश्नाव संपदाय के सिसंबन्दी थे, रामानंद के अराद देव, राम और सीता थे, रामानंद ने रामानंदी संपदाय की स्थापना की थे, रामानंद के प्रमुक्सिस रहदास, मौची, कबीर जुलाहा, धन्ना जाट, सैना नाई और पीपा राजपूर थे। किसके रामानंद साहब के। कबीर की मित्यू माघर में हुई, कहां माघर में हुई, कबीर सिकंदल लोदी के समकाली थे। कबीर थे इनके मात, पिता का नाम नेरू, और माता का नाम था नीमा। जुलाहे ने कबीर का पालन पोसंड किया था। लेकिन इनका इस सगा बेटा नहीं था, याद रखिये। क्योंकि आपने पड़ा है बीचे। कि इन्हें एक बिद्वा ब्रमडी से इनका जन हुआ था, बर्नार्ड रसी में। हिंदों के इंसार कबीर रामानंद के सिस्थ थे। जबकि मुसल्मान जो हैं इन्हें मानते हैं सेख तक ही के सिख। यानि कि कबीर को हिंदू भी उतना ही मानते थे और मुसल्मान भी उन्हें मानते थे। कबीर निर्गोड विचारदारे से सम्मंदित थे। कबीर जाती पिता, मूर्ती पूजा, आउतार सिधान्द को सुईकार नहीं करते थे। कबीर की सिख्षाएं बीजक्स में संगेत थे। इनके अन्वयाई कबीर बंती कहलाते हैं। सिख्षों ने कबीर की गीतों को अपने आधी गंत में इस्थान दिया। कभीर के सिस्टे धरमदास दर्मदास ने चत्रीस गड़ में धरमदास संपदाई की स्तापना की थी कभीरदास की पत्नी लोही उपुत्री थी कमाली रविदास निर्गुन विचारधारा की कभी थे अभी भी आप लोग देखते हैं रविदास को यानि कि रविदास को लोग मालते हैं ठीक है निर्गुड सब्द सोईता सोईत रोप निसद से लिया गया है निर्गुड सब्द चितोड की रानी साली रैदास की सिस्या थी रैदास की गीतों को गुरु गुरु गरंद साहिब में सामिल भी किया गया दादू दादू देयाल ने निर्गुड विचारदारे से समधीत संद थी दादू देयाल ब्रह्मा संपदाय की स्थापना दादू दयालने की थी जो आपका ब्रह्मा संपदाय है इसकी स्थापना किसे ने की थी दादू दयालने आ संपदाय के मार्वे यानि की नीपक संपदाय दादू ने चलाया थो दादू का जनम 1544 में एहमदाबाद में हुआ थो दादु की मित्तिवा होती है 1603 में राजिस्थान की नराना में हुई थी जहां दादु पंथियों का मुक कहन दे सत्थ नामी संपदाय की संस्थावक थे जग जीवन दास बाबा मलूक दास इलाहबाद प्रियाग में रजती थे जिसे आप लोग आज की समय में प्रियाग राज कहते हैं सत्य पिरकास एवं प्रैम पिकास की रचना दहुनी दास ने की थे सत्य पिरकास और प्रैम पिकास की रचना किस ने की थे दहुनी दास में बियार में सत्थनामी संपदाय की प्यवर्तक आके दरिया साहब थे पंजाब में सत्थनामी संपदाय की प्यवर्तक गरीब दास थे सत्थनामी संपदाय की प्यवर्तक पंजाब में कौन थे गरीब दास तुलसी दास सगुण विचारदारा की संथ थे तुलसी दास सगुन विचारधार की कभी थे तुलसी दास तुलसी दास ने आउधी में रामचरित मानस बिनयपत्ति का कभीता बली आधी की रचना की तुलसी दास की रचनाओं को आपको याद रखना है रामचरित मानस से बिनयपत्ति का है और कभीता बली है पता है UPPCS में CSET में आपका पूंच लिया गया था कि जो तुज़ी दास ने रामचरीत मारस लिखी है एक किस भासा में लिखी है तो आप ये लोग याद रखा करिए इस तरह किन questions पूंच लेता है कई बाए आउधी भासा में सूर्दास बलवाचार के सिस्थे ये सबुड संत्य और सूर सागर की रचना आपके सूर्दास नहीं की थी इन्होंने सूर सारावली और साहित लहरी की भी रचना की थी सूर सागर, सूर सारावली और साहित लहरी की रजना किसने की सूर दासने मीरा भाई मेड़ता के रतन सींग राठोर की एक मात कन्या थी मीरा भाई का जनम 1498 इस्वी में मेड़ता जिले के चौकारी गाउं में हुआ था उनका विवाय जून 1516 में मेवाड की सिसोधिया बंस की राड़ा सांगा की जिश्ट पुत्थ भोजरास दिववा था मीरा भाई की बचन प्रजभासा और राजी स्थानी में रचे गए हैं उनके कुछ पद गुजराती में भी रचे गए हैं ये वजन किष्ण के पिती प्रैम और भक्ती भावना से ओधबूर थे मीरा भाई तुलसी दास के समकाली थी जिस समय तुलसी दास थे उसी समय मीरा भाई थी मीरा भाई चित्तोड के राजा बहुजराज की बिदभा थे मीरा भाई ने किष्ण को पती के रूम में आरादना किये किष्ण की बुद्ध और मीरा भाई के जीवन दर्सन में मुख साम यह था कि दोनों ने संसार को दुख पूर माना था किसने किसने बुद्ध ने और मीरा भाई ने असम में भक्ति का प्रिचार प्रसार आपके संकर देव ने असमिया भासा में किया था संकर देव द्वारा स्थापित संपदाय एक सरन संपदाय की रूम में पिसिद्द हुआ एक सरन संपदा है संकर देव, मूर्थी पूजा और करमकांड दोनों की बिरोधी थे जो संकर देव थे एक मूर्थी पूजा की बिरोधी थे और करमकांडों एकले किष्ण मारगी बैशना होते जो मूर्थी के रूम है किष्णी की पूजा के दिरोविधी भी थे सिक्क धरम के संस्थापक आपको पता ही होगा गुरु नानक साहब थे सिक्क धरम के संस्थापक आपके गुरु नानक साहब थे नानक करम और पुनरजनम को मानते थे करम को भी मानते थे और पुनरजनम को गुरु नानक का जनम पंजाब की तलवंडी ननकाना नामक ग्राम में 1479 में हुआ गुरु नानक की अनुसार इस्तोर का सरू निरंकार अकाल और अलग है गुरु नानक ने देश का पांच बार चक्का लगाये जिसे उदासीस कहा जाता है क्या कहते हैं उदासीस सिक्खों की दूसरे गुरु थे आपके अंगद सहाब सिक्खों की दूसरे गुरु कौन थे अंगद गुरु अंगद ने नानक की बाडियों का संकलन कर आदी गरंत में इसकी रजना की गुरु जो अंगत थे, इन्होंने नानक साहप की जो बाडियाँ थी, इन्होंने जो कथन बयु लेु lend थे, उनका एक साहत संकलन करके, आधिगरंथ की, रचना की, किसके? आधिगरंथ की. आंगे भी के आपका, गुरु मुखी नामक नहीं लिपी गुरु अंगद नहीं सुरू की थी ठीक है गुरु मुखी नहीं लिपी किसने सुरू की थी गुरु अंगद नहीं बजनों का संगरह सिखों के तीसरी गुरु अमर दास नहीं किया था किसने अमर दास नहीं सत्थी पिता एवं पर्दा पिता का विरोथ आपके गुरु अमरदास ने किया इन्होंने सत्थी पिता का भी विरोथ किया और पर्दा पिता का भी अमरत सर की स्थापना सिख्खों के चौत्रे गुरु रामदास नहीं की थी किसने रामदास ने गुरुओं और अन्न संतों की बचनों को आधी गरंथ में पांचवे गुरु अर्जुन देव ने संतिलिप किया था हर मंदीर साहब का निर्माड गुरु अर्जुन देव ने करवाया था गुरु अर्जुन देव को जहागीर ने फांसी दिलाई थी तो याद रखिए एक अईवार पूच लिया गया है गुरू अरजन देव को किसने फासी दी थी दिलावाई थी यानि कि जहागीर के समय सिक्खों को ससस्त छटे गुरू गोविंद सिंग ने बनाया यानि कि सक्ती साली उन्होंने अमरसर नगर की किलेवंदी कराई और जहाँ पर बारे फिट उचा अकाल तक्त का निर्माण कराया सिक्खों में सैनिक वहावना पैदा की तथा स्वयम की रक्षा के लिए सस्त धारन करने की आज्या भी दी थी किसने गुरू हरगोविंद सिंग ने सिक्खों की नौवे गुरू होते हैं गुरू तेग बहादूर और इने फासी किसके समय में हुई है औरंग्जीब ने फा पहासी हुई जाहंगीर के समय और गुरु तेख बहादुर साहब को फासी हुई है औरंग जेव की समय है ठीक है कि सिख्खों के दस्वे गुरु गुरु गोविन सिंग का जनम 1666 में पठना में हुआ था खाल्सापंद की इस्थापना गुरु गोविन सिंग ने 1699 में की थी इसे सिख्ख सैना भी कहते हैं आप लोग इसे क्या कहते हैं सिख्ख सैना सिख्ख सैना पंच ककार यह आप लोग सुनते रहते हैं पंच ककार, इसमें क्या-क्या सामेल है आपका, केस, कंगा, कडा, कर्चा, किरबान, तथा पंच प्यारी की सुरुवाद गुरु गोविंद सिंग ने की थी गुरु गोविन्द सिंग की मित्यू नांदेड महराष्ट में हुलती कहां महराष्ट में गुरु गोविन्द सिंग ने पंजाब की आनंदपूर में मुख्यालाय बनाया और पाहूल पिता प्यारम की इस मत में देख्चित व्यक्ति को खाल सा कहा गया तथा नाम केंत में सिंग उपादी दी गई गुरू गोविन सिंग ने सुरक्षा की दिरिष्टी से आनंदगड, केसगड, लोहगड, भतेगड केलों का निर्माडवी कराया इन्होंने आदी गरंद का पोनाहा संकलन करवाया इसे दसम पादसाहे का गरंद भी कहा जाता है किसे आदी गरंद को इसे तीन भासाओं में कौन गोंसी लिखा गया है पहली भासा थी इसमें ब्रजवासा, गुरुमुखी, फार्सी किसे आधी गरंत को तीन भासाओं में लिखा गए है कौन कौन सी ब्रजवासा, गुरुमुखी और फार्सी तो ये था आपका पूरा भक्ती आंदोलन अब चलते हैं हम लोग सूफी आंदोलन के बारे बात करते हैं, ये भी आपका मत मोड़ है पर शूफी आंदोलन आपको बstory by topic पढ़ते जाना है, थोड़ा मतलब क्या किया करिएग तो ये थोड़ा 40 समयट का रस्ट ले लिया करीएगा एक लेक्ट्चर देखने के बाद मतलब एक पूरा अपना जिसमें आप 45 मिनिट देख सकते हैं उसके बाद 15 मिनिट अपना रेस्ट कर लिया करिए उससे आंगे फिर बढ़ जाया करिए आप सूफी आंदोलन वहादत उल्व वजूद अत्वा इस्वर की एक्ता कि सिद्धान का पिति पादन इवनुल अर्वी ने किया था इस्वर की एक्ता यानि की वहादत उल्व वजूद का पिति पादन किस ने किया था इवनुल इवनुल अर्वी ने सोफी वात की फ़ना फिस सेक फ़ना फिर रसूल तथा फ़ना फिलाय सेणिया है वार्यवी सताब दीत तक सोफी संपदाय बारे सिल्षलों में भिभाजित हो गया कब तक बार्यवी सताब दीता आईने ए अकवरी में अबुल फजल जो आईने ए अकवरी लिखी गई है अकवर की समय अबुल फजल ले 14 सूफी सिलसलों का उलिख किया है कितने 24 जो लोग सूफी संतों से सक्चा गेहन करते थी उन्हें मुरीद कहा जाता था और इनके गुरु को क्या कहते थी पीर यानि कि सिस्सों को कहा जाता था मुरीद और गुरुओं को कहा जाता था पीर सूफी की नवास को खान काय या फिर मट कहा जाता था सूफी जहां नवास करते थे उसे खान काय भी बोलते थे और मट बारत में चिस्थी सिलसिला के पिवर्त कते ही आपके ख्वाजा मुईनुद्दीन चिस्थी कुतो मीनार का निर्माड कहते हैं इनी की याद में रखा था कुतो गुद्दीन एवक ने कि बासा कि मुईनुद्दीन चिस्ती अंतता अजिमेंर में बस गय थी अजिमे ते ज़ा राजस्थान की अजिमेर सरीव सबसे पिसित्य और सबसे प्रमुक सुपी पूजा गसा है यहां पर चिस्ती सिलसला के संस्तापक. ख्वाजा मुरिन उद्दीन चिस्ती की दरगावी आपकी कहां? अजमेर में फरीद उद्दीन गंज ए संकर ने पंजाब और हर्याना को अपना प्रिचारचित बनाया नेजामुद्दीन ओलिया बाबा फरीद के सिस्स थे बाबा फरीद के महमुद्द ए इलाही नेजामुद्दीन ओलिया को कहा जाता है महमुद्द ए इलाही एक तरह से कह लिजिए नेजामुद्दीन ओलिया का दूसरा नाम है सूपी संतों के केंद बिबिन खान का है? इसके केंद बिन्दू पीर थे पीरों को आलोकिक सक्थी का पितीग माना जाता था इस समय ऐसा माना जाता था कि पीर खुदा की निकट रहने से सब कुछ सहजिता से तराप्त कर सकते हैं इसलिए बड़ी संख्या में मुरीद खान काहों में उपस्तित होते थे सोफी परंपरा में पीर कार्थ होता है गुरू और सिस को मुरीद कहते थे पीर और मुरीद में बहुत गहरा समन्द होता था सिस और गुरू में गहरा समन्द होता ही है आप समझ सकते हैं आगे बढ़ते हैं हम लोग सोफी दर्सन केवल एक इस्तुर में विश्वास करता था सबका माली के अमीर खुसरो निजामुद्वन निजामुद्दीन ओलिया के सिश्थे जो अमीर खुसरो थे यह आपके निजामुद्दीन ओलिया के सिश्थे इन्हें योग सिद्ध भी कहा जाता है आउन किया ने निजामुद्दीन ओलिया की दर्गाँ आपकी ग्यासबूर दिल्ली में है ग्यासधदीन तोगलफ को निजामुद्दीन ओलिया ने कहा था की अभी दिल्ली दूर है पीछे वे हम लोग इस पॉइंट को देख चुके थे याद रखी आपको निजामुद्दिन ओलिया ने क्यों कहा था ग्यासुद्दिन तोंगलक के लिए कि दिल्ली अभी दिल्ली दूर है चिस्ति साखा के सबसे महान सूपी संत होते हैं सेख सलीम चिस्ति है सेख सलीम चिस्ति चिस्ति पंद के लोग संगीत योग और आद्वेद बाद के सिद्धान्तों में विश्वास करते थे भारत में सुहरावर्दी सिल्सला के फिवर तक बहुद्दीन जकारी आ हुए सुहरावर्दी संतों का सिद्धान था यदी हिदय निर्मल है तो धन के संचय और वितरण तथा आरम दे जीवन बताने में कोई दोस नहीं है कादिरी सिल्सला के स्थापना सेख अब्दुल कादिर जिलानी ने की थी कादीरी सिल्सला की स्थाप में किसने की थी सेख अब्दुल कादीर जिलानी दारा सिको कादीरी सिल्सला से सम्मंदित थी आपके मजमा उल बहरेन दादा सिको ने लिखा था सिको है ने ठीक है दारा सिको सिको द्वारा किये गए सभी उपनिस्दों में कफार्शी अनुबाद किसने किया था सिर ए अगवर ने नाम से हुगा दारा सिको को द्वारा किये गए सभी उपनिस्दों का फार्शी अनुबाद था सिरर ए अकवर नाम से बारत में नक्सवंदी सिल्सला के विवर्दक हुए ख्वाजा बाकी बिल्ला औरंग्जेव ने नक्सवंदी सिल्सला से समदी था औरंग्जेवा का अहमद फारूक सर इंदी ख्वाजा बाकी बिल्ला के सिस्दे जो आपके एहमद फारुक सरहंदी साब थे ये आपके ख्वाजा बाकी बिलाय के सिचत थे सेख एहमद सरहंदी ने वहादत उस सुठूद सिद्धान का पितिबादन किया था वो बहादत उस सुहूद सिद्धात का पिति बादन किस ने किया सेख अहमद सरहंदी ने किया था अकबरद्वारा पितिपादित दीन एलाही धरम का खंडन सेख अहमद सरहंदी ने किया था सत्तारिया सिल्सला के वेवर्थ थे आपके सेख अब्दुल सत्तार सत्तारिया सिल्सला के हुमायू के समकालीं थे मुहमद गौस सेख अब्दुल सत्तारिया सिल्सला के वेवर्थ थे आपके सूफी संथ अब्दुल अजीज मक्की या आपके कलंदरिया सिल्सला के वेवर्थ थे मदारीय सिल्सला के वेवर्थ थे आपके सेख बहुद्दीन साह मदार भक्ति और सूफी दोनों अंदलों में ही मोर्दी पूजा को न का रहा हैं बक्ति और सोपी दोनों अंगलों नहीं मोर्ति पूजा को न का रहा है यह आपके प्रमुक सोपी सिलसले हैं यह सिलसला है इसके संस्था पकें और जो प्रभावचेत होता था वो प्रभावचेत है चिस्ती इसके संस्था पक हुए ख्वाजा मुहिनुद्दीन चिस्ती इस स जामान लूप से भारतिय ओम महादीव में फ्यला होगा था तुल हरा वर्दी यहापका हजरत बहायुद्दीन जकारिया इसके संस्था वक्ते उच्छ्छ सिंधेबं मुल्टान शित्व में प्हयला होगा था कादीरी इसके संस्था वक्ते सेक अब्दुर कादर जिलानी यह और आपका मुज्डान पंजाब में फेला हुआ था सद्तारी ये आपका साहञ्च बुल्ला 17 के संस्थापक ते मद्द और पूर्वी भारत में आपका प्यला हुआ था नक्सबंदी ख्वाजा बाकी बिल्मा पंजावियुन दिल्ली में प्यला हुआ थे फिरदोसी, इसके संस्थापक्ती सेख बदरुददीन, यह आपका बियार में इसका प्रवाव च्छेत थे कुबड़ लुपिया, इसके संस्थापक्ती मीर सेद, अली हमदानी, यह आपका कसमीर में था इसका प्रवाव कलंद्री इसके संस्थापक्ति सेख अबोग करिर लोसी आपका दिल्ली पंजाब में फैला हुआ थे ठीक है यह आपकी तरांतिय सेली के अंतरगत निर्मित मात्पूर्ण भवन थे इन्हें भी देख लिए यह आपके भवन हो गए निर्मार करता हो गए और सेली हो गई अटाला मस्जिद इसके निर्मार करता थे आपकी इबराहिम साह सर्की जौनपूर सेली में बनी थी जामी मस्जिद इसके निर्मार करता थे होसैन साह सर्की यह भी आपकी जौनपूर सेली में बनी थी जंजरी मस्जिद एव बिराम साय सर्की थे इसके संस्थापक यानि के निर्माड कलता ये भी आपकी जौनपुर सैली में बनी थी पंडुआ की अधीना मस्जिद ये आपका सिकंदर साय सर्की ने बनवाई थी जौनपुर सैली में मांडू का किला यह आपका इसके निर्माड करता थे हौसंग साहे मालवा सेली में बना था बाज बहादूर एवं रूमती का महल इसके निर्माड करता थे नसुरत दीन साहे यह आपका मालवा सेली में बना था होसंग साहे का मकवरा ये आपका महमूत पिथम ने बनवाए था मालवा सेली में हेडोला महल ये आपका होसंग साहे ने बनवाए था मालवा सेली में जहाज महल ये आपका सुल्तान महमूत पिथम ने बनवाए था मालवा सेली में अहमद साय का मकबरा या आपका मुहमद साय ने बनवाया था गुजरास सेली में, किसमें गुजरास सेली में, जामा वश्जिस स्रीनगर या आपकी सिकंदर साय बुद्ध सिकन ने बनवाया थी कसमीर सेली में, किसमें कसमीर सेली में, तो भक्ति आंदोलन देख लिया और चलिए हम बात करते हैं मोगल समराज के बारे में ये भी आपके लिए बहुत मात्पूर्ण टॉपिक है इससे भी आपकी कुश्चेंस पूछे जाते हैं अक्सर तो इसे चार्ट के रूम में सबसे पहले हम लोग इंसास्कों को देख लेते हैं उनके बारे में जो में तक रहता है आपने सुनाओगा 1526 में आता है पानीपत का पहला यूद इसमें बाबर बाबर के बाद होते हैं चार्ट सासक मोहमद हुमायू कामरान हिंदाल और असकरी लेकिन इन में सबसे सक्तिसाली यानि करी महान सासक हुगा आपका मोहमद हुमायू कौन हुगा हु मोमायू के बाद होते हैं जलालुद्दीन अकबर और मिर्चा हकीम लेकिन जलालुद्दीन अकबर इन में दोनों में से मत्पूर सासक था तो यही आंगे बढ़ पाया है अकबर के बाद आते हैं नुरूद्दीन मोहमद जहांगीर जिसे आप लोग सलीम बोलते हैं सलीम के बाद आते हैं खुसरो, परवेच, खुर्रम, सिहाबुद्दीन, मोहमद, साह जहांगे बाद तो इनमें आपका साह जहांगीर जो सा सकता यह सकती साली सासक हुगा साह जहां के बाद होता है दारा सिकू, सुजा और मुहिवद्दीन, मोहमद, औरंग जेब और मुराद लेकिन इनमें आपका सबसे सकती साली सासक था औरंग जेब सुन था औरंग जेब यह हैं आपके उत्तर कालीन मुगल सासक मुहिवद्दीन, मोहमद, औरंग जेब आलम गीर औरंग जेब के बाद आपके सासक हुए मोहमद सुल्टान, मो अज्जम साहें, आलम पिथम, बहादूर साहें पिथम, ठीक है इसका राज्यर रोहन होता है सत्तरे सो साथ में, इसके बाद मोहमद आजम, आकबर जिसकी फारस में मित्जी हो गई थी, ठीक है इस सत्तरे सो चार या फिर सत्तरे सो छे, इसके बाद निकूसियर साखा का सासक होता है कामबक्स से भी आपका औरंगेब के बादी आता है, कामबक्सी की साखा में आपका आता है मोहियूस, सुभद, साह जहां, तितिये खुजिस्ता अक्तर जहां साय मुहमद साय और एहमद साय और उसके बाद बीदर बख्स यह आपका 1788 में ठीक है और जो आपकी मुझ्जम साय आलम पिथम था बाद उसाय पिथम इसके बाद आते हैं आपकी चार सासक होते हैं इन में से एक बाद हमेसा याद रिखे और एंग जीब के बाद ये सबी शासक होते हैं ठीक है? जिन में से आगे बढ़ पाता है आपका बाहदुर साइब पिथम और कामबक्स का बन्स ठीक है? इनी की साखा तो कामबक्स की साखा हम लोग देख चुके हैं बहादुर साहें पिथम की साखा देख लेते हैं बहादुर साहें पिथम की बाद होता है मुजुद्दीन जहादार साहें अजी मुसान और राख फीदल कर कदर रफी उस्मान रफीद लकदर रफी उस्मान इन तीन सासकों की साखाओं में पहली साखा देखते है मुई जुद्दीन जहादाय साखा अजी जुद्दीन आलमगीर दुतिये इसके बाद होता है मीर्जा अब्दुल्ला अली गोहर साखा आलम दुतिये अकबर साखा दुतिये इसी साखा में उसके बाद बहादुर साय दुतिये इसका राज जो रोगेंड होता है 1837 में बहादुर साय दुतिये का और जो अजी मुस्तान था इसकी साका में एक सासक होता है इसके बाद खतम हो जाता है ये साका मौम्मद फरुक सियर 1713 तब वो जो तीसरी साखा था इसकी रफीद लगदर रफी उस्मान इस साखा में आगे चलके आपके तीन साथा कुते हैं मुहम्मद इब्राहिम रफी उद्दोला साजाय दूतिय और रफी उद्दर जात तो इस तरह एक से आपके उत्तर कालीन मोगल हैं और यह आपके सुरूनव प्वैंट हम लोग देखते हैं आपको इतनी कहानी याद नहीं रखनी है ठीक है आपको सुरू के यो चर्चे थें मतलब सकती साली साथा थें उनी को याद रखना है वो फिर लास्ट में याद रखा करिएगा अनुतिम सासक को ठीक है मोगल समराज की स्थापना जहिरुद्दीन बावर ने की थी किसने बावर ने इसका पूरा नाम क्या था जहिरुद्दीन बावर बावर ने पानीपत की पिथम युद्ध में यानि की 21 अपरेल 1526 में इबराहिम लोदी को पराजित कर भारत में मोगल समराज की निव डाली तो पानीपत का पिधम यूद कब होता है आपका? 1526 में किसकिस के बीच? इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच इसमें आपका इब्राहिम लोदी पराजित होता है ठीक है? बाबर का जनब 1483 ईसवी में फरगना में हुआ था कहा हुआ था? फरक नाम है बावर की पिता का नाम था उमर सेख मीरजा और बारवर की मा का नाम था कुट लोग निगार खां बावर पित पक्च की यानि कि पिता की ओर से तैमूर का पाचवा बंसस था और माता की ओर से चंगेच खां का चौदैवा बंसस था बाबर 1494 इसवी में दादी एसान दौलत बेगम के सहहु से फरगना का सासक बना बाबर काबुल पर 1504 इसवी में अधिकार कर लिया थस्रें बाबर ने पादसाह की उबादी 1507 इसवी में धारण की पाद साहने से पहले बाबर ने मेर्जा की पित्रक उपादी भी दहरन की थी बाबर का भारत की विरुद पित्थम अभियान था 1519 में युसुप जाई जाती की विरुद था बाबर ने 1519 सीजबी में बाजोर और भेरा भारती चित्रों पर अधिकार कर लिया था 1529 में पानीपत की पित्थम युद्ध से पहले बाबर ने तोप खाना का प्रियोग भेरा अभियान में किया था तोब खाना बाबर के 1526 सीचमी में पाँच भी अभियार में उसका पुद्ध हुमायू भी साथ था पानीपद के पितम योद्ध 21 अपरेल 1526 को होता है ठीक है पानीपद के तीनों योद्ध आपको याद रखना है आगे चलके हम दो योद्धों के बारे में बात करेंगे दूसरा और तीसरा क्योंकि इनसे भी आपके कुश्चन सोवन डेक जाब में पूचते रहते हैं पानीपद के पितम योद्ध में बाबर ने तुल्गुमा योद्ध नीती और तोब खाने की प्रयोग से योद्ध जीता तता तोपों को सजाने में उस्मान विदी, रूमी विदी का प्रयोग भी किया था पानीपद ने बाबर के दो प्रमुक निसानेवाज, उस्ताद, अली एवं मुस्तफा थे ये दोनों तोप खाने का नेतित किया करते थे बाबर ने तुल्गुमा योद्ध पतिती उजबेकों से ग्रहन की थी यानि कि सीखी थी कलंदर की उपादी बाबर को दी गई थी कलंदर की उपादी बाबर को दी गई थी खानवा का योद 1527 में बाबर और राडा सांगा की बीच लड़ा गया था हम लोग लाश्ट में जब सुरू में हम लोग बात कर रहे थी प्रमुक तितियों के बारे में तब भी देख चुके थे इन सभी योद्धों को अभी भी बोल देता हूँ आपको इन योद्धों को याद रखना चाहिए क्योंकि इन से कई बार तो सिबिल सर्विस में कुश्चन से पूछ लेते हैं किरम में लगाने के लिए आ जाते हैं ठीक है सुमलेत करने के लिए आ जाते हैं पानीपत कयोद्ध 1526 खानबा कयोद्ध 1527 चंदेरी कयोद्ध 1528 और घागरा कयोद्ध 1529 इन सभी को याद रखिए जो आपका खानबा का यूद्ध हुआ थाら य आपका 1527 में बाबर और राणा सांगा के बीच लड़ा गया था खानबा का यूद जीतने के उपराम बाबर ने गाजी की उपाथि धारन की थी चंदेरी का यूद मैदिनी राय और बावर की वीचुगा था इसमें मैदिनी राय की हार हुई थी गागरा का यूद इसमें बंगाल एबं बिहार की सयुक्त सैना पराजित हुई थी बावर की आकमर की समय बंगाल का सासत था नुसरत साह बावर ने अपनी आत्म कथा बावर नामा की रचना तुर्की भासा में की थी किसमें तुर्की भासा में बावर ने बावर नामा में केवल पांच मुसलिम सास को बंगाल दिल्ली मालवा गुजरात और बहमनी तथा दो हिंदू सास को मेवाड और विजय नगर का उलिक किया है इसने बाबर नामा का फार्सी में अनवाद अब्दुल रहीम खान खाना ने किया था बाबर को मुबईयान सेली और पद सेली का जनमदाता भी माना जाता है बाबर की मित्ती होती है पास्सो तीस इस भी में आगरा में भूमी बापने के लिए बाबर ने गच ए बावरी मापक का भी प्रियोक किया था जिस तरह से आप लोग बीगा देखते हैं उसी तरह से होगी बावर की सब को काबुल में दफनाए गए था कहां काबुल में बावर की चार बोत थे हुमायू, कामरान, असकरी और हिंदाल इनमें सब में सासक कौन बना महान सासक कौन था यानि की सक्तिसाली था हुमायू, हुमायू आपका 1530 से 1556 तक रहता है 1530 से 1556 तक हुमायू, 30 दिसंबर 1530 को ये गद्दी पर बैठता है हुमायू का पूरा नाम था नसुरुद्दीन मुहमद हुमायू बाबन ने मरते बक्त हुमायू को अपने छोटे भाईयों के साथ ओदार्ता बर्तने की निर्देश दिये थे एक बात आप लोग हमें सही याद रखिए क्या होता है, वंडेक जाम में आपके इनके पूरा नाम भी पूछ लेता है यह बरत्मान का बच्चपन का नाम पूछ लेता है, तो इस तरह की पॉइंट भी याद रख लिया करिएगा हुमायू का कलिंजर अभियान गुजरात की सासक बहादुर साय की दिरुद्ध था कलिंजर अभियान दो राहे का यूद 1532 में हुमायू और महमूद लोधी के बीच हुआ था दो राहे का यूद किस-किस के बीच हुआ था हुमायू और महमूद लोधी की बीच कब 1532 में हुमायू ने चोनार का गहरा अफगान नायक सेर खा की विरूध डाला था 1533 CCV में हुमायू ने दिल्ली में दीन पनाह नामक विसाल दुर्ग का निर्माण मित्यवं सत्रू को प्रभादवीत करने के लिए बनवाय था हुमायू ने बंगाल की गौंड चेत का नाम जन्नताबाद रखा था चौसा कयूद यह भी पूंच लेता है आपका चौसा कयूद आपका होता है 26 जून 1549 को जिसमें सेर खा की हातों हुमायू की पराजय होती है सेर साह सूरी भी वोज़ से बोलते हैं तो किस-किस के बीच होता है चौंसा का यूद सेर खां के बीच और हुमायू के बीच इसमें आपका हुमायू हार जाता है यानि की पराजिप हो जाता है चौंसा के यूद के बाद सेर खाने अपने को सेर साहे की उपादी से सुच सज्जित किया कन्नौज बिलगराम की लड़ाई आपकी सत्रे में 1540 को हुई यह भी आपकी हुमायू और सेर साहे की बीच हुई थी इसमें भी हुमायू की हार हुई कन्नौज बिलगराम की लड़ाई में हुमायू का साथ असकरी एवा महिंदाल भाईयों ने भी दिया था कन्नौज बिलगराम में पराजित होने के बाद हुमायू सिंध चला गया हुमायू ने सिया मीर बाबा दोस्त के उर्प मीर अली की पुत्री हमीदा बानो बेगम से साधी भी आपकी 29 अगस्त 1549 में की हुमायू ने लाहूर पर 1555 में कबज्या किया पुना ठीक है यह मच्छी बाड़ा के युद्ध हुमायू और अफगानों की बीच लड़ा गय था मैई 1555 में इसी के बाद ही हुमायू ने लाहूर पर कबज्या किया था यानि की दूस्तरी बार राजगद्धी पर बैठा जून 1555 में सरहिंद का युद्ध दबगान सुल्तान सिकंदर सूर एवं बैरम खान के वीच हुआ थे हुमायू द्वारा दिल्ली की गद्धी पर 23 जुलाई 1555 को बैठा हुमायू के पुस्तगालाय का नाम था सेर मंडल हुमायू जियुतिस में भी विश्वास रखा करता था वह संबार को सफिद सनीवार को काला और अभीवार को पीलवस्त धारन करता था इसके वारे में बता दे हैं कि मैं एक लाइवरेडी में जाता था पढ़ने के लिए तो बता है वहां क्या हुआ दा था वहां एक पंडिग जी थे वो भी पढ़ने ही आते थे उसी लाइवरेडी में तो पंडिग जी ज्ञानी थे थोड़ी मतलब विस्वास करते थे जे उतिस में जानते थे जो भी जानते हो तो उन्होंने इस तरह से पूरे बच्चों पर अपना कब्जा कर दिया था जो तिसका कि हर किसी को अंगूठी दे देते थे कुछ पैसे लेकर मतलब अपना काम करते रहते थे तो सनिवार को वो बोल देते थे कि काले कपड़े पहन की आना तो पूरी लड़की सब एक तरफ से पूरी क्लास जितने भी बच्चे आते थे लाइबरेडी में वो सभी काले कपड़े पहन का आते थे एक दिन तो वो मेरा हाथ देखकर देखने लगे और बोले कि वो अब जा वाई करने लगे तो मैंने बोला कि पंडिजी ठीक है समझे रहे तो उनकी बड़े भक्त हुगा करते थे अगर उनकी वारे में कुछ बोल भी दिया जाए तो वहां कि वो जो भी बच्चे थे सब चड़ने लगती थे लेकिन मैं इसमें भरोसा निकलता हूं देखिए भाई सी पढ़िए मेहनत करिए और निकल जाएए ठीक है क्योंकि अगर आप मेहनत करते हैं तो सब कुछ पहल हो जाता है सब जोतिस धरा कदरा रह जाता है क्योंकि मेहनत की सिवाए कुछ भी नहीं है मेहनत सब कुछ बदल देती है ठीक है दिल्ली में हुमायू ने मदर्सा ए आया था हुमायू की मित्यू जन्वरी 1556 में दीन पना भवन के पुस्तकाले की सेणियों से गिर कर हुई तो हुमायू की मित्यू आकी 1556 में होती है ठीक है लैन पूल में हुमायू के बारे में कहा गया है कि हुमायू जीवन बन लड़ खडाता रहा वो लड़ खडाते ही अपनी जान गवादी इसने क्योंकि देखा है पहले भाईयों से इसका योद्ध होता रहा उसके बाद से सोरी से भी योद्ध होता रहा ठीक है तो लड़ खड जाता रहा लड़ खड़ाते ही अपनी जान दी हुमायों को अहुल फजल लें इंसान एक कामिल कहा था इंसान एक कामिल चलते हैं अब CSI सूरी की यह भी बहुत महत्पून है देखिए 5 साल लहता है लेकिन बहुत कुछ कर जाता है और हमारे यहां निता 5-10 साल बने रहते हैं कुछ नहीं उखाड़ पाते हैं समझ रहे हो तो सेर खाह का प्यारमिक नाम था फरीद फरीद खान यहाद रखिए बच्पन का नाम क्या था फरीद खान सेर खां के पिता हसन खान थे जो जॉनपुर के चोटे जम्यदार थे फरीद खा बिहार के सुल्टान मुहमद साय नुहानी के या नौकरी किया करते थे फरीद को सेर खा की उपादी मुहमद साह नुहानी नहीं दी थी सेर खा दिल्ली की गद्धी पर वैठता है पांस पंदरे सो चालीस में सरसट साल की उम्व में कितना सरसट साल की उम्व में अपने राजवी सेख के समय सेर खाने सेर साही की उपादी धारिट की सेर साही ने गख्रों की विरोत अभियान किया गख्र मुगलों की साहता करते थे सेर साही ने अपने उत्तर पश्चिम सीमा को सुरक्चित रखने के लिए रोहत तासगड की किली का निर्मार भी कराया था सेर साही ने सिक्धारों को नियंतित करने के लिए आमीन ये बंगला की निपती भी खी थी रड थंबौर की सक्तिसाली किले को अपने अधीर कर अपने पुत्त आदिल खां को उहां का गवर्नर बनाये था किसने सेर साही सूरी ने सेर साही द्वारा किये गए राइसीन किले पर रात में आकमर को उस पर काला दब्भा की संग्या दी गई है समझ सकते हैं उस समय भी गत्तारी बोला जाता था इस तरह की दरात को किये गए अकमर को समझ सकते हैं हाला सेर साही को अकवर का अगदूत भी कहा जाता है सेर साही परसासनिक सुधार की रूम में भी जानते हैं मारवाड विजय की बाद बारे में सेज साय ने कहा था कि में मुठी भर बाजरे के लिए हिंदुस्तराइन की समराज को लगबक होचुका था सेज साय की समय कलेंजर का सासक कीरत सींग था कौण कीरत सींग मित्तियों के समय सेटाय उक्का नामक अगने सास्त चला रहा था इसी ही कि द्वारा इसकी मित्तियों हो गई थी ठीज़ेशान ने अपने संपूर्ण संबराज को 47 सरकारों में वहाजित किया था यह आपका कई बार पूछा गया है सेटाय द्वारा अपने संबराज को कितने सरकारों में यानि की जिलों में बाटा गया था तो यह 47 थे 47 सेरसाय की समय इस्थानिय करों को आब वाब कहा गया है सेरसाय ने उत्पाधन की आधर पर भूमी को अच्छी मध्यम और खराब तीन सेनियों में बाटा था शेरसाय की लगान विवस्था मुक्रूप में रेयदवाडी थी जिसमें किसानों से पितेक्च संपर्व किस्था सेरसाय ने भूमी मापने के लिए 49 अंगुल या फिर 32 इंच बाला सिकंद्री गाज गज एवं संकी डंडी मापक का पिरियोग किया भूमी मापने के लिए सेरसाय ने 178 ग्रेंड का चांदी का रुपया और 303 ग्रेंड का तामी का दाम मुद्रा जारी किया था सेरसाय की सासनकाल में 23 टक साले थी कितनी 23 सेरसाय ने 3700 सराय एवं 4 बड़ी सडकें तथा सडकों की किनारी व्यक्च भी लगवाई थे सेजसाय ने अनिक सड़कों का निर्माड भी कराया एवं पुरानी सड़कों की मरम्मत भी इसने कराई इनमें आपकी चार पिरमोग सड़कें पिस्द हैं सेजसाय सूरी की कौन-कौन सी थी इसमें? पहली थी इसमें बंगाल में सोनार गाउं से शुरू होंकर दिल्ली लाहोर होती हुई पंजाब में अटक तक जाती थी इसे ही गवर्नर जनरल आकलेनर ने जीटी रोड कहे कर पुकारा दूसरी थी आगरा से बुरहानपूर तीसरी थी आगरा से जूतपर होती हुए चित्रोड तक और चौतरी थी लाहोर से मुल्दान तक इस चार सड़के महत्कूर थी ग्रांड ट्रेंक रोड का निर्माण से शुरूरी ने करवाया था कन्योच किस्तान पर से शूर नामक नगर से शुरूरी ने ही बसाया था सेरसाय ने पाटली पुद का नाम पठना रखा था बिहार सेरसाय ने सिक्कों पर अपना नाम अरवी और देवनागरी लिपी में भी खुद भाया सेरसाय का मकमरा बिहार के सासाराम में जील के अंदर है इस पॉइंट को आप लो थोड़ा अच्छे से याद रखिए याद तो आपको सब कुछ रखना है थोड़ा याद रखने का मतलब है कि थोड़ा फॉकस दे लिया करिए क्यों कि पूच लेता है क्या है सेरसाय ने हुमायउ द्वारा द्यूर्वत दीन पनाय को तुरवा कर उसके धृण्सा वजशेसों पर पूराना किला का निर्मार कराया था से तने किला एक कुहिणा मस्चित का निर्माड भी आपके सेर साही सूरी ने नहीं करवाय था अब बास खान ने सेर साही की पिसंसा करते हुए कहा कि बुद्धी मता और अनुभाव में वह है दूसरा है दे था आप सो सकते हैं 65 पिलस की उमर होने के बाद भी इतना सक्ती साली था यानि की पांच बर्स में इतना नाम कमा गया सेर साही ने सुल्दान उल्ड अदल की उपादी धारन करियर रखी थी सेर साही की मित्ती होती है 1545 में कलिंजर की किले की दीवास से ठक राकर लोटी तोप की गोले से होती है ठीक है यहां सेर साही का काम खतम हो जाता है हुआ अब हम बात करते हैं अकबर की बारे में अकबर का सुर्षंकाल रहता है 1556-1605 तक ठीक है अकबर का जनब होता है 15 अक्टूवर 1542 को कहां होता है अमर कोट में राणा बीट साल की महल में होता है ठीक है तो याद रखना है आपको अकबर का जनम होता है 15 एक्टूबर 1545 में अमर कोट में अकबर को पहली बार 9 वर्स की अवस्था में गजनी की सोभीदारी मिली थी कितनी 9 वर्स की यहां आप लोग देखते रहते हैं अक्सर यहां 25 से 30 साल तक बच्चाना नहीं जाता है लोगों अभी भी कई लोग टेक्टॉप पर देखता रहता हूं बच्चों जैसी हरकत करते रहते हैं नीजी जिन्दिगी में भी वो बच्चों की तरह हरकत करते रहते हैं जब तक धर्दी से नहीं उठ जाते हैं तब तक उनमें बच्काना ही बना रहता है यहां 9 वर्स की उम्हें मे गजनी में, ठीक है? हुमायू ने अकबर को युवराज सरहिंद जीतने के वाल 1555 में गोसित किया था युवराज अकबर के सरक्चक तुर्क सैनापती था बैरम खान याद रखने, अकबर का राज्य विश्य कुता है 14 परबरी 1556 को काला नौर में कहां काला नौर में, इस समय इसकी वह तेरे वर्स थी, कितनी? तेरे वर्स अकबर विलकुँ निरफ्चर था और फिर भी इतना मान सा सकता याद पड़े लिखे होने के बाद भी किसी काम के नहीं है भगत सिंग को देख लिजिए, राजगुरू को, चंद सेका राजाद, स्वामी विवेकरन और हमारे यहां देखी, अभी किये ही रुआओं को, लड़कियां भी खुसना हो, राणी लच्ची मिवाई को देख लिजिए, बन के भी, उन जैसा बन ही नहीं पाई नहीं कभी, अकबर की कुछ मत्रून कारियों के हम लोग बात करें, तो यह आपके वर्स होगा है, एक का इन से आपका कुश्चन सिविल बस सर्विस में पूंच लेता है, और इस्टेट जो PCS होता है, उनमें करम में लगाने के लिए आ जाता है, तो 191562 में, 1562 में दास्पिता का अंत करता है, अकबर, 1562 में ही अकबर की हरम दल से मुक्ती होती है, 1563 में तीर थ्यात्रा कर समाप कर दिया जाता है, 1571 में फद्यपूर सिकरी की स्थापना होती है, और राजधानी का आगरे से फद्यपूर इस्थानांतिर हो जाता है, 1571 में, 1575 में इबादत खाने की स्थापना की जाती है, और 1589 में महजर की घोशना होती है, फिर आए 1580, 10 सारा पेणाली, यानि की में 1580 में 10 साला पेनाली लाग होती है 1580 में दीन ए इलाही की गोश्णा की जाती है याद रखिए पॉइंट लोगो इसे भी आपके कुश्चिन्स पूँचते रहते हैं अकबर बात्साय गाजी की उपादी के साथ राज संगासन पर पैठा था अकबर ने समराठ बनने पर बैरम खां को बकील ने उपकर खान एक खाना की उपादी पिदान की थी किसे बैरम खां को बैरम खां 1556 से 1560 तक अकबर का संरक्चक रहता है हैमू सूर सासक आदिल साय का पिदा मंत्री था हैमू सूर हैमू को 24 से उद्धों मैंसे 22 से उद्ध जीतने का स्रे प्राग था हैमू को आदिल साय ने हैमू को विक्रमा दित की उपादी भी पिदान की थी किसकी विक्रमा दित की हैमू यहां कहां से आ गया हुआ आपके दिमाग में यही चल रहा होगा तो आगो आपको बताता हूं हैमू ने दिल्ली में तरगी देख की परास्त कर साही चत धारन किया और अपने नाम के सिक्के भी चलवाई थे अब आते हैं पानीपत की दुतिये ये उद्धा पानीपत का पहला ये उद्धा हुआ 1526 में किस के बीच एब्राहिम लोदी और बाबर के बीच पानीपत का दुतिये ये उद्ध होता है 5 नवंबर 1556 इसे आप लोग रट लीजिए कुछ भी कर लीजिए क्योंकि आपकी परीक्षाओं में ये उंस्ता रहता है सरल है फिर भी आप लोग इसमें परेशार हो जाते हैं 5 नवंबर 1556 को पानीपत का दुतिये ये उद्ध होता है ये आपका हेमू और बैरम खान के भीच लड़ा जाता है अकबर की तरफ से आपका बैरम खाता और हेमू अकबर ने अपने गुजराद विजय की इसमिती में राधानी पतिव और सिक्री में एक बुलंद दर्बाज्य भी बनवाये था गुजराद विजय की इसमिती में कि गुजराद विजय की की इसमिती में ने विष्ट के इतिहास का सबसे दूद्ध का भी तेज आत्मर कहा था किसे गुजराद विजय को यह आपका यह वी महत्रू है हल्दी गाटी का योद्ध यह आपका जून 1566 में होता है जून 1576 में यह होता है अकबर और महाराना पिताप के बीच महाराना पिताप के बीच अकबर ने कावल की सुवेदारी बक्तु निस्सा बेगम को सौपी थी अकबर ने कस्मीर बजय के लिए भगवान दास एवं कासिम खां को बेह जा था अकबर ने खांदेश को 1591 में जीता जिसे दच्छिन भारत का प्रिवेश दवारत माना जाता था अकबर ने समराठ की उपादी दच्छिन विजय के बादी यहन की थी किसकी समराठ की आगे चलते हम लोग अकबर की मित्यू अतीसार रोग के कारण होती है 21 अक्टूबर 1605 को अकबर को बहुत प्रभाव से प्रभावित होकर श्रीकंद्रा की मकवेरी में दफना है विए किसमें सिकंद्रा किया था अकबर ने 1575 में इवादत खाने की इस्थापना फतीपूर सीकरी में की थी इवादत खाना का उद्दीश पितिक रभीवार को धार्मिक विस्थे उपर खुला बाद विवाद होता था अकबर ने महजर नामा नावक तस्ता वीच 1589 में जारी किया था 1589 में इसका प्यारूप सेख मुबारक ने तियार किया था सेख मुबारक अबुल्फजल और फैजी के पिता थे महजर नामा जारी होने के बाद अकबर ने सुल्तान आदिल की उपादी धारन की थी अकबर ने सभी धर्मों में समांजस इस्थावित करने के लिए तोहित ए इलाही देवी एके सुरवाद या फिर दी ए इलाही नामके एक नया थर्म प्रवर्तिक यानि की चलाया था अकबर ने दीन ए इलाही या तोहित ए इलाही की घुष्टा 1582 में की थी कव 1582 दीन एलाही का पुरोहित अबुल फजल था हिंदू राजाओं में बीरवल ने दीन एलाही का स्विकार किया था अकपर ने आगरा और लाहोर में इसाइयों को गिल्जा घर बनाने की अन्मति भी दे थे यानि कि धर्म निर्पेच सा सकता है सभी धर्मों को बरावन मानता था है किसी भी धर्म में अस्त चेप नहीं करता था अक्वर ने हरी विजय सूरी को जगत गुरू की उपादी दिए एक बात आप लोग अभी सा याद रखते हैं बोलें से जांदा अगर आप लोग सुनने में भरोसा करेंगे तो ही आप लोग आंगी बढ़ पाएंगे आंगी बढ़ने का मतलब यह नहीं है देखिए जी तो हर कोई रहा है 135 से 40 करोड जन सर्क्या होने जा रही है इस मैंसे कितने लोगों की इतिहास में याद रखा जाता है असल में इतिहास में याद रखा जाना ही आपकी जिंदिगी का मैं उद्देश होना चाहिए बना कोई 50 साल जीता है यह 50 साल जीने का कोई मतलब नहीं रहता है कोई बिना नाव के काट देता है इस 50 साल को कोई अपना बचकाना करते हुए काट देता है 50 साल को ठीक तो इससे जाना है धरती से सब कोई या गमंड करने का कोई उद्देश नहीं है फिर चाहिए आप अमीर हो या गरी हो ठीक है कोई भी वेक्ति हो इसलिए ऐसा कुछ करिए कि आप जैसा कोई करना चाहे अकबर की नव रतनों की हम बात करें तो इसमें मुल्ला दो प्याज राजा मांसिंग हकीम होकाम राजा टोडरमल और अब्दुरहीम खाने खाना फेजी अब अबुल्फजल बीर्वल और तांसे ठीक है यह सब ही आपकी अकबर की नव रतन थे अकबर पर सरभादी प्रभाव आपकी हिंदू धरम का ही पढ़ा था अकबर ने इलाही संबत 1583 अकबर ने बीर्वल को कभी राज एवं राजा की उपादी पिदान की थी इसे बीर्वल को आप लेए अकबर बीर्वल की कहानी भी पढ़ते रहते हो गए बीर्वल की मित्यू यूसप जाईयों का विद्रो दबाते समय हुई थी बीर्वल की मित्यू कभी थी यूसप जाईयों का विद्रो दबाते हुई अकबर नावा एवं आईने एकबरी की रचना अबुल फजल लगी थी इसे याद रखना ये भी पूच लेता है अकबर की सेवा में आने से पहले टोडर मल सेड़ साई के दरवार में था अकबर के भूमी समंदी सुधारों का सेवे आपके टोडर मल को ये जाता है याद रखना अकबर ने अकबर ने भगवानदास आमेर के राजा भार मल की पुत्त को अमीर अमीर उल्व उम्रा की उपादी दी थी तानसेयन का जनम आपका ग्वालियर में होता है ये भी पूछता है तानसेयन का मून नाम क्या था रामतनुपंडी ये लिखे बार आपका जनरल नापाट के लिए पूछ लेते हैं मियासारन उद्धरवारी कनहडा ये तांसेंट की किट्दियां हैं बैरम खांके पुत अब्दुरहीम खान खाना बिद्वान एवं कभी थे जहांगीर सबसेज जानदा अब्दुरहीम खान खाना से फिरभावित था हाकीम होकाम अकबर के रसोई घर का पिदान हुआ करता अकबर का दरवारी कभी राज कभी कौन था फैजी अकबर का दरवारी राज कभी कौन था फैजी अकवर ने अपनी राध्धानी आगरासे फतिपूर 1571 में इस्थानांतित की थी यानि कि आगरासे फतिपूर सीकरी अपनी राध्धानी कब बनाया अकवर ने 1571 में राजपूत राणा राजा महाराना पिताब ने अकवर की यदिनता स्विकार नहीं की थी मुगल चित्तकला की पिथम किर्टी का नाम दस्ताने अमीर हम्जा इसमें आपके 1200 चित्ते हैं दस्बंत द्वारा मनाएगे चित्ते हम्ज नामा खान खाने तैमूरिया एवन तूती नामा में मिलते हैं अकवर की समय का सर्वोत किर्ष्ट चित्तकार वसा बन था कौन था वसा बन पहली बार बीती चित्तकारी अकवर की समय में ही सुरू की गई थी अकवर ने जैनाचायर हरी विजय सूरी हरी विजय सूरी को गुजरात में आवंतित किया था जिसे जगत गुरु की उपादी भी पेदान की गई हरी विजय सूरी को तोल्सी दास मुगल समराड अकवर और मेवाड के सासर राणा पिताप की सबकाली थे इसी समया के तोल्सी दास भी थे फिर आते हाँ के जहां गिये अकवर की बात मुगल काल में आपका जहां गिये रहता है एक बात हमेसा याद रखिए, कोई सलाय दे रहा है आपको, तो सलाय को आराम से सुन लिया करिएगा, उसमें जो अच्छा ही लगती हैं, उसे ही सुईकार करिए, यह हमारी सबसे बड़ी गलब फैमी है, कि हम ही सब कुछ हैं, और हमसे समझदार कोई नहीं है, यह आपकी सकते थे, वो भगवान थे, फिर भी वो सलाय मानते थे या नि, मुस्कराते हुए सब की सलाय कुछते थे, हनमान जी आपकी सलाय क्या है, लचमण जी इसके बारे में आपका क्या कहना है, तो यह उनकी महानता थी, इसी महानता ने उन्हें भगवान बनाए, ठीक है, उनके जीवन ने किभी एक इंसान की तरह वो पैदा होते हैं ठीक है वो आपको जीवन जीने की कलास दिखाते हैं कि इस तरह होना चाहिए और हमारे यहां कि 90-95 फरसेंट लोग इसी गलग पहमी में जीते रहते हैं कि हमसे जाना समझदार कोई दूसरा है ही नहीं और इसी समझदारी में लटक जाते हैं टपक जाते हैं समझ रहे हैं कोई भी किसी पर्टीकुलर फिल्ड को में बात नहीं कर रहा हूं किसी वह आप सोच लड़का या लटके सबकी बात कर रहा हूं कि यार कम सी कम 24 गंटा डेली मिनता है टाइम आपको उसमें तो पात-दस में अपने आपको आईने में के सामने जाकर देख लिया कर लिएगा हमें अपनी वाखात पता चलती हैं से हम पर इच्छा में फैल होते हैं क्या बोल दीते हैं यार व लेकिन हम क्या करते हैं दूसरे पर डाल देते हैं अपनी गलतियों का बाढ़ यह गलत है यार कि और क्या हो खाड़ लोगे ऐसा करके सच के रास्ते पर दस दिन जी जीना अच्छा है सालों जीने से अच्छा ठीक है कुछ ऐसा काम करिए अच्छे से कि मतलब अपने आप से सिकायत ना रहे मिलते रहिया करीए का अपने आप से जहांगीर का बास्तिविक नाम था सलीम यानि कि बच्पन का नाम जहांगीर का था सलीम याद रखे क्योंकि यह भी पूछ लेता है गुश्टेंस में कभी-कभी जहांगीर की माता का नाम था मरियम उज्जमाने और अकवर सलीम को सेखो बाबा के नाम से पुकारता था अकवर का बेटा जहांगीर जहांगीर के गुरू थे अब्दुर्रहीम खान खाना जहांगीर के गुरू थे अब्दुर्रहीम खान खाना जहांगीर का विवार राजा भगवान दास की पुत्रे मानवाई से तथा मोटा राजा उदैसिंग की पुत्रे जगत गोसाई से उगाता मारबाई को सलीम ने साहे बेगम की उपादी दी थे सलीम मतलब जहांगी तो यानि कि दो से तिन तीन साधियां किया करते थे ये लोग समझ रहें? इसलिए तो समराज वर्दा था इतना किन्तु बाद में उसने सलीम को आदितों की सलीम की आदितों से दुखी हुखा आत्मत्या कर ले थे जहांगीर आपके 21 अक्टूबर 15 1605 को गद्धी पर बैठता है जहांगीर का राजवी से नुरूद्दीन मुहमद जहांगीर बादसाय गाजी के नाम से आगरा में हुखा किस नाम से नुरूद्दीन मुहमद जहांगीर जहांगीर ने नियाई की जन्जीर आगरा के के लिए साहे बोर्च पर येवं यमना तट पर लगाई थी नियाई की जन्जीर में 60 गंटियां थी कितनी 60 लोग कल्याण के उद्देश से संबंदित आपके बारे आदेशों की गोश्णा आपके जहांगीर नहीं करवाई थी जहांगीर का प्यत्थम आदेश था तमगा नामक कर वसूली पर पितिवंद लगाना जहांगीर का पाचबा आदेश सराव एवं अनमादक पदार्थों की बिक्री एवं निर्माड पर पितिवंद था अब सोचिए आप लोग सराव और अनमादक पदार्थों को उस तमय खराब मानते थे समाज के लिए तो आज आप लोग देख सकते हैं आज लोग आज हमारे देश में कुरोना वाइरस से कुछ खुला हो यानि खुला हो खाने की चीज़ें खुली हो यानि सरकार में सरावत की दुकाने भी खोल दी लीजे जाए वहां सोसल रिस्ट्रेंशिंग की दज्जियां नहीं उडेंगी समझ सकते हैं पता नहीं सब्ता में गुरुबार और रभियार को दिन के दिन पसू हत्या पर पिती बंद था इनमें भी इंसानियत थी समझ सकते हैं अभी मैं कहीं देख रहा था कर्मों से डरते नहीं है लोग अगर भगवान को मानते हो तो कर्मों से तो डरो अपने नहीं डरना चाहिए जितना कहीं अभी देख रहे होंगे आप लोगी सोशल विडियाता जितना लोग कोरोना से डर रहें अगर अपने कर्मों से डर तो इंसान बन जाएंगे जमान बेक को महावदखा की उपादी दी जहांगीर का सबसे बड़ा पुद्ध था खुसरों खुसरों ने जहांगीर के समय अहमद नगर का वजीर मलिक अंबर था गुरिला यह उद्धि पद्धिती की सुरुवात मलिक अंबर ने की ती गुरिल्ला पद्धिती की सुरुवात कि प्र deta सेवाजी ने भी अपनाया था मली कंबर ने जंजीरा दूइप नौसेना गटित की थी 1606 1606 में सहजादा खुर्रम को दच्छन अभियान के लिए विज़ाता सहजादा खुर्रम को साह सुल्तान की उपादी दी गई जहागीर ने खुर्रम की दच्छन विज़े से खुस होकर उसे साहजादा की उपादी दी थी यानि कि जो साहजादा था इसका बश्च्वन का नाम था खुर्रम जहागीर का सलीम साजाने दच्छिन का सूविदार अब्दुर्रहीम खान खाना को मनाया नोर जहार इरानी मीर्जा ग्यासवेक की पुत्री थी नोर जहार का बास्तविक नाम था मेरू महरून निसा महरून निसा अली कुलीद खान यानि की सेर अफगान की बिदभाति जहागीर ने महरून निसा को सरपितम नौरोज तिवार के उसर पर देखा था जहागीर की साधी महरून निसा से 1611 में होती है जहागीर ने साधी के बाद महरून निसा को नूर मैले यानि की नूर जहां की उपादी पिदान की थी जहांगी ने नोर जहां की मा का नाम था असमत बेगम सरप利तम इत बनाने की गला असमत बेगम ने बिख सकी थी किसमें असमत बेगम ने जहागीर एवं नूर जहा को महाबत खाने बंदी बनाया जहागीर के दरवार में बिलियम हॉकिन्स, बिलियम फ्रेंच, सर्ट टॉमस रो और एडवर्ड टेरी यूरोपी आत्री आये थे यह भी पूंच लिता है कि बिलियम हॉकिन्स किसके समय भारत आये था बिलियम फ्रेंच, सर्ट टॉमस रो एडवर्ड टेरी यूरोपी आपके जहागीर के सासनकाल में भारत आये थे ठीक है जहागीर के पांच पुत थे लाड़ली बेगम नूर जहा की पुत्री थे लाड़ली बेगम मुगल चितकला अपने चनुवतकस पर जहागीर के काल में ही था यानि की सबसे उंचाईयों पर जहागीर के दरबार में पिर्टमुक चितकार थे आपके मनसूर, बिसंदास, मनुवर, अकारिजा, अबूल हसन, कस्मीर का सालीमार बाग आपके जहागीर नहीं बनवाए था जो कस्मीर में सालीमार बाग है या आपके जहागीर नहीं बनवाए था एक बाल नामा ये जहागीरी मौत मिद खाने लिखा था एक बाल नामा ये जहागीरी मौत मिद खाने लिखी थी जहांगीर एवम इथमत दौला का मकBERा नूर जहां ने बनवाय था किसने नूर जहां में जहांगीर के मित्तियू नवंबर 1627 में भीम वार नामक इस्थान पर हो जाती है जहांगीर को रावी नधी के किनारे साहाद दरा में दपनाया जी गया साय जहाद नूर जहाद को दो लाग रुप्या बारसिक पैंसन देता था बिदभा पैंसन कहें लिए तरह से समझ सकते हैं अब आता है आपका साय जहाद 1628 से 1658 ताज मैं लाग लुग देखने जाते हैं इसी की देन साय जहाँ फरवरी 1628 में राजगदी पर बैठा साय जहाँ का बास्तविक नाम साय जहाँ ज्यादा खुर्लम था यानि कि इसके बच्पन का नाम क्या था खुर्लम साय जहां का विवार अर्जून अर्जूमंद बानों वेगम से हुआ था एक इंट्रेस्टिंग फेक्ट बताएंगे इनकी बारे में थुड़ा इंतजार करिए आप लोगों के लिए जो प्यार प्यार चिलाते रहते हैं उस फेक्ट से आप लोग बहुत कुछ सीख सकते हैं अर्जूमंद बानों वेगम को साहजाह ने मली का एजमानी की उपादी दी थी अर्जूमंद बानों वेगम को मुम्ताज महल के नाम से जाना जाता है मुम्ताज महल हुमायू के मकबरा को ताज महल की पूरवर्टी माना जाता है नाम से इसमार्ग बनवाया कहते हैं जब आपकी मुम्ताज मरन लगी तो यह उद चल रहा था सहहां के एउद लड़ रहा था यह उद छोड़कर रहा जाता है यहां और मुम्ताज के पास बैठ जाता है पूरी तरह से टूट जाता है करते हैं वो इतना प्यार करते थे अपनी मुम्ताज से कि योद चला है बीस से छोड़कर आ जाना सब को छोड़ देना यानि कि पूरा खत्म कर देना मुम्ताज बोलती है कि वो फिर सलाय देती है कि वो तुम मरी रही है तुम्हें अपना धर्म निवाना चाहिए योद लड़ना चाहिए क्योंकि तुम्हारे पीछे हजारों जाने खड़ी हुई है तो यहाँ आप समझ सकते हैं कि सब कुछ छोड़कर अपने प्यार के लिए चला आना या चला जाना बहुत बड़ी बात हो जाती है इसी लिए टाज महिल वनभाये गां कि इस तरह कि प्यार आप लोग ना तो कर सकते हैं ना हम लोग कोई भी आ, लड़का हो लड़की ओ, ठीक है बस हम लोग तो बस अपना जिन्दगी गुजा रहे हैं हकीकत जो है वही कर रहे हैं किसे प्यार होता है किसी को प्यार नहीं होता है किसी से सब दिखावा है इस समय तो यहां अगर आप ही से पूछता हूं कमेंट बॉक्स में लिखी आप लो जो भी हो आपके सामने दो abusedion है आपको जो भरुचा करता है अपनी सपनों से जादा आपको एहमियत देता है अगर उसे छोड़ने या नी कि उसे मारने या उसे गराने पीछे हटाने के लिए आपको दूसरी तरफ दौलत मिलती है तरफ की मिलती है कई वड़े पद मिलते हैं तो आप क्या करेंगे मैं बताता हूं अधीकतर लोग मुझे नहीं आप लोग किसी एक पर आपम लोग नहीं बोल रहा हूं अधीकतर लोग तरक्की सुईकारना पसंद करेंगे जिंगे वह अधिक आदमी को गिरा देएंगे जो भरोस आप बंद कर के भरोसा करता है और तरक्की को अपना लेगा ठीक है यह प्यार थोड़ी होता है यह तरक्की कितने दिन आप जी लोगे मैं तो कहता हूं गिल जाए इस टूट जाए यहार जाए फिर भी से साथ लेकर चलो वही असल में जिन्दिवी अगर वो कल सक्सेज होता है तो आपका ह लेकर सबको ही तरक्की है यही असल में जिन्दिगी है और यही आपका इंसानियत बनाती है आपको तो किसी का साथ मत छोड़िए किसी भी तरक्की के लिए नहीं मिल रही है तरक्की जिन्दिगी है और संगर्स कीजिए मिलेगी है बस किसी को गिरा कि नहीं होने चाहिए त इधार सा नियम है नियुट्रेंट का तीतर नियम पढ़ते हैं कि हम लोग जो देंगे वही बदली में आएगा तो अगर हम किसी को गिराएंगे किसी को बरबाद करेंगे तो हमारा भी बरबाद होना एक दिन तरह है तो सब को खुशी दीजिए खुशी पाईए मुम्ताज महल बनिये और कोई साय जहा बनिये तभी जिंतकी में कुछ कर सकते हैं और इतिहास भी लिख सकता है वरना कब कौन मर रहा है कोई याद रखता है कोई याद नहीं रखता है 135 करोड जनसंग क्या है मरती जा रही है आती जा रही है कोई कोई किसी को याग नहीं रखता है मुम्ताज महल आसब खां की पुत्री थी साय जहा अबोल मुझफर साहब उद्दीर मुहमद साहिब किरन एसानी की उपादी के साथ गंदी पर बैठा कौन साय जहा साय जहा ने महावत खां को खाण खाना की उपादे पिदार की थे 1632 में पूर्द गालीों के फिरभाव को समाब्त करने के लिए साय जहा ने उसके होगुली ब्याबारिक केंद पर अधीकार कर लिया था ज़ो आपके चटे गुरु, गुरु हर्गोबिंद का साजहा से संगल्स हुआ था साजहा ने दच्छिण का सूविधाल ओरंग जेब को बनाया था अपने पुत्थ औरंग जेब ने दच्छिण की राध्धानी औरंगाबाद को मनायी थी खांधेश की राधानी बुरानपूर थी समय औरंग जेब ने दच्चन बारत की चाल सुवे मे बाठा था बराजगी राधानी थी इलिछफौ तेलंगानी के राधानी थी नादेड औरंग जेव ने दच्छन में भूराजर से वेवस्ता कदायत मुर्शीत कुलीखा को संपा था मीर जुमला का वास्तविक नाब मीर मुहम्मद सेयर था क्या था मीर मुहम्मद सेयर मीर जुमला ने साहजहा को कुईनूर हीरा बेहंट किया था साय जहां ने मीर जुम्ला को दच्छडी सुवे का पिधान मंत्री पर दिया था मुगल अधीपत की समय गोल कुंडा विस्त के सबसे वड़े हीरा विग्यता बाजार की रूम में पिसे दे था साय जहां ने मद्देशिया बिजित करने के लिए सह ज़्यादा मुराद और औरंग्जी को भी ज़्यादा मद्देशिया औरंग्जी पहली बार 1636 से 1644 तक फिर आपका 1652 से 1657 तक दच्छड का सूवेदार भी रहता है कहा कर दच्छड का साय जहां की साथ संतानी यह मेंसे चार लड़के थी तीन लड़कियां ते कि उन्हें में जिसे आपका औरंग्जी पैख था ही थई-चारों पोत्त्रों में सरवाधिक उधार थाक दारासिको उधार व्यगती साय जहां ने दारा सिको को अपना उत्तराधिकारी गोसित किया था किसे दारा सिको को साय जहां ने मयूर सिंगासन का निवान बेबादल खांसे करवाय था किसे बेबादल खांसे मुगल सासक साय जहां को निर्माताओं का राजकुमार भी कहा जाता है किसकी बास्तुखला की द्रिष्टी से साहजाह का काल स्वड़काल कहलाता है विसका सबसे महेंगा कुईनून हीरा साहजाह की तक्थिताउज यानि की मैयूर सिंखासन में लगा हुगा था दिल्ली की जामा मस्चित साहजाहने ही बनवाई थी जो दिल्ली की जामा मस्चित है इसे किसने बनवाई था साहजाहने ने दाम और आधा की मत आना का नेस के कपिचलन भी करवाय था लगान वसूली की ठेकितारी पिता का आरम आपकी साय जहां के काल से ही प्यारम किया गया साय जहां ने 1636 से 1637 में सिज्दा और पावोस पिथा समाप कर दीजिए सिज्दा मतलब जुबना पावोस मतलब पाउं चुंगना ठीर साय जहां ने इलाही संबद के स्थान पर हिज्जरी संबद चलाया गंगा लहरी रस गंगा धार के लेकग पंडिच जगनाद थे गंगा लहरी रस गंगा धार के लेकग कौन थे पंडिच जगनाद महा कभी राय साय जहां के राजकवी थे पंडेज जगनाद, चिंतावणी कवीधा चंद और सुन्दर दास भी साय जहां के दरवार में हिंदू लेकप थे दच्छिड का टोडर मल मुशीद कुली खाँ को कहा जाता है साय जहां के सासनकाल सासन के 20 बरसों का इतियास अंतुर हमीद लाहोर ने पाद साय नामा में लिखा था महावारत का फार्सी अनवाद रजम नामा के नाम से किया जा रजम नामा मुगल काल में संग मरमर जोथपोर के मकराना से लाय जाता था कहां से? जोथपोर के मकराना से संग मरमर साय जहां के दरवार के प्रमुक्त चितकार थी मुसम्मद फकीर और मीर हासे साय जहां ने ताजमहिल का निर्मार उस्ताद इसाखण की दिखोईल में देखोईल में करवाए था ताजमाहिल का नक्सा खाका उस्ताद एहमद लाहोरी ने तियार किया इसे बनाने यानि कि ताजमाहिल को बनाने के जो नक्सा था जिस तरह से आप लोग अभी विगर का नक्सा बनवाते हैं तो उस्ताद एहमद लाहोरी ने तियार किया था आप समझ सकते हैं कि उस समय भी कितने अच्छे इंजिनियर हुआ करते थी साय जहां ने लावरी को नादिर उल अग की उपादी भी अस्त की उपादी भी दी थी साय जहां की बीमार पढ़ने पर पित्वम उत्तरादिकारी योद फरवरी अट 15-1658 में बहादुर्पूर में हुगा था जैसे ही साय जहां पीमार पढ़ा इसके उत्तरादिकार को लेका दारा सिपो को इसने उत्तरादिकार बना दिया था लेकिन इसके और बेटे थे वो भी उत्त्रादिकारी के लिए लड़ने लगी वो सबसे पहले यह होता है फरवरी 1608 में बहादुर्पूर में यह उत्त होता है उत्त्रादिकारी के अंतिम लड़ाई अपरेल 1669 में दारा सिको और ओरंग जेव की वीच होती है ठीक है? इसमें आपका औरंग जेव भी जई होता है दारा को इसलाम धरम की आउहिलना करने की आरों में मित्ति उदंड भी दिया जाता है दारा सिको ने अपना जीवन अलवा राजिस्थान के कंग वाडी किला में बिताये जिसे जैव सींग दुतिये ने बनवाया था औरंग जेव ने साहजाहा को कैद कर आगरा के किली में रखा था यानि कि अपने बाब को साहजाहा की मित्ति हो जाती है जन्वरी 1666 में साहजाहा की अर्ति को साधार नौपरों इवन हेजनों से कंदा दिया था समझ सकते हैं इतना रिर्यम कुछ आ सकता आपका औरंग जेव क्रूर बोलते हैं से ही आप लो जालिम फिर आता है औरंग जेव याका 1659 से 1707 तक रहता है औरंग जेव सरब तम जुलाई 1659 में गद्धी पर बैठता है औरंग जेव का दूसरी बार राजजवी से जून 1669 में हुआ था तो पहली बार इसका राजवी से होता है जुलाई 1689 में तो दूसरी बार होता है 1669 औरंग जेव मुम्ताज महिल का पूत था औरंग जेव लड़ाता है और आपकी अच्छी विद्गोमने लिए तीर्थ यात्रा या फिर पर्याटन के लिए अच्छी जगह है कभी जाकर देखिए या हर्दौल की मनोती बड़ी अच्छी फैमर से बुंदिलकन में जो भी साधी होती है उनमें सबसे पहला कायट हर्दौल के लिए ज उसमें आने लगा है ठीक है औरंग जीप ने 1668 में हिंदू तेभारों और उस सबों को मनाए जाने पर रोक लगाती थी पुरंदर की संदी यह भी महत्पूर है पुरंदर की संदी होती है आपकी 1665 में किसकिस के बीच सिवाजी और जैसिंग के बीच मदन्ना और अकन्ना गोलकुंडा के सासक अबुल हसम की मंत्री हुआ करते थे सिवाजी को कैद कर जैपुर वह में रखा जाता है यही से सिवाजी गुक्तरूप से भरार्भी हो जाते है और अंकिप के विरुद मतुरा का जाट बिद्रो जाटनेता गोपुल के निदत में राम ने लूट था किसमे राजा रामनaux थे बारतबुर्राजवंश की निव चूडा मलने रखी थी किसने चुडा मलने बारतबुर-णा Бुशी गुरू टेग बाधूर की हत्या औरग ज्यब ने ही करवाई ती यादरती गुरू छेघरफिये औरन्जिव ने आसमजीतने क काल मीर जुम्ला को सौफा था आस्ताम औरंग जीव के समय हिंदू मनसापदारों की संख्या लगवग 33 पिती सती कितनी 33 पिती सती औरंग जीव ने अपने सासन का आधार कुरान को बनाया औरंग जीव ने जजिया कर 1689 में चलाया जैसिंग ने राजपूतों पर से जजिया कर हटाने की बदले औरंग जीव को आधनपूर आधलपूर इवं बेठूर में कच्छित दिये थे यां ठीक है बनारस विस्तुनात मंदिर और मत्रा की केसवराव मंदिर औरंग जीव नहीं तुर्वाए थे बनारस की जो विस्तुनात मंदिर था औरंग जीव ने 1689 में तुर्वाई थे औरंग जीव ने सिक्कों पर कलमा खुदवाना, नौरोज का तिवार मनाना, भांग की खेती करवना, नाच गाना, जहरोगा दर्जन, तुलाधान, परफिती बंद लगाया था औरंग जीव ने सरीयत की विरूद लिये जाने वाले अस्सी करव को समाप्त कर दिया था औरंग जीव का मुख खुद्देश दावल हर्व को दावल इसलाम में परिवर्वतित करना था औरंग जीव ने बीजापूर को 1686 और गुल्डन रुकुंडा को 1687 में मुगल समराज में मिलाया था औरंग जीव की मित्यू एहमदाबाद में मार्च 1707 में हुई थी कब एहमदाबाद में हुई नहीं मार्च 1707 में और अंग जीव को दोलताबाद इस्तिफाकीर वो रहावदीन की कब्र के आहत्मों में दफनाए गया था तो ये थे आपके मुगल सासन को सभी आपके अब हम बात करते हैं मुगल सासन विवस्था के बारे में आखिर सासन विवस्था किस तरह से थी मुगल समराज की मुगल सासन प्रणाली भालतीय एवं विदेशी याने की इरा की अभासिद क्लीपा का या फिर मैस्थे के पात्मी खलीपा की नेमों का अनुसरन करती थी प्रणाली ओसे बनी थी यानी कि इसमें भारतिय सासंप्रणाली भी समली थी और बिदेसी भी ठीक है मैं आपके एराकी और मिश के जो इराकी के अबासी सिद खलीपा था और मिश के थे फातीमी खलीपा इनकी नीमों का अनुसरन करती थी तो यह मिस्रिट पिकार की थी यह भारतिये बातावरण में अर्वी फारसी पेडाली थी यह भारतिये बातावरण में आपकी अर्वी फारसी पेडाली थी मुगलकाल की राजभासा थी फारसी मुगलकाल की राजभासा क्या थी फारसी तथा इस दर्वार में इसे सर्वशेष्ट इस्थान पराप्त था फारसी भासा को मुगलकाल में फारसी भासा की दो सेलियां एक भारतिय और दूसरी इरानी सेलिका विकास हुआ था इसमें भारतिय से लिग का पिवर्टक माना जाता है अवुल फजल को बावर से लेकर औरंग जेब तक सभी मुगल सासकों ने फार्सी भासा और साहित को सरक्षन भी पिदान किया सासन का अधिपती बादसाय था कौन था वादसाय वह आपका पिदान सेनापती नियाय विवस्ता का सरवोच दिकारी इसलाम का सरक्षक और जनता का ध्यात्मिक निता होता था कौन बादसाय अकबरकालीन मुगल राजत सिध्धान्त की इस पश्ट व्याक्या अबुल फजल ने आईने अकबरी में की थी तो आईने अकबरी आपकी अबुल फजल द्वारा लिखी गी रचना थी अबुल फजल ने राजत की सम्मंद में लेखा है कि राजत इसलाम का अनुगरे है यह उसी व्यक्ति को प्राप्त होता है जिस व्यक्ति मैं हजारों गोड एक साथ बिद्दमान हूँ इसे आप लोग इस तरह से समझ सकते हैं क्या होता है कि जब किसी को बड़ा चड़ा कर बताना होता है तो उसके बारे में ग्रंतों में लिख दिया जाता था अब आपने देखा होगा प्राचीन वारत में, जब किसी राजा सासन को सक्ति साली बताना होता था, तो वो राज सूर यग्य करते थे, इस तरह की यग्य करते थे, कि सब उसे सक्ति साली समझने लगे, अल्थात राज सत्ता परमात्मा से पूटने वाला तेज और विस्प का सक्ति सूर की एक किरन है, अकबर राच्तन्द को धरम एवं संपताय से उपर मानता था, उसने रोडिवादी इसलामी सिद्धान किस्थान पर सुलेह एक पुलकीनिती भी अपनाई थी, किसने अकबर ने, मोगल पिसासन सेन सक्ति पर आधारित एक केंद्री के बेवस्ता थ जो नेंतन एवं संतुलन पर राधारित थी आपकी, मंत्री परिशत को विजारत कहा जाता था, मोगल पिसासन वेवस्ता में मंत्री परिशत को क्या कहते थे, विजारत, बकील ए मोतलग वात्साय के बात्सासन प्रवंदन करने बाला सबसे बड़ा, राज करम चारी बकील हुआ करता था, यानि की बात्साय के बात दूसरे नंबर पर आपका बकील था, सासन प्रवंदन की माम जमें, इससे बाद में वजीर कहा जाने लगा था, इसे मंत्रीयों को नेप्ट करने वो पदिचीवत यानि के हटाने का दिकार भी हुआ करता था इसे आप अपने यहां का राष्टपदी मान सकते हैं, अकवर ने बैरम खांके बाद इस पद को समब कर इसे दीवान मीरवक्षी मीर समन वो सद्द चार अलग भागों में बाट दिया था दीवान या फिर बित्त मंत्री यह आर्थिक विशाय में वाथ्थाय का पितिनिती हुआ करता था वैसाई का जाने का प्रवंधन और उसके हिसाब की जाजबी करता था दीवान या फिर मित्त मंत्री ठीक है करविभाग उसके अधीन ही हुगा करता था बित्वमंत्री के आकवर के समय पहले मुझभफर था और बाद में राजा टोडर मल को दीवान निवक्त किया गया था यानि कि बित्वमंत्री निवक्त किया गया था इसके दो सहायक थे कौन कौन से दीवान एक खाल सा दूसरा था अपका दीवान ए जारियर मीर बक्सी नेता मीर बक्सी जो था एसेना की सभी अधिकारियों की तर्णख़ा की जाच और मीर बक्सी किया करता था मीर बक्सी बक्सी वो एसेना में राजकिये नीमोग को जारी करता था और घोड़ों को दागने और मनसब्दारों के अधिकार में रहने वाले सेनकों की संख्या, निश्चित करता था मीर वक्सी दो अन्न वक्सी होते थे, एक बक्सी ये हुझूर, दूसरा था वक्सी ये साहर गिर्द पेसा फिर था आपका पिधान काजी पिधान काजी यह पिधान ने अयदीन हुआ करता था इस समय काजी उल्ग कुजात भौजदारी मुकद्दमों का मुस्लिम पिधान के अंसार फैसला करता था वह अप्रांत जिला और नंगर काजीयों की नियुक्ति भी किया करता था काजी उल कुजात इसके साहएक मुप्ति होते थे इसे जो साहएता करते थे उन्हें मुप्ति कहते थे मुहस्तिद मुहत्सिब इसका करतबदा की सरीयत में बना किये के कारियों को करने से लोगों को रोकें तथा साधारंता जंता के दुष्ट चरीतिता को रोकें यह आपका मुहत्थ सिपका कारूगा करता था इसकी निफ्ती औरंग जेबने की थी किसने औरंग जेबने पिधान सद्र सद्र उस सुदूर या धार्मिक धन संपत्ति तथा दातब विभाग का पिधान हुआ करता था मुगल काल में मुगल काल में पिधान विभाग मुगल काल में पिधान विभागों के बारे में बात करें दीवान यह आपका आयवेय का विभाग हुआ करता था मीरभक्सी यह आपका सैना और बेतन विवाग हुआ करता था इस तरह की questions आपकी civil service में बनते हैं और पूछ लेता है क्रम लगाने के लिए आ जाएगा कि दीवान का क्या काम था, मीरवक्सी का क्या काम था, खान सामा का क्या काम हुआ करता था, काजी का क्या काम हुआ करता था, तो आपको याद रखना है दीवान आयवे बिभाग से संबंदी था, मीरवक्सी आपका सेना त चरेत वेवं धर्म का निरिक्षण किया करता था मुसारिप ये आपका राज सचे भूगा करता था नजीरे बयुतात ये आपके साही कार खानों का अधीक्षक हुगा करता था मीर आतिस ये आपके तो खाने का निरिक्षक किया करता था दरोगा ये डांक चौकी डांक अधीक चख हुआ करता था MEEर बहेर ये नौ सेन आदी चख हुआ करता था मीर अधीक चख जख हुआ करता था मीर तोझck ये उथ्चवों आदी का प्रवंधन करता था मीर मुंसी ये साही पत्रों को लिखने बाला हुआ करता था ठीक है अगर हम लोग इसमें प्रांतिय पिसासन की बात करें मुगलकाल में तो सूब दार प्रांतिय सासन का सरव эпृच्च दिकारी धिकारी हुआ करता दीवान सूब का बित्त मंत्रे की सेना का देखवाल करता था कोतबाल सूवे की घटनाओं को नियंतित करता था ये वाकिया ये नवीस ये आपके सूवेदार की गुप्तिचर विवाग का पिदान हुआ करता था सदर और काजी ये आपका सूवे का नियाय देकारी हुआ करता था देख लीजे सबसे इस तरह से मुगल पे सासन चलता मुगल समराज उसके बाद सूवा फिर सरकार यानि के जिला परगना दस्तू दर ग्राम मावदा इसे या दी ही बोलते थे सबसे छोटी वस्ति थी नांगला ठीक है एक छोटी वस्ति सबसे छोटी हुआ करती थी सरकार जिला का सासन फोजदार या जिले का एक प्रमुक सेंडिक अधिकारी हुआ करता था अमल गुजार या जिले की माल गुजारी एकत्तित किया करता था बीती कची या आपका किरसी संबन्दी जरूरी कागजाद एबं आंकडे तयार किया करता था खजानदार यह जले का खजानची हुआ करता था यानि कि बित्त विवस्ताते संबंदित मामले देखता था है ठीक है परगना की सासन की अगर हम लोग बात करें तो इसमें आपका सिकदार परगने में सांती एवं सुविवस्ता के स्थापना के यतरिक्त कास्तकारों द्वार खजाने में जमा करने के लिए लाए गए माल गोजाणी के रुपयों को भी समालता था आमिल यह आपका परगना का वित्त दिकारी हुआ करता था फोत दार यह आपका परगने का खजानची होता था कानून गो यह पटवारियों का प्यधान होता था इस नाम को तो अभी तक आप लोग कुछ वर्सों तक सुनते आए हैं कानून वो कारकुन यह उत्पादन युग भूमी पैदावार मालगुजारी पसूली बकाया आदी बातों का लेका जोखा रखा करता था आगे चलते हैं हम लोग कोतबाल नगर की सासन का पिधान होता था कौन कोतबाल गाउं का मुक्का दिकारी गिराम पिधान होता था जिसे खुद मुकद्दम चोधिरी कहा जाता था जिसे आप लोग सरपंच बोलते हैं अभी मनसबदारी पिथा मुगलकालीन सेना संगठन मनसबदारी पिथा कहलाती थी अकवर ने मनसबदारी पिथा का विग्यानिक धंग से यथा सकती संगठन किया था देख सकते हैं अकवर अनपड़ था फर भी विग्यानिक धंग से अपनी सेना का गठन करता था साधर्थ मंसब करत पद अथवापितिष्ठा होता है अकवर की सासनकाल में सबसे कम मंसब 10 का और सबसे उंचा मंसब 10,000 का हुआ करता था अकवर की सासनकाल के अंतिम दिनों में 12,000 कर दिया गया था इसे मंसब को 5000 से उपर के मंसब सहजादों के लिए सुरक्षित थे 500 से 2530 यानि की 2530 तक के मंसबदार उम्रा और 3000 था उसके उपर के मंसबदारों को उम्रा ए आजम और 5000 से उपर के मंसबदारों को आप लोग सबार कहते थे याद रखना मंसबदारों को बेतन में नगत रकम मिलती थी समय बेतन में जागिरें भी दी जाती थी मंसबदारों की घोड़े को दाग लगाया जाता था मनसबदारों का जात सबार दो दरजे दिये जाते थे किने मनसबदारों को जो जात सब्द था इस जात सब्द से पता चलता था कि कितनी संख्या में हाती गोड़े और समान ढोने की बेलगाड़ी किसी मनसबदार को रखनी है और जो सवार सब्द था ये दर्जे का बोध होता था कि मनसब्दार को कितिनी संख्या में गुर सवार रखने है यदि जात और सवार बराबर हो तो पिथम सेड़ी यदि सवार जात से कम हो तो दूतिय सेड़ी यदि सवार जास से आधे से कम हो तो ये तीसरी सेड़ी में आते थे यानि कि कहे जाते थे दो असपा मनसाबदार होते थे जैसे निर्दाईत गोड़ सवार के साथ सर उतने ही गोड़े रखने पड़ते थे ठीक है और सिंग अस्पा यह वह मनसापदार होता था जैसे दोगने गोड़ी रखने पड़ते थे ठीक है यह पिताब की जहांगीर ने प्यारम की थी और सरपितम यह महरवद खां कुद दिया गया था तो इतने याद रखें कभी भी पूँछ सकते हैं मोगल सैना पांच भाग़ों में विवाजीद थी पैदल गोर्षबार तोभखाना हाती और जल सैना जह तरह से आपकी वाईव सैना नों सैना थल सैना है इसी तरह से उगा करती थी ठीक है पैलल सैना दो पेकार की थे कौन- अह साम, इनके पास तलवार और छोटा भाला होता था सेहे बंदी, ए फोजियों की अपिक्चा नागरिक पुलिस का काम किया करते थे जो गोड़ सबार थे ये भी आपके दो पेकार के ही हुगा करते थे पहला था बरगीर, इन गोड़ सबारों को साज का सारा सामान सरकार से मिलता था और दूसरे पेकार का था सिलेधार, ये अपने गोड़े तथा अस्त सस्त सहम लाते थे और इनको बरगीर से अधिक बेतन भी दिया जाता था क्योंकि अपना सामानखोद खरीते थे। यह सरकार से मिलता था। आप इस तरह से कर सकते। ने कि एक तो वो सैनेक त्ला सामिल किया है कि जो सरकार जो उन्हें साम जासे हत्यार हो गया, कपड़े पपड़े हो गया खाने पीने की सब्धा दी जाए तुने आप भी जानते हैं इन्हें कम बेतन दिया जाएगा जो दूसरे पिगार की सैनिक होंगे जो अपना खाना पीना अपनी विवस्ता करेंगी हत्यारों के अपनी विवस्ता करेंगी तो इन्हें अधिक बेतन मुगल अपनी निजी जल सेना नहीं रखा करते थे नावों का निरिक्चक मीरवाल कहलाता था जो नावों का निरिक्चक किया गरता था उसे मीरवाल कहा करते थे साज्या की सासनकाल में सरकार एवं फरगना की मद्द चकला नाम की एक नई एकाई की स्थापना की गई थी इसे और भी कई सब्दों में इसका अलग अलग हो जाता है कई गटनाओं की परिपेक्चु में ठीक औरंग जीव की समय में असद खान ने सरवादी 31 वर्ष तक दिवान की पत पर कारी किया था सेर साह ये वही है सेर साह सूरी सेर साह द्वारा भूराजस सेतु अपनाई जाने वाली पद्दिती राई काउपिव अकबर ने भी किया था अकबर की द्वार करोडी नामक अधिकारी की नियुक्ती 1573 में की गई थी यसी अपने छित में एक करोड दाम वसूल करना होता था कितना एक करोड 10 साला विवस्था 181580 में कब 1580 में अकबर ने 10 साला नाम की एक नमीन कर पेडाली चलाई थी टेक्स सिस्टम में इस विवस्था को आप लोग टोडर मल बंदोवस्थ के भी नाम से जानते हैं यह र्यादबाडी विवस्था थी जिसमें किसान सीदे यी पिती वर्स लगान देने के लिए उत्तरगाई हुगा करते हैं इस विवस्था के बास्ति भी फेड़ेता था टोडर मल इसके अंत्रगत अलग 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 फसलों के पिछले दस वर्सों के उत्पादन उसी और उसी की समय पिछलित मूल्यों का वसत निकाल कर वस वसत का एक वट तीन हिस्सा राजस के रूम में वसूला जाता था जो इस पेडाली में एक वटेत दस भाग हर वसूला जाता था जिसे माल इह अरसाला कहा जाती माल इहरसाला इस विवस्था में भूमी को चार भागों में विवाजित किया गया था और कौन कौन सी वे भाग थे पोलज इसमें पितेग बर्स नियमेत रूप से खेती होती थी यानि कि उत्पादन यहां अच्छा होता था उत्पादक भूमी थी पल्टी भूमी इस भूमी पर औरबरता प्राप करने के लिए एक या फिर दो बर्स के अंतराल पर खेती की जाती थी चाचर इस भूमी पर तीन से चार वर्ज के अंतराल पर केती की जाती थी बंजर ये केती ये भूमी नहीं थी अता इस पर लगान भी नहीं वसूला जाता थी तो सबसे सई भूमी कौन सी थी? वोलच फिर बरती, फिर चाचर, फिर बंजर मुगलकाल में आपके किर्सप के तीन बरगुगा करते थे खुद कास्ट एकसान उसी गाओं की भूमी पर खेती करते थे जहां के भी निवासी थे पाही कास्ट एकसान दूसरे गाओं जाकर वताईदार के रुब में किर्सी किया करते थे मुजारियन एक खुद कास्ट कर्षकों से भूमी किराय पर लेकर किसी किया करते थे मुगलकाल में भूमी के अधार पर भूमी कर भूमी का विभाजन भी हुआ करते थे किसमें मुगलकाल में खाजसा भूमी यह आपकी साही भूमी हुआ करती थे जागीर भूमी फिरमुक व्यक्तियों को बेतन के रूम में दी जाने वाली भूमी थी सैयूर गाल मदद ए मास भूमी अनधान में दी गई लगान मुक्त भूमी हुआ गरती थी इसे मिल के भी कहा जाता था इसमय 1570 से 71 इसवी में टोडर मल ने खालसा भूमी पर भूराजस्त की नवीन पिणाली जप्ति क्यारम की थी इसमें करकी दो सेड़ी थी कौन-कौन सी एक को तकसीज और दूसरी को तहसील कहते थे औरंग जेवन अपने सासनकाल में नस्क या फिर कनकूत पिणाली को अपनाया और भूराजस्त से की रासी को बचका आधा कर दिया था या एक पिकार से ठेकेदारी विवस्ता हुआ करते थी कैसी ठेकेदारी विवस्ता कनकूत पेडाली को दानाबंदी भी कहा जाता है मुगलकाल में कर नेधारन की अनपेडालियां भी पिछले थे इसमें आपका बटाई कर या फिर अतबा गल्ला वक्सी इसे मवली भी कहा जाता है बटाई बटाली में राजस नेधारन तीन पहकार से हुता था खेत बटाई फसल तयार होती ही खेत का बटवारा हो जाता तो खड़ी फसल में qui कर दिया जाता था लंग कटाई इसमें फसल कातने के बाद गठरों का वटबारा होता था अब लोग गठर देखते हैं फसल गटने के बाद उसी का वटबारा हुआ वटाथ की इसमें अनाज कर राता हुथ आख़। निकल आता था तब वटबारा होता था अक्वर ने सूर की गर्णा पराधरित इलागी संबद विचलित किया था जिसे फसली संबद भी कहा जाता है छेत फल की काई हुआ करती ही भीगा इसे आप लोग अभी भी ग्रामीड चित में मानते हैं एक भीगा दो भीगा ठीक इस तरह से लोग बताते रहते हैं अक्वर ने भूमी की पहिमाया सेतू 1586 में सिकंदरी गज 49 अंगुल या फिर 32 इंच के स्थान पर इलाही गज या आपका 71 अंगुल सुरी 41 अंगुल या फिर 37 इंच को पिचलित किया था मुगल काली अर्दवेस्था का अधार था चांदी का रुपया किसका चांदी का रुपया दैनिक लेंदेन के लिए तांबे के दाम का भी प्रियोग किया जाता था एक रुपया में 40 दाम होते थे कितने एक रुपया में 40 सबसे बड़ा सिक्का था संसव सोना का था यह स्वैड का सबसे पिछले सिक्का था इलाही स्वैड का जागी ने अपने समय में सिक्कों पर अपनी आखिर्ती बनवाई तथा उस पर अपना एवं नूर जहां का नाम भी अंकित करवाया था आना सिक्क का पिछलन साजाने करवाया था आना मुगलकाल में रुपे की सरवादी ढलाई और रंग्जेव की समय हुई यानि की रुपे की छपाई एक तरह से कह लीजे और रंग्जेव के समय ही हुई थी भुराजित स्क्यत्रिक्त हिंदूओं से जजियाकर और मसल्वानों से जकात नामकर बसूल किया जाते थे हिंदूओं से जजिया और मसल्वानों से जकात 1564 में अकवर ने जजियाकर की बसूली का समाप्त कर दी थी जो हिंदूओं पर लगा करती थी जजियाकर को 1689 में औरंग जिब ने पुनहा लागू कर दिया था अकबल ने इसे बंद किया था और औरंग जिब ने पुनहा लागू कर दिया था इसका निरधारन तीन सेडियों में किया जाता था 10,000 दिरहम से अधिक संपत्ति वालों को 40,48 दिरहम पिति वर्स देने होते थे 10,000 दिरहम से अधिक संपत्ति वाले व्यक्तियों को 48 दिरहम पिति वर्स देने पढ़ते थे लोड़ती है कि दोब से अधिक कि दस अजार दिरहमं तक कि संपत्ती वादों को तेंच होई सब्सक्राइब लिये जाते थे जकात यह आपका मुसल्मानों के उनकी सभ्वक्ति का डाई पितिसत मुगलकाल में सीमा सुल्क, पेशकस, वजर आदिबी प्राप्थ होते थे स्रीमा सुल के चुंगी चुंगी कर आपने लोग अने सुना होगा अभी भी संते रहते हैं आप चुंगी कर लगाने का जो इस थानी है इस तरह पर होता है पंचायत को दिया जाता है इसका दिखार चुंगी की दर पस्तु के मूल कर दाई पितिसत होता तो कितना धाई आपकी बच्चायतों को भी कर लगाने का प्रावधान है लगा सकती हैं जो आपकी यहाँ कोई अगर ट्रक गुजार रहा है तो उस पर कर आप लगा सकते हैं लेकेन अक्सर इस तरह कर नहीं लगाया जात गलांतर में यह दर्श 3.530 हो गई थी मुगलकाल में आयात निर्यात पर 3.5 यानी की 3.530 और स्वर्ड चांदी पर 230 कर लिया जाता था मुगलकाल में खाद पदार्थों में ग्यहूं चाबल बाजरा दालें पाल सेती मुख थे आपकी आगरा के निकट बयाना और गुजरात में सरखेज से अच्छे किस्म के नील भी पैदा होती थी बारत में तमबाकू का पिचलन 1640 भी के लगभग आपके पुर्दगालियों द्वारा किया गया था तो आजकल जो आप तमबाकू देखते हैं यह आपकी पुर्दगालियों की देन है किसकी पुर्दगालियों की यानि कि विदेशियों से हमें कुछ मिला भी है गया नहीं है यही सोचे आप यह समय मक्का की उपज प्यारम की गई थी बोगल में मुगलकाल में गन्ना कपास नील रेसम आदी पसलों का उत्पादर भी होता था आपका जिनने तिजारती नगदी तथा उत्तम पसलें कहा जाता था मुगलकाल में थोक ब्यापारियों को सेट कहते थे जो थोक ब्यापारी होते थे समय इने सेट कहा जाता था बोहरा एबं मौदी कहा जाता था तथा खुद्रा ब्यापारियों को वानिक कहते थे थोक ब्यापारियों को सेट वहरा मौधी नरहण मौधी ने मौधी खुद्रा ब्यापारियों को वानिक कहते थे आप लोग मुगलकाल में निर्याद की बस्तु हैं थी यानि की नील, सोरा, अफिम, सूति बस्त इस समय ये लोग इनका निर्यात किया गरती थी और आयात यानी मा खरीदना खरीदा क्या क्या करती थी मुगलकाल में आयात होती थी सड, चांदी, कच्चा रेशम और घोड़े सोरा कुरुमंडल तट इवं बिहार में उत्वादित होता था मुगलकाल में सोने चांदी का आयाद इतना बढ़ गया था कि वो वर्णियल लिखता है विस्ट के पितेक भागों में चक्कल लगाने के बाद सोना चांदी आयाद भारत में दफन हो जाता है बिस्त का पितेग भाग में चक्कल लगाने के बाद सोना चांदी कहां दफन हो जाता है भारत में यही सोना चांदी आपका अंग्रेजों ने लूटा बाद में मुगलकाल में गाउं में रहने वाले आहिस्थाई रूप से ब्यापार को क्या गयते थे बिच्छायती इसे बिच्छायत भी कहा जाता है जो गाउं तक ही अपना ब्यापार सीमित रखते थे बेश सह धानी कहलाते थे समोद ब्यापार में सलगन मुसलिम ब्यापारी खोजा उबोहरा पिरमुक थे मुगल बास्ताय सभी आया तेवं निर्यात्तों पर चाड़ित तीन पर्चेंट यानि की तीन सही एक बट्टे दो पीती सथ चुंगी लेते थे कर लेते थे मुगल काल में वस्तू बिनिवय का मात्यम हुंडी थी क्या थी हुंडी हुंडी एक प्रिकार का अल्प कालीन रेड हुआ करता था यह चिट ठी होती थी जिसका वुकतान एक निश्चित होती के बाद कुछ कट्वती करके किया जाता था अठारेवी सताबदी में बंगाल एवं गुजरात में रेड पिदान करने की एक नई विवस्ता प्यारम हुई जिसे ददनी अग्यम समिदा पेश्की कहा जाता था था यह बाबर ने काबुल में चान्दी का सारूक तथा कंदार में बाबरी मुद्रा भी पिचलित की थी मुखर चान्दी का रूपया एक स्वस्थी ग्रेन का और तांबी का दान 300 स्वस्थी ग्रेन पिचलित किया था किसने सेल साय सोरी ने अकवर ने अपने कार काल की वियारम में मुहर नामक स्वड मुद्द्रावी पिचलित की थी एक महर चांदी के नौ रुपेयों के बराबर हुआ करती थे जहांगीन निसार नामक सिक्का फिचलिक किया था जो रुपेय का रुपेया का चौथा मूल के बराबर होता था तो यह थी आपकी मुगलकाल की सासन वेवस्ता चलिए हम बात करते हैं मुगलकाली सिक्षा, साहित और कला के बारे मुगलकाल में मक्तब यानि कि पराइमरी सिक्षा एमम मदर से उच्चे सिक्षा इस्थापित थे क्या थे मुगलकाल में मक्तब यानि कि प्राइमरी सिक्षा और मदर से उच्चे सिक्षा इस्थाबित थे बावर की समय सुह रते आम विवाग सिक्षा केंद की विवस्था करता था बावर की समय सुहरते आम ये विभाग आपका सिख्छा खेंद्रों की विवस्ता भी करता था हुमाईव ने महाम अंगा की समय किसायोग से मदलसा ये बेगम की इस्थापना की साय जहाने दिल्ली में मदलसा इस्थापित कराया था सिख्छा का माध्यम भासा में प्यारम कराया ठीक है औरंग जिवने मक्तबों एवं मदलसों को आर्थेक साहता देने की फर्मान भी जारी किये जिवने साह बेगम ने दिल्ली में बेतुल उल्लूम मदलसा इस्थापित किया था सिख्छा के दिए मुगलकाल में सिख्छा का माध्यम था फार्सी फार्सी भासा मुगलकाल में लखनों का फरहंगी माल मदलसा नया की सिख्छा के लिए चर्चित था आपका मुगलकाल में विद्ध्यार्ती को तीन बेकार की उपातिया जीत आती थे तरक एवन दर्सन के विद्ध्यार्तियों को भाजिल कहती थे धार्मिक सिख्छा हेतु आमिल और साहित के विद्ध्यार्तियों को काबिल साय यहां ने दिल्ली में एक कॉलेज स्थावित किया था किस तरह की नाम है बावर की जो पुत्री थी गुल वदन बेगम जो हमायू नामा की लेखिकार थी हमायू की भतीजी सलीमा सुल्ताना जिसने बहुत सी से फार्सी पद्ध भी लेखे नूर जहां मुम्ताज महिल जहां आया आरा बेगम और जेवुन निसा उच्छा प्राप्त महिलाएं थी उन्हें फार्सी एवं अर्वी सायत का बहुत ख्यान भी था तो इस समय भी महिलाओं को पड़ने में जान्दा कटना ही नहीं होती थी थी समसकते हैं यानि की महिलाओं समाज सुधराव गुरत अगवर को एक समकालीन बेखती मादवाचार जो एक त्रवेडी का एक बंगाली कवी था तता चंडी मंकल का लेकव हुई था कौन मादवाचार बादसाय की विद्ध्या के पोसक की रूम में बहुत विसंसा भी करता था मोगल काल में बावर ने तुर्की भासा में अपनी आदकत्ता लिखी जिसे आप लोग तुझो के बावडी भी कहते हैं अकवर के काल में पहली बार कुरान का फार्सी में अनुवाद किया गया है जैसा कि आपको फता होगा इसलाम धर्म का कुरान बवती पवित ग्रंते जहांगीर ने सुएम अपनी आदकता फार्सी में लिखी थी तुझो के जहांगीर जहां साहे जहां के समय फार्सी में अब्दुल हमीद लाहोरी का पाद साहे नामा बहुत इसित था पाद साहे नामा यह आज आपका अब्दुल हमीद लाहोरी का ग्रंत था और अंग्जेव के समय फार्सी में खपी खाने मुन्त खब उल्लुबाब की रचना की थी संस्कित साहित में महेश ठाकुने संस्कित में उत्करेश्ट ग्रंत अकपर की सासनकाल का इत्यास लिखा था महेश ठाकुने पंडि जगन्नात पंडि जगन्नात ने रस गंगादर और गंगा लहरी की रचना संस्कित में ही की थी तो पंडि जगन्नात ने कौन-कौन से गिरंतों की रचना की रचना रस गंगादर और गंगा लहरी मोगलकाल में उर्दू साहित में आदुतिये प्रगिती हुई मोगल बात्साय में मुहम्मद साय पहला बात्साय था जिसने उर्दू को सरक्षा दिया यानि कि उर्दू को सरक्षा दिया उर्दू का अरत होता है साही सिविर कैम की भासा से मोगल काल में ही उर्दू को रेक खिता कहा जाने लगा था उर्दू साहित में इस काल का चर्चित कभी हुआ हुआ वली अकबर के दरवार में फिस्व गरंत करताओं में सबसे पिरमुप्था का कस्मीर का हुसेन था जिसे जरी कलंभी की वादी मिली हुई थी फारसी बलकि मंगोल पदिती पहले पहल भारत में हुमाय उद्वारा नहीं लाई गई जबकि यह पहले से ही वहमनी राज में पंद्रहवी सदी के उत्रायद में बिद्धिमाद थी आपकी मंगोल पदिती सेर चाय का मकवरा जो बिहार के सहाबाद चिले के सासाराम नामकिस्तान पर एक तालाब के बीचों बीच उंचे चबुत्रे पर बना हुआ है आकार एबम गौरब दोनों दिरिष्टी कोंड से भारती मुसल्वानी निर्माड कला का चुमतकार है तदा हिंदू-मुसलिम बास्तू कलात्मक विचारों का आनन्द जनक सम्मिसेनर प्यदर्सित करता है तो आपको याद रखना है से जहाय का मकवरा कहा है सासाराम बिहार फर्गुसन के अनुसार फटेपूर सिक्री किसी महान विक्ति के मस्तिस्क का पिती विम्म था यानि कि महान विक्ति का मस्तिस्क की सोच थी फटेपूर शीक्री अकबरद बस आई गई थी, इसका निर्माड करवाई गए बाबर ने जो ज्यामती बिधी पर आधारित एक उध्यान आग्रा में लगाए जिसे नूर अफगान ना दिया गया था साय जहां का काल मुगल बास्तु कला का सोड़ियोग माना जाते हैं किसका कल साय जहां का कल मुगल चित्कला की निवो हुमायो के कल में पड़ी थी मुगल चित्कला में मुगल चित्कला सहली में चित्त सबसे फेरमिक मतपूर्चित संग्रे हमजा नामा है जो दावस्तान ये अमीर हमजा की नाम से पिस्ट है इस पांडूली में 1200 चित्रों का संग रहे रहे हैं हुमाईउड की काल में प्रमुख चित्कार थे मीर सेदली और अदौर इसमद अकबर की काल में पहली बाद भीत्री चित्कारी प्यारम हुई थे भीत्री चित्कारी अगर हम लोग अकबर कालिन पिरमुक चितकारों की बात करें तो इसमें आपके दस्बंत बसावन, महेश, लाल मुकुन, संबल दास और अब्दू इसमद इस सामिलते अकबर के समय में चितकार जहांगीर का काल मुगल चितकाल का चर्मुत कर्श का काल माना जाता है सबसे उचाई हो पर था जहांगीर के काल में चितकाला जहांगीर के काल के प्रमुक चितकारों की बात करें तो इसमें फारूग वे, बिसंदास, उस्ताद मन्सूर, दौलत मनुहर, अबुल हजन थे, अबुल हसन थे जहांगी ने उस्ताद मंसूर को नादिर उल्व असर और अब्दुल हसन को नादिर उल्व जामा की उपादी दी थी जो आपका उस्ताद मंसूर था ये पक्छी बेसे सक्ड़ चितकार था वक्षियों का चित अच्छा बनाता हुए अबुल्व भसन व्यक्ति चित्रों में कुसल था इसे आप लोग व्यक्ति विशिशग कह सकते हैं औरंगजेव ने चितकला को इसलाम बिरूद मानकर बंद करवा दिया था किसने औरंगजेव ने अकवर स्वयम बहुत अच्छा नकारा यानि की नगाड़ा बजाता था नगाड़ा अब देखने को मिल नहीं मिलते हैं नगाड़ा अगर आप लोग अभी भी इस तरह की देखते हूं तो बताईए जरूर करेंड़ वाक्स में अपना छेत्त का नाम ठीक हैं बहुत देन से मैंने नहीं देखा अकवर स्वयम बहुत अच्छा नगाड़ा यानि कि नपकारा या नगाड़ा बजाते थी तांसें की अकवर की नव रतनों में से एक थी जिसे अकवर ने रीवा की राजा रामचंद से तराप्ट किया था अकवर की समय प्रमोख संगीतक्यों में आपके सामिल से तांसें वाज बहादूर बेजवप्स गोपाल हरीदास रामदास सुजान कान मियाचान मियालाल पेजु वावरा जहागीर ने गजल गायक सौकी को आनन दिखा की उपादी दी थी किसकी आनन दिखा की किसे सौकी को साजहा की काल के फिरमोख संगीतक्यों की अगर हम बात करें तो इसमें सामिल थे लाल खान, खोसाल खान, बिचराम खान साजहा ने लाल खान को गुन समुंदर की उपादी थी गुन समुंदर औरंग्जेव स्वय में एक कुसल बीड़ाबादक भी था कौन औरंग्जेव औरंग्जेव के समय पिसे ते संगीतक्यों थे आपके रस्वयन, खान, सुखी सेन, कलावंद, हयात्र, सरस्नेन, किर्पा मोगल काल में संगीत का सरवादीक महथून विकास आपका 18-वी सिताब्दी में मोगल मोगल बातसाय के काल में 17-19-1748 के बीच होता है संगीत का विकास बातसाय मोगमद साय के काल में नेमत खान, सदारंग, अदारंग ने संगीत के विकास को पराकाश्टर पर पहुंचा दिया था दारा सिको को लगू अकबन कहा था तो यह पूंच लेता है आपसे लेंपूल ने किसे का लगू अकबन कहा था दारा सिको को कि एक बात आप लोग पखड़ना सीख जाई है उसके बाद कोई भी कुश्चेंस गलत नहीं होगा कि कोई भी प्वाइंट है उसमें कितने तरह से कुश्चेंस बन सकते हैं जैसे आप लोग इसे ले सकते हैं मोगल का लिए निर्माड का रहे हैं यह आपके निर्माड हो गए इस्थान हो गए निर्माड करता है इसमें किस तरह से आपके कुश्चेंस बन सकते हैं कितने बिखार से काबूली बाग एक कहां है पानी पत में किस ने बनवाई बाबर है या पूछे कि बाबर द्वारा ओप्सन दे दी जाए कि इनमें से कौन से हमारी बाबर ने प्रयापकी बाबरी मस्चिद इक हैं अयोद्या में बाबर के सेनापति मिर बाकी इसे निर्माड करवाय था जामी मस्चिद यह आपका संबल रोहिल कंड में है यह आपकी बावर ने बनवाय था से आगरा की मस्चिद आगरा में है यह हुमायू से संबंदी थे आपकी हुमायू इसका निर्माड करता था दीन पनाय नगर यह आपका दिल्ली में है यह हुमायू ने इसका निर्माड करता था पुराना किला दिल्ली का पुरान इसका निर्माड भी सेलसाय सूरी नहीं करवाया था रोहतासगड का किला ये आपका त्रीपश्मी सीमा फिरांत पर है इसका निर्माड भी आपके सेलसाय सूरी नहीं करवाया था अगरा का किला या आपका आगरा में है इसके निरमाड करता थे अकबर जहागीरी महल ये आपका फतेपुर सिक्री में है इसके निर्मार करता भी अकवर ही है आपके जोदाबाई के महल फतेपुर सिक्री में निर्मार करता अकवर मरियम की कोठी पीरवाहल कम महल पंच महल तुर्की सुल्टान की कोठी खास महल जामा पर्चित और बुलंद दर्वाजा यहां तक जितनी भी इमारते हैं इस अभी पतेपुर सिक्री में हो किसने निर्मार करवा है अकवर नहीं ठीक है सेख सलीम चिस्ति का मकवर यह भी पतेपुर में है यह अकवर नहीं इसका निर्मार करवा है इसलाम साय का मकवर यह भी आपका पतेपुर सिक्री में यह भी आपका अकवर नहीं बनवाय था तो यह सभी इमारते हैं याद रखी अभीतर कहा है पतेपुर सिक्री में अकवर इसके निर्मार करता थी, थिर अकबर का मकबरा, यह आपका सिकंदरा में है, किसने बनवाए था, जहांगीर्ण, अकबर का मकबरा कहा है, सिकंदरा, किसने बनवाए था, जहांगीर्ण, इतमत दौला का मकबरा, यह आपका आगरा में है, किसने बनवाए था, नूर जहान, जहांगीर का मकुरा, साहे दरा, लाहोर में है, किसने बनवाय था, नूर जहाने आगरा का महल, आगरा में है, किसने बनवाय था, साहे जहाने सीस महल, एवी आगरा में है, किसने बनवाय था, साहे जहाने खास महल, आगरा, साहे जहान मुसम्मन बोल्ज ये भी आगरा में साह जहाने नहीं बनवाए था नगीना मस्चिद आगरा में साह जहाने बनवाए मौती मस्चिद आगरा में साह जहाने बनवाए इसका जामी मस्चिद ये आगरा में इसका निर्माड करता जहां आ रहा था कौन जहां आ रहा है हं ताज महयर व्याक कागरा में इसके आप लुक दर्शन करने जाते हैं यह भी आपका साजहानillä नहीं बनवाय थे ताज भगूंने जा रहा हु ता जहाना वाध यह आपका किसने भन वह था इसका निरमाण करता सहां जाहां ये पि आपका सहां जहां नहीं बर्वाय taken जिससे आपकी पिधारमंत्री यहां से अपना भासनर देते हैं 15 अगस्त पर दीबाने आप यह आपका दिल्ली में है साय जहाने ही बनवाय था रंग महल आपका दिल्ली में है इसका निर्माण भी साय जहाने ही करवाय था जामा मस्चिब दिल्ली में है इसका निर्माण साय जहांने ही करवाए था रभीया उड्द दारानी का मकबरा यहां का औरणगा बाद में है और और जीम निकानीरवांक कर वाइथ ऑस्वा यह कर देन करता थे वह मौति मौति मस्जिद दिली में औरंग जीम ने इसका निर्माण करवाई था याद रखना है आपको मौती मस्जद आगर अगर पूछे तो यह आपके साय जहाने परवाई थी अगर मौती मस्चिद दिल्ली के लालिकले में जो मौती मस्चिद है उसके बारे में अगर पूछे तो औरंग ये निक्रवाई यहां आप से कुष्चन पूछ लेता है वो आपको परेसान करने वाला कुष्चन बन जाता है और आप गलत कर वैठते हैं सरल कुष्चन है फिर को भी गलत कर भीएकते हैं मिद्धिकाल में आपका खारत आने वाले हम लोग स्व Tokл देख लेथी हैं households कऱा था यह कि अम लोग देख क्याता है मध्यकाल में भारत आने वाले भीदेशियों की बात करने तो यह आपका ब्रमडकाल का समय हो जाता है यह यात्री हो जाता है वो किसके समय में यह आया उसका नाम मिलाता है इससे भी आपका questions बनता रहता है ठीक है तो महत्पून है आपके लिए मार्को पोलो मार्को पोलो कहां का याक्तरी था इटली का एक किसके सासनकाल में भारत आया पांड राज्य के समय कब से कब तर 1288 से 1293 तक तो याद रखना फर एबने बतू था यह आपका मुरक्को का यात्री था किसके समय भारत आया मुहमत तुगलग के समय कब से कब तक रहा 1333 से 1342 तक फिर आपका निकोलो कॉंटी यह आपका इटली का यात्री था किसके समय भारत आया देवराय पिथम की बेजयन्य देजा निकर की समय करती यह आपका 1420 से 1422 तक रहता है थे इसे भी स्कोंचाही एक प्रहता है भी राता है अब का इक इस्ट दॉक्ष ठींपीर ओ व्रॐं अभी उराना के समय लूर्थ सकता देवराय दुतिय यह आपका 1442 से 1443 तक रहता है पिर आता है यह आपका रूसी यात्री था यह आपका मोहमत समय आता है बह्मनी समराज में 1470 से 1444 तक रहता है यह बार्थोलोमिव डियाज यह आपका इटालियन नाभिक था दक्कन में आये था 1503 से 1508 तक रहता है फिरे यह आपका अदू-आरडू बार्भोसा यह आपका पुर्ध गालीय यात्री था यह कर खर किश्ण राय की समय किस्वनेदेव राय की समय बहर रता आता है बिजय नगर 1516-1518 तक रहता है, फिर आपका डंमेंगु 12, या आपका पुर्दगाली या 3, था किश्न देवराय की समय आता है भारत, 1520-5000 column 6, 32 तक रहता है नूनीज ये आपका पुर्दगाली अस सोधागाल था यानि कि गोडों का सोधागाल ये आपका अचीव देवराय की समय आता है भारत 1535 से 1537 फरे आपका सीजर फ्रेड जी फ्रेड रिज ये आपका पुर्दगाली यात्री था विजैनेगर में आये था 1566 से 1568 की बीच पर आपका एंथोनी मासे रात ये आपका पुर्दगाली पाद्री था अकुबर की समय भारत आया 1588 से 1582 तक भारत में रहता है रॉल्प फ्रेंच ये आपका पिथम अंग्रेजी यात्री था ये आपका अकुबर की समय आता है 1585 से 1591 की बीच पर आपका जॉन लिंस को तेम ये आपका डच यात्री था विजयनेगर में आता है 16 वी सताथी में लामा तारानात ये आपका तिबदी बहुत यात्री था पूर्वी भारत में आये था 16 वी सताथी में कैप्टन हॉकरंस अंग्रेज व्याप ये व्यापारी था जहांगीर में कि काल में आये था 1608 से 1613 की बीच अब किस तरह से खुश्चंश बन जाता है आपका कि कैप्टन हॉकरंस किसके समय में भारत आया तो आप बता सकते हैं सी दिसा अकबर की समय में ठीक है बिलियम प्रेंच यह अंगरेजी यात्री था यहांगीर की समय आया था 1608-1612 में थर्या का जॉन सुर्दान यह पुर्दगाली यात्री था यहांगीर की समय आया 1608-1617 की वीच रहा निकोलस डाउन डाउटन यह आपका नौसेन अधिकारी था यहांगीर की समय भारत आया 1608-1615 की वीच निकोलस बेथेंग टन यह आपका अंगरेजी यात्री था यह भी जहांगीर की समय में भारत आया 1612-1616 तक रहता है तॉमस खोरेट यह आपका अंगरेजी यात्री था जहांगीर के समय में भारत आता है 1612 से 1617 के बीच रहता है Sir Thomas Rowe ये भी पूछ लेता है आपका क्रीवा Sir Thomas Rowe आपका जहांगीर के साथनकाल में आता है 1615 से 1619 के बीच रहता है भार Edward Terry ये अंग्रेजी पादरी था जहांगीर के समय ही भारत आ है 1616 से 1629 तक 19 तक रहता है Palkan ये आपका अंग्रेजी यात्री था जहांगीर के समय ही भारत आता है 1615 से 1625 के बीच Francisco Pale Set ये आपका डच यात्री था जहांगीर के समय ही भारत आ है 1620 से 1627 Middela Beli इटली का यात्री था जहांगीर के समय भारत आता है 1622 से 1660 तक रहता है John Light ये आपका डच यात्री था ये आपका साह जहां के काल में भारत आता है 1626 से 1633 के बीच रहता है जॉन फियर ये आपका अंग्रेजी यात्री था ये भी आपका साह जहां के काल में आता है भारत और 1627 से 1661 तक भारत में रहता है इसके बीच पीटर मुंडी इटली का यात्री था साह जहां के काल में आता है भारत 1630 से 1634 तक रहता है टेव नियर फ्रेंच जोहिरी था है ये आपका साह जहां एवं औरंगेव के समय भारत आता है 1641 से 1687 तक रहता है मनुची ये आपका इटली का यात्री था ओरंगेव की समय भारत आया 1656 से 1687 तक के वीच रहाई वरनियर एक French चिकित सक्ता औरंगेव की समय भारत आया था 1658 से 1668 तक जीन चिन नाट या आपका French यात्री था ओरंगेव की समय भारत आया था 1666 से 1668 था रोमेली कोरेरी या इटली का यात्री था बीजापुर्प में आये था 1695 से 1699 की बीच तो यात्री थे कुछ उनसे संबंदित आपके महत्मूठ तब थे अब चलते हैं मुगल साहित के कुछ साहित देख लेते हैं मुगल साहित नहीं यानि कि सभी जित्रे भी अभी तक खतम हुए उनके बारे में ठीक है कि इसमें आपके मुगलकाली जा रहे हैं खासaut tor पर इसमें रामायड हो गया इसका किस तरह से अनुबात किया गया किस ने किया तो जुझ ए बाबर्री ये भावर हैं इसके लेशा तुर्की भासा में हैं आगर आप से पूछे कि तुजो k ये बावरी एक लेखा कॉने बावर किस बावर ती तुर्की मासा में ने घर है आपकी फार्सी बाव के फार्शी बाव साANS में इसके जो लेखर थे हो गुलवधन बेगम थे अक्वर नामा गुलवदन बेगम जो थी यह आपके बावर की पुत्री थी इकाद रखे हुमारी ना अकवर नामा और आईने एकवरी इसके जो लेकक थे वो थे फजर, अबुल, फजल अकवर नामा आईने एकवरी इसके लेकक थे अबुल, फजल तबकात ए अकबरी इसके लेकक थे निजामुद्दीन अहमद तजी किरातुल वाकियाद इसके जो लेकक थे वो थे जोहर आपता वची खान तारीक एकबरी और तारीक एड सरसारी इसके जो लेकक थे वो थे अबास खान सरवान मुंत खाओ उत तवारीक इसके जो लेकक थे अकदुर कादित वदायूनी थे इसके लेकक तारी के सलातीन इसके लेकर थे एहमद यादगार ये अपन गाना और तजिकिरा ये हुमायू इसके लेकर थे बयाजित बयात तुझे के जहांगीरी इसके लेकर थे जहांगीरी मौती बिद्ध खान से पूर की इसे तुझे के जहांगीरी जहांगीरी ने सुरूंगी थे मौत बिद खानने से पूर किया था इकबाल नामा ए जहांगिरी इसके जो लेकक थे वो थे मौत्बिद खांबक्सी मसार ए जहांगिरी इसके लेकक थे ख्वाजा कामगार मक्जम ए अफगानी इसके लेकक थे निया नियातम उल्ला तारी के फरिस्ता इसके लेकक थे मुहम्मद कासिम फरिस्ता मासर ए रहीनी इसके लेकर थे मुल्ला नहे बन्दी पादसाय नामा इसके लेकर थे मुहम्मद आमीन कजवीने पादसाय नामा इसके लेकर थे अब्दुल हमीद लाहुरी साज यहा नामा इसके लेकर थे इनायत खान आलम ए सले इसके लेकर थे मुहम्मद सले मुन्त खव उल्लुबाब इसके लेकर थे खल्ब खपी खान खपी खान आलमगीर मनामा इसके लेकर थे काजिम सेराजी नुकसा दिलकुसा इसके लेकर थे मुहम्मद साकी फतुहत ए आलमगीरी इसके लेकर थे ईसुर दास नागर वाक्याते आलमगीरी इसके लिए करते आकिल खांग वाक्याते आलमगीरी मासरे आलमगीरी इसके लिए करते मुहम्मद साकी मुस्केद खांग ठीक है खुलासा खुलासा उल्ट तवारीक इसके लिए करते आपके सुजान राए सिवारिल पुरूल मुद्खरीद इसके लिए कखते गुलाम हुसेन तवारी के मुझबफरी इसके लिए कखते मुहम्मद अली बुजुल बहरीन इसके लिए कखते दारा सिखो ठीक है? यह आपकी कुछ साहित दे थे लेकख ठीक है मुगलकाल की फार्षी भासा की बात करें हम लोग फार्षी भासा में अनवादित पुस्त कें महा भारत जैसा कि आपको पता होगा महा भारत संस्कित में लिखी गई थी लेकिन फार्षी भासा में इसका अनवाद किया था नकी खान बदायूनी अवल फजल और फैजी रामाइड इसका अनवाद फार्शी वासा में किया था बदायूनी ने अथर्विवेत का बदायूनी हाजी इब्राहिम सरहिंदी ने पूर्ड किया इसका फार्शी में अनवाद लीलावत्ती ये आपका फैजी ने फार्शी में अनवाद किया था राज्टरंगनी साय मुहम्मद सहेबादी ने इसका फारिशी में अनुबाद किया था काली दमन अबुल फजल ने इसका फारिशी में अनुबाद किया था नल दमयंती फैजी ने इसका फारिशी में अनुबाद किया था इवल्स मौलाना सेरी ने इसका फार्शी बासा में आनबाद की पच्चास उपनिसद भागबद गीता एवं योग वसिष्ट इन सभी का फार्शी मानबाद दारा सिको ने किया था दारा सिको हिंदी की बात करें तो रामिचरेत冠 इसकिसंड है तो लिए थास विनययफक्ति का तो भी हो ने सर्डास ने वर्यमवाठिका रश्खान ने संदर सेंगा संदर कभी ministers कभितव रतनाकर सेनापति ने कंद कलप थरो कंभी पिरिया रशिक सुरी कबिंद कल्ब तरू या के कबिंद आचारते कभी पिरिया रसिक पिरिया अलंकार मंजिरी और राम चंदिका या के केसाओ चंदिक है ठीक है संस्कित की बात करें लो तो अकवर साही संगार दर्पन या के पदम सुंदर की बानुचरित या आपका आचार सिद्धिक पुपाद्याय की रस गंगाधर और या आपके जगनात पंडित की है और बात करते हैं मोगल समराज का विक्टन देखते हैं आप लोग जानते हैं कि जिसका जनम हुआ है उसे जना भी है जिसका उधवा हुआ है तो उसका बेक्टन भी होना है लेकिन हम लोग अकसर इसे कभी सोईकालते नहीं है हम सोचते ही नहीं है कभी कि हम जाएंगे इस धरती से हम तो इस थाई समझ कर रहते हैं कि जब तक मरेंगे नहीं, तब तक छोड़ेंगे नहीं कुछ औरंगेप का उत्तरादिकारी साह आलम हुगा साह आलम का बास्तेविक नाम था मुवच्चम बहादूर साह साह आलम का राज्यवसिक 1737 में लाहूर के उत्तर साह दौला नामक पुल पर हुगा था बहादूर साह को साह बेकबर उपनाम से जाना जाता है, खपी खाने साह बेकबर कहा बहादूर साह की मित्ती हो जाती है 1712 में, बहादूर साह को औरंगेप के मकबरे के आंगर में औरंगावाद में दफना जाता है जहांदार साय जुल्फिकार खा कि सयोक्सिगत्दी पर बैटाता है अब आप देखी रहे होगे बहुत कमजोर सासक हो रहे हैं तो विक्टन होना तै होता है जहांदार साय कपधार मंत्री जुल्फिकार खा था हुसेन अली खां, अब्दुल खान, अब्दुल्ला खां को सियद बंधु के नाम से भी आप लो जानते हैं बारती इतियास में सियद बंधु को सासक निर्मा का कहा जाता है मुगल समराज का पिथम आयोग सासक हुआ जहांदार साह जहांदार साह को लंपट मूर्ग भी काया था लंपट मूर्ग फरोख सियर जनवरी सत्त्रे सुत्तिरे में सियद बंधु के सहयोग से गद्धी पर बैठता है अंग्रेजियों को मुक्त व्यापार करने का सुनहरा फरमान फरोख सियर नहीं दिया था फरोख सियर की हत्या सियद बंधु होने की थी मुगल समराज का गेडित कायर सासक फरोख सियर को ही कहा जाता है मुगल काल का यानि कि मुगल समराज का गेड़ित कायर सासक फरूक सियर को ही कहा जाता है और अभी उद दर्जा की मित्यु छैरोग सी हुई थी मुहम्मद साय सब 1319 में सियत बंदुमों की सहयोग से कद्धी पर बेठता है मुहम्मद साय का बास्तिविक नाम रोसन अक्तर था क्या था रोसन अक्तर पिसास्तन के पिती गेर जिम्मेदाल मदिरा एवं सुन्दर यूतियों के पिती रोजहान के कारण मुहम्मद साय को रंगी ला नाम दिया गया अब सोचिए आप जब इस तरह से करम करेंगे तो कितने दिन चले ही सकता कि पतन होना निश्चे होता है अश्चाजन यह तक थे यह ताउस नादिर साहे ले गया था नादिर साहे 1749 में नादिर साही का सैना पती होता है अहमद सायलंग दुतिय के बास्तविक नाम था अली गुगर 1764 में पिसिद्ध बकसर की उद्ध में अंग्रेजियों की खिलाब बंगाल की मीर कासिम अवद का नबाप सुजा उद्धुला और मुगल समराट साहालम दुथिये ने बाग लिया था कि समय बक्सर की उर्थ में अंग्रेजियों ने 1803 में दिल्ली पर कमजात अभी लिया था इलावात की संदी अब की होती है 1765 में बक्सर की उर्थ की बार इलावत की संदी के अनुसार बातसाया साहालम दुतिये ने बीसलाक रुपे बारसिक पैंसन के बदले बिहार एवं बंगाल की दीवानी अंग्रेजियों को सौंपती थे यहां से अंग्रेज सासन करने लगे थे पित्यक चुरूप से ठीक है क्योंकि जैसे ही आपका बक्सर का युद्ध जीटते हैं उनकी बाद अंग्रेजियों का बहरत पर कपज़ा अच्छे से हो जाता है और यहीं साथ को दीवानी भी मिलने लगी यानि कि बिहार और बंग्याल के त्यक चुरूप से उनकी अंडर में आ जाते हैं अंतिमोगल सासक होता है आपका बहादुर साय दुतिये इस पॉइंट को आपका य ट्रणूल बेठ दिया था बहादर साय दुतिये को जपर की वादी दी गिती किसकी जपर की लाल किला दिल्ली में हीरा महिल बहादर साय जपर ने वनवाए था लाल किला दिली में हयात बक्स वाग भी आपका इस्तित तो यह कहानी थी पूरी मुगल समराज की अब हम बात करते हैं नवीन स्वायत राज जो अठारवी सदी में बने थे उनके बारे में हम लोग जानते हैं हैदराबाद में सुतंत राजगी स्थापनाव की सत्रह सो चौवीस में चिन किलिच खाने की थी किसने चिन किलिच खाने चिन किलिच खान को निजामुल मुल्क नाम से भी जाना जाता है याद रखना है आपको हैदराबाद की स्थापना सत्तरह सो चौवीस में चिन किलिच खाने की थी इसका दूसरा नाम था निजामुल मुल्क नाम अबत के सुटंत राज की स्थापना? सादत खान बुर्हान मुल्क ने की थी नाद्रशाय को दिली पर आक्मट करने के लिए सादत खाने निवंतर दिया था आबत का अंतिम सुतंत साथ होता है वाजिद अली साहन वाज्ट अली सायं बंगाल की सुतंत राज का संस्थापक होता है मुर्सीत कुली खान को माना जाता है बंगाल की राधधानी धाका से मुर्सीत कुली खान नहीं ले गया था ठीक ऐसे बंगाल की राधधानी को धाका से मुर्सीत कुली खान सुतंत करनाटक राज का संस्थापक सदूत तुल्ला खान था करनाटक राज का संस्थापक करनाटक राज की राध्धानी थी अरकाट रोहेल खंड का सुतंत संस्थापक था बीर दाउद उसका पुत्य अली मुहमद जैपुर शहीर की स्थापना विग्यानिक शिद्धान्त पर सभाई जैसिंग ने की थी सभाई जैसिंग ने दिली, जैपुर, उज्जैन, वराड़सी, मत्रा में बेद सालया भी बनवाई थी किस-किस जगयо दिली, जैपुर, उज्जैन, वराडसी और मत्रा जाटों की सकती सूरज मल की समय चरूतकस पर थी सूरज मल को जाती का अफला तून कहा जाता है अब हम बात करते थे हैं बंगाल के नवाब जो अभी हुए हैं इनके बारे में बंगाल के नवाबों के बारे में यह आपके नवाब हैं इनका हसासन काल मुर्शीत कुली खान यापका 1713 से 1727 तक रहता है सुजाउद्दीन यापका 1727 से 1749 तक रहता है सर्भराज खान यापका 1749 से 1740 तक रहता है अलीवर्दी खान यापका 1740 से 1756 तक रहता है स्राजुद्दौला यापका 1756 से 1777 तक रहता है मीर जाफर यापका 1757 से 760 तक रहता है मीर कासिम यापका 1760 से 760 तक रहता है मीर जाफर दूसरी बाद 1763 से 765 तक नीजा मुद दौला यापका 1765 से 770 तक सेफुद दौला यापका 1766 से 1770 तक मुबारक दौला 1770 से 775 तक सासक रहता है तो यह थे आपके कुछ नए राज उनके सासक अठारवी सदी में अब हम चलते हैं मराठा समराज की बारे में देखते हैं यह भी आपके लिए बहुत ही मात्पूर टॉपिक है मराठा समराज इसमें आपके सिवाजी सबसे पहले आते हैं और सिवाजी 1627 से 1680 का जीवन रहता है यानि कि सिवाजी का जनुम होता है 1627 इस भी में पूना के निकट सिवनेर की दुर्ग में होता है कहां पूना की निकट सिवनेर दुर्ग में सिवाजी के माता पिता का नाम था जी जावाई और साह जी भौसले माता का नाम जी जावाई और पिता का नाम साह जी भौसले सिवाजी ने 1643 इसमी में अपने पिता की जागीर की पेसाखसक की रूम में पूने में प्यारम किया सिवाजी ने सासनकार 1647 में सभाला कब 1647 में सिवाजी पर सरवादी प्रभाव उनके गुरु दादा जी कौन्ड देव का था कौन्ड देव सिवाजी के सरक्षक भी थे सिवाजी के गुरु थे समर्थ रामदास यह आपका कईवार पूछ लेता है ठीक है? सिवाजी के गुरु कौन थे? समर्थ रामदास समर्थ रामदास ने दासबोध और आनंदवन भमन नामक पुस्तक भी लगी सिवाजी के गुरु ने समर्थ रामदास ने समर्थ रामदास ने मराटा धरम का पिती पादन भी किया था अपने जीवन काल में सिवाजी ने 240 किलों का निर्माट कराया कितने 240 किलों का सिवाजी ने बीजापूर के सिंगगर किले पर अधिकार किया ततपश्चाज 1646 में तोरण परदिकार कर लिया था 1656 में सिवाजी ने रायगड को अपनी राध्धानी बनाया साहे जी को 1647 में कैद किया गया था साहे जी को सिवाजी ने पहली बार मोगलों से 1657 में योद्ध किया था कब 1657 सिवाजी ने 1669 में सलहार कियोद में मोगलों को हराया था किसमें सलहार कियोद में सिवाजी ने 1669 में बीजापुर के महत्पूर सरदार अभजल खां को बखनके से मार डालाता बग नके से सिवाजी ने सूरत को पिथमबार 1664 में लूटा था सूरत को सिवाजी को राजा की पदवी औरंग जेब ने दी थी किसने औरंग जेब ने औरंग जेब 1665 में आमेर नरेश मिर्जा राजा जेब 1665 में होती है पुरंदर की संदी 1666 में औरंग जेब ने सिवाजी को केद कर जेपुर भवन आगरा में रखा था सिवाजी का समराज सूराज एवं मुल्द ए कादिम नामक दो भागों में बिवक्त था सिवाजी का समराज मराठी सब्दकोस की रचना रगुनाथ पंडित हनुमंत ने की थी किसने रगुनाथ पंडित हनुमंत ने सिवाजी के मंत्री मंडल को अश्ट विधान कहा जाता था अश्ट विधान इसमें कौन-कौन सामिल था पेशवा यह पिधान मंत्री होता था इसमें अमात इसे बित्वमंती भी मंत्री कहते थे वाक्या नवीस एक कानून व्यवस्था और गुप्त चरी का पिधान हुआ करता था सचिव राजकिय संबाद की देखरेख कहता था सुमंत यह आपका विदेशी मामले तथा समारों की देखवाल करता था पंडित राओं यह दान एवं धार्मिक मामले की देखता था सर यह नौबत यह सैनापती था नियायदीज एक मुख यह आपका मुख सैना यानि की नियाय करता होता था ठीक है इस तरह से अश्ट पिधान सिवाजी ने राज्यविसेक राइगर में 1674 इसवी में कासी में पिसित बिद्ध्वान गंगा भट से करवाय था तथा चत्पती की उपादी भी धारन की थी 1674 में सिवाजी ने सूरत पर दूसरा अकमर आपका 1670 में डाला था कब 1670 में सिवाजी ने मराठी को राजवासा बनाया सिवाजी की सेना का मुख भाग घुड़सवार और पैदल सेना थी घुड़सवार दो पिकार की होते थे वरगीर यह आपके साही गोड सबार थे जिन्हें राजी की ओर से सस्त मिलते थे सिलेदार यह उन्हें गोडे और सस्त स्वैम खरीजने पड़ते थे यह आपके मुगल समराज में भी इस तरह के सैनिक थे सिबाजी का राजस विवस्था एहमद नगर राज में मलिक अंबर द्वारा अपनाई गई रेयदवाडी पिता पर आधारी था मराठा कराधान पेडाली में दो सरवाधी करो और चौत और सरदेश मुकी थे यह आपका करीवार मूच लेता है कि चौत और सरदेश मुकी क्या थे तो जो चौत था यह विजित राज्यों की छेत्रों से उपच की एक चौताई की रूम में बसूल किया जाता था लेकिन जैसे कि आप किसी राज्य को जीत लेते हैं तो उससे आप लोग चौत कर लेंगे एक बटी एक चौताई वाग ठीक है उपच का सरदेश मुकी यह आये का दस्पितिसत यानि कि एक एक दस भावाग अंस की रूम में होता था जो एक अस्तिरिक्त कर था राजाराम ने नौवे मंत्री को सामिल कर पितिन निधी नाम दिया से आठाव के सिवाजी की समय थे पेशवा का पद बाला जी विस्वनात के बाद बंसा नुगत हो गया था पेशवा के सचवालाय को हो जो दफतर यानि की पूना में कहा गया है सबसे महत्पून दफतर था अलव वरीज दफतर गाओं के मुख अधिकारी को पटेल अथवा पाटिल कहा जाता था इसमय सिवाजी ने भूमिवापने के लिए काठी नामक मापक का भी प्रयोप किया है सिवाजी हैंद वर वद मुध्धारक की पदवी के साथ चत्पती के आसन पर बैठी थे हैंद वर धरू अध्धारक की पदवी के साथ सिवाजी के राजपुरोहित थे गंगाभट गंगाभट ने सिवाजी को मैवाड के सिसौधिया बंस कच्छत्रिय घुसित किया था करनाटा कभियान सिवाजी का अंतिम बिजय अभियान था सिवाजी की मित्ती होती है 1680 में सिवाजी का उत्रादिकारी थे संभाजी सिवाजी की बाद मराथा राज गद्धी पर कौन बैठता है संभाजी संभाजी ने औरंग जेब की विद्रो विद्रो ही पुत्ध अगवर को सरण दी थे 1689 में संभाजी को औरंग जीब द्वारां बहादुर गड़ में मार डाल गया 1689 में संभाजी की पत्नी ईसु भाई तथा पुत्य साहू को रायगट के किलिए में मोगलों द्वारां कैद किया गया संभाजी की मित्यू के बाद उसके सोतेले भाई राजाराम को मराठा मंत्री फरसन ने राजा गुसित किया सन 1700 में राजाराम की मित्यू के बाद उसकी बिद्वा पत्नी तारावाई ने अपने चारवसियस पुत्य को सेवाजी दुतिय की नाम से गद्धी पर बैठा है और मोगलों से तोतंता संगर्श जारी रखा साहू जिसे कैद कर लिया गया था 1707 में जब आपका और अग्जेप का खात्मा हो जाता है मर जाता है तो राजकुमार आजम ने रहा कर दिया उसे साहू के कोई पुत्त नहीं था 1789 में अपनी मित्तियु से पूर तारावाई के पुत्त राजाराम दुतिय को अपना उत्तरादिकारी ने उपकिया थे नुने चत्रपत्र साहू जी साहू और राजाराम की विद्वा पत्नी तारावाई की मद्द चल रही ग्रेय यूद ने पेसवाओं की सक्ति को बढ़ाया 1713 में साहू जी ने बालाजी विस्वनात को पेसवा बना दिया किसे बालाजी विस्वनात को बाजी राव पिथम से बाजी के बाद गुरिला यूद का सबसे बड़ा पिती पादक था साहु जी ने बाजी राव पिथम को योग पिता का योग पुत्त कहा था किसने साहु जी ने किसके लिए बाजी राव पिथम को कहा था बाजी राव पिथम ने हिंदू पाधसाई का आलर्स रखा था बाला जी बाजी राव को नाना साहब की नाम से भी आप लोग जानते हैं नाना साहब तो यह था आपका मराठा समराच फिर आपका सिक सिक समराच सिक धरम के संस्थाबक थे गुरू नानक सबसे पहले तो इसी पॉइंट को आपको अच्छे से याद रिखना सिख धरम की संथाबक कुन थे गुरु नानक गुरु नानक ने लंगर प्यारम किया था जो आप लोग अभी सुनते रहते हैं लंगर बाबा अभी ये नाम भी चर्चा में काफी रहा था कहते हैं उन्होंने अपना घर भी मेंद दिया था लंगर यानि कि भोजन करवाने के चक्कर में मतलब सिख खितले दयालू होते हैं और धरम को मानने बाले होते हैं आपने देखा हुआ अकसर आप लोग मिशाइल के तौल पर भी उन्हें देखते रहते हैं गुरू मुख्य लिपी का आरम गुरू अंगद ने किया था जो गुरू मुख्य लिपी है आपकी पंजाबी वासा में इसका आरम आपके गुरू अंगद नहीं किया था सिक्य धर्म प्यारम में स्तिरिप धार्मेक और सुधारबादी विचारों के कारण जाना जाता था। कलांतर में इसने एक लड़ाकु जाती के रूम में भी ख्याती प्राप्त गी। सिक्य धर्म में आपके दस गुरु हुए कौन कों से इन गुरुओं को भी याद रखना कई बार पूच लेते हैं। इनमें सामिल है आपकी गुरु नानक देव, गुरु अंगद, फिर आती हैं अमरकुस, अमरदास औरी, गुरु रामदास, गुरु अर्जुन देव, गुरु हर गोविंद, गुरु हर राय, गुरु हर किसन, गुरु तेग बहादुर और गुरु गोविंद सिंग, इस त कि समय में मुगल बात्साय अकुवर ने उन्हें 500 पीगा भूमी दान थी इसी भूमी पर अमरस्थर जो आपका सहर है यह बसा था पहले इसका नाम रामदासपूर रखा गया था किसका अमरस्थर का उसके बाद आपका अमरस्थर कर दिया गया जहांगीर के सिक जहांगीर ने जो जहांगीर मुगल सा सक था इस ने सुख्खे गुरू अर्जुन देव को मित्युदंड मित्युदंड दिया था ठीक है याद रखना अर्जुन देव ने बिद्रोही राजकुमार खुसरों की सहायता की थी इसी कारण अर्जुन देव को फासी दी गई थी मित्युदाट जहां गीर ने ठीक है गुरु तेग बहादुर द्वारा इसलाम धरम ना अपनाने पर औरंग जेव ने उन्हें भी फासी फल लटका दिया था किसने औरंग जेव ने गुरु गोविन सिंग ने खालसा पंथ की स्थापना की एक नई धरम विधी पावल को सन्निविष्ट किया तीठ विर्थो प्रभास मूर्थी पुजा आधी धार्मिक आडंबरों को गलत माला गुरु गोविन सिंग ने खाल्सा बंत की स्थापना किस ने की थी गुरू गोविंद सिंग ने गुरू गोविंद सिंग की सिख्षाएं अभंगों की रूम में संगेत हैं जिसके इन जिनकी संख्या पास से आठ जार मानी जाती हैं कितनी पास से आठ गुरू गौबिन सिंग के हत्या 708 में नांदेड में गुलखान नामग, पठान ने कर दी थी तो गुरू गौबिन सिंग इनका नेधन का हो जाता है ? 708 में इनकी हत्या हो जाती है अठारवी सदी के अंत में महराजा रडजी सिंग के नेतित में सिक्रसक्ति का पुना उधर होता है रडजी सिंग का राज्य चार सुवा में बटा था पेसावर, कस्मीर, मुल्दान और लाहॉर रडजी सिंग का विदेश मंत्री था फकीर, अजी जुमुद्दीन और बित मंत्री था दीनानात यह आपके प्राचीन और मद्दकाल में भारत में कुछ लड़े गए प्रमुक्यूत है क्या है कि इनके बारे में भी आपका कुश्चिन से बनता रहता है क्या होता है, बनता रहता है, ठीक है इनसे समंदित, तो इने भी देख लेते हैं यहीं तो महत्मूर जो भी आपके प्राचीन और मद्दकाल में प्रमुक्य यूद्ध हुए हैं उन्हें एक सेंडी में हम लोग पढ़तों चुके हैं अधिकतर यूद्धिन में से लेकिन फिर भी एक रिविजन के पॉइंट व्यू से यहां एकट्टी किये गए हैं हाई डिस्पीच का यूद्ध आपका ये 326 इसा पूर में होता है ये आपका इस यूद्ध में सिकंदर नहराजा पुरू को पराजित किया था तो हाई डिस्पीच का यूद्ध का पूता है 326 इसा पूर में यानि की बीसी में याद रखिए ठीक है किस-किस के बीच सिकंदर और पुरू के बीच फिर आता है कलेंग यूद्ध 261 इसा पूर में यानि की 261 बीसी में इस एउद में असोक ने कलेंगी के राजा को पराजित किया, फरत्तु एउद की बिविजित की क्या ने, सिद्धु की होकर आपके जो राजा असोक थे, इन्होंने बहुत धरम भी सुईकार कर लिया, इन्होंने अहिंसा भी अपना लिया, इस समय बड़े धरम पड़ गए थ लाखों लोग बंदी बना लिये गये थे, ठीक है, उस एस अभी असोक की नजरों के सामने हुए था, इसलिए उनका दिल दहल गया, और अहिंसा की राय पर चल पड़ी, इसलिए मौरिवन्स के पतन का एक मुक्र कारण इसे भी मानते हैं लोग, ठीक है, इतिहास का, फर होत में मुहमद बिन कासिम ने सिंद्ध के दाहरी को पराजित किया था, किसको? सिंद्ध के दाहर को मुहमद बिन कासिम ने, फर होता है पेसाबर का यूद 2021 में, इस योद में महमूद गजनवी ने राजा जैबाल को पराजित किया था, तो पेसाबर का यूद 2021 में होता है, य इस यूद में पितिवी राज चोहान ने मुहमद गौरी को पराजित किया फिर तराइन का दुतिय यूद होता है 1192 में इस यूद में मुहमद गौरी की जीत होती है और पितिवी राज चोहान की हार होती है चंदाबर का यूद 1194 में इस योद में मुहम्मद गौरी ने जैचिंद को पराजीत किया था इन्हें आप लोग याद रखें क्योंकि कई वार क्रम में लगाने के लिए सिविल सर्विस में भी पूंच लीता है आपका ठीक है तराइन का पितम यूद 1191 तराइन का दुथिया यूद 1192 और चंदाबर का यूद 1194 यहां भी आपको याद ही रखना है ठीक है सरल है बहुत सरल है यार लेकिन फिर भी आपको पूंच लेता है वा आप लोग गड़वरा देते हैं पानीपत का पितम यूद खानबा का यूद चंदेरी का यूद और घाकरा का यूद यह सब आपको क्रम से याद रखना है ठीक है और किन किन के बीच हुआ है इसे भी याद रखना है तो चलते हैं पानीपत का पितम यूद देखते हैं यह आपका की सप्रेल 1526 को होता है कि बावर और इbrahim लोदी ये लड़ा गये इसने बावर की विजय होती है ठीक है फिर खानवा क др Together 17 मार्च 1527 में, सुरी jsást continued 26 में आपका पानिपत का 27 में खानवा का होता है इसमें आपका बावर राणा सांघा की बीच होता है इसमें आपका बावर विजय होता है फिर होता है चंदेरी का यूद पंद में मेंधिनी राय की मद्द होता है बापर की बिदे हे स्मेश पिर आपका गागरा का यूद भेता है छे मई 1529 को बापर Оर मैं मुद लोधी की मद्द होता है इसमें में भी आपका बावरी बिजय होता है इसे लोग आप लोग अपनी ट्रेक भी एक कोई टेक भी बना सकते हैं जैसे पानी पी खाना खा चल घर पा से पानी पत खा से खाना खा खानवा चा से चंदेरी और घा से घंगरा ठीक है फिर होता है दो राहे का यूद आपका 1532 में इस यूद में हुमायू ने महमूद लोदी को पराजित किया था ठीक है फिर चौसा का यूद 1549 में होता है हुमायू और सेसा सूरी की मद्ध होता है इसमें आपका सेसा सूरी विजय होता है हुमायू की हार होती है कन्योज में ब होमायु भूंड़ता परास्थ होता है फिर आपका मुच्ची वाड़ा का यूद है participated 1555 में होता है हुमायु यहेब अफगन सालार् guess कि मद्ध होता है हुमायु विज्य होता है दूसरी बार हुमायु गद्दी पर बैठता है ठीक है सर हिंद सर हिंद का यूद यह आपका 1555 में होता है हुमाईव और सिकंदर साह सूरी के भीच होता है इसमें भी आपका हुमाईव यह बिजे होता है पानीपत का दुथियय यूद, पानीपत का पहला यूद, 1526 में, अकबर और हेमू के बीच होता है, अकबर इसमें विजय होता है, तालीखोटा का यूद, यह आपका 1565 में होता है, इस योद में बह्मनी समराज के शार मुस्लिम राज्यों ने समले त्रोप से बिजय नगर समराज को हराया था इस योद में बन्नी हट्टी के योद के नाम से भी जानते हैं आप लो ताली कोटा के योद को आप लो बन्नी हट्टी योद के नाम से भी जानते हैं हल्दी घाटी का यूद 1576 में ये मुगल सैनापती मानसिंग और राणा पिताप की भीच लड़ा गया था जिसमें मुगलों की बिजय हुई थी यानि की मुगल जीते थी अहमद्नगर का यूद ये आपका 601 में हुआ कव अकबर की सेना और गौंडवाना की रानी चांद भीपी कि मद्युए थे इसमें अख़षी बिजय हुई थी तृ असीड़गार का यूद 1601 में होता है अकबर और मिया महधुर्ग बहादुर्ग की बीच होता है इसमें भी आपका अकवरी बिजय रहता है यह अकवर का अंदिम से न भी जानता ठीक है? फिर आपका धर्मत का यूद यह आपका 1658 में औरंग जेव और दारा सिकों की मद्द लड़ा गया इसमें औरंग जेव की बिजय हुई थी ठीक है? सामूगर का यूद औरंग जेव और दारा सिकों की मद्द लड़ा इसमें भी आपका औरंग जेव अंदिम रूप से बिजय हुई